एक समय, जिग्नासु विद्यार्थियों थी भरेला जीवंत वर्ग खंड मा रवी नामनों एक तेजस्वी युवान छोकरों हतो। तेमनु मन हम्मेशा प्रश्णों थी भरेलू रहतू हतू अने तेओ जटिल विश्यों ने समझवानी उत्सुकता माटे जानीता हता। एक दिवस, तेमना शिक्षक, तेमनी वार्ता कहवा द्वारा सवथी मुश्केल पाठोंने सरण ताथी समझवा माटे प्रख्यात, तेमने एक नवो ख्याल रजु करवानू नक्की करियू इन्द इस एक नानाकिय निवेदनोंनी प्रस्तुती माटेनू धोरन। शिक्षके तेनी सामान्य मनमोहक्रिते तेना पाठनी शरुआत करता कहिऊ, कल्पना करो, रवी, तमे एक भव्या पुस्तकोंनी दुकानना मालिक छो। ते मात्र कोई पुस्तकों नी दुकान नथी, ते शहरनी सवथी मोटी अने सवथी प्रिय पुस्तकों नी दुकान छे. हवे, अंते, दर वर्षे, तमारे तमारा ग्राहकों अने रोकान कारों ने जणाववानी जरूर छे के तमारी बुक स्टोर केवी रिते काम करी रही छे, अथवा आना माटे तमारे तमारी नानाकिय वार्ता रजु करवानी स्पष्ट रितनी जरूर छे. रवी आगर जुक्यों, तिरस्कार थयों, पड़ू ए वार्ता केवी रिते कहूं, सर, शिक्षके स्मित करियों सारू प्रश्न रवी अहीं थी ज इंद इस एक आवे छे जेम सारी रिते लखायल पुस्तक नी शरुवात मध्य अने अन्त होई छे, तेम तमारा नाणाकिय निवेद नो एक मार्खागत फॉर्मेट ने अनुसर्वा जोईए इंद इस एक ते मार्गदर्शिका छे, जे तमने ते माहिती केवी रिते गोठवी ते जणावे छे, जे थी तेने वाचनार कोईपण तमारा व्यवसाईने सररता थी समझी शके रवीनी आँखों कुटुहल थी चमकी तो मारे आ नाणा किया वार्था मां शू शामेल करवू जोईए शिक्षक समझाववा लाग्या इंद इस एक तमने बैलेंस शीट थी शरुआत करवानू कहे छे आ तमारी वार्था ना पाया जेवू छे ज्या तमे चोकस समय तमारा व्यवसाईनी मालिकी अने देवू शू छे ते दर्शावो छो तेने तमारा पुस्तकोंनी दुकाननी नाणा किया स्थिती तरीके विचारो तमारी पासे बैंक ना देवा करता वधू पुस्तकों भरेली छे तेने थोगो रवीने विचारने ग्रहन करवा माटे एक क्षण आपी अने चालू राख्यू आगल नफा अने नुकसाननों निवेदन आवे छे अही तमे जणावो छोके वर्ष दर्मियान तमारा व्यवसाई केटली कमाणी अने खर्च कर्यो छे शू लोकोए घणा पुस्तकों खरीद्या अथवा वेचार धीमू रवीये माथू धुणाव्यू तेनी साथे अनुसर्यो अने ते बधू छे शिक्ष के हसी ने कहिँ खूबज नहीं मारा आतुर विद्यार थी ते पची तमे रोकड प्रवाहनू निवेदन रजू करो छो आ भाग तमारा व्यवसाय माँ पैसा केवी रिते जाय छे अने बहार जाय छे तेनी वार्ता कहे छे शू तमने पुस्तक ना वेचार माथी रोकड प्राप्त थाई छे अथवा तमे चुकवणी करी छे नवो स्टोक खरीदवा माटे आ तमारा बुक स्टोर ना धबकारा जेवू छे जे दर्शावे छे केशू तेने सरण ताथी चालवा माटे पूर्ती रोकड छे रविये एक प्षण माटे विचारियू अने पुछियू परंतु जो मारो व्यवसाई वधे अने हुँ तेने रोकाण कारो माटे सारू लागे तोशू हुँ मारा निवेदनों मा ते केवी रिते करी शकू शिक्ष के पोतानों हाथ पूचो करी ने कहिँ आ ते एक महत्वपूल मुद्दो छे रवी इन्ड एस एक माटे तमारे सत्यवादी बनवानी जरूर छे तमे माहिती छुपावी शक्ता नथी अथ्वा तमारा व्यवसाई ने तेना करता वधू सारो देखाडी शक्ता नथी दरेक वस्तु न्याई अने स्पष्ट रिते रजू थवी जोईए तमारा वाचको पछी भले तेओ रोकाणकारो होई के ग्राहको तेओ जे जुए छे ते एक रमतना नियमों नी जेम छे तेनी खात्री करवी जरूरी छे के दरेक व्यक्ती योग्यरिते रमे छे रवी हसी पड़ेओ जाने ते समझवा लागयो हतो तेथी इन इस एक मारा नाना की अव्यवसाय माटे वार्ता कहवाना मार्ग दर्शिका जेवू छे जे सुनिश्चित करे छे के हुँ मारा पुस्तकोनी दुकाननी परिस्थितीने स्पष्ट अने सत्यता पूर्वक रजू करू छू शिक्ष के गर्व थी माथू हलावियू बराबर रवी तमने समझाई गयू छे याद राखो जेम के एक महान वार्ता मा स्पष्टता अने प्रामारिकता मुख्य छे इन्द ऐस एक तमने स्पष्ट चित्र दोर्वामा मदद करे छे जेथी दरेकने खबर पड़े के तमारी बुक स्टोर नाणाकिय रिते केवी रिते चाली रही छे रविये ते दिवसे वर्गखंड छोड़ी दिधो विश्वास अनुभवता के ते हवे नाणाकिय निवेदनोंने योग्य रिते रजु करवानू महत्व समझी शक्षे तेना शिक्षक नी अविस्मरणिय वार्ता कहवानी कुशरताने कारणे आभार क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक सन्नी बपोरे रवी जिगनासु विध्यार्थी वर्गखंड मा बेठो तेना शिक्षक ना बीजा मनमोहक पाथ माटे तैयार हतो जे तेना वार्ता कहवाना जादू माटे दूर-दूर सुधी जाणीता हता। आजे शिक्षके एक नवो ख्याल समझाववानू वच्चन आप्यू हतु इंद ऐस बे जे इन्वेंटरीस साथे काम करे छे। शिक्षके शरुआत करता हस्ता हस्ता कहिऊ। रवी, चालो तमारा पुस्तकों नी दुकाने पाचा जये। हवे कल्पना करो के तमारी छाजलियो तमाम प्रकार ना पुस्तको थी भरेली छे. आ पुस्तको तमारो स्टोक छे, अथवा एकाउंटिंग नी द्रश्टिये तमारी इन्वेंटरी छे. परंतु शू तमें क्यारे विचार्यू छे के आ इन्वेंटरी नी किम्मत केटली छे ते केवी रिते नक्की करवूं रवी नी आँखों कुटुहल थी चमकी में ते विशे विचार्यू छे साहेब पड़ हुँ केवी रिते जानों के मारा पुस्तकों नी किम्मत केटली छे शिक्ष के हकार मां माथु हलावियूं आनंद थयों के रवी साचा प्रश्नों पूछे छे त्याज इंद S2 आवे छे ते मार्गदर्शिका छे जे तमारा जेवा व्यवसायों ने तेमनी इन्वेंटरीजनू मुल्य नक्की करवामा मदद करे छे तमे तमारा चाजलीयों परनी दरेक वस्तूनी साची किम्मत जानों छो तेनी खात्री करवा माटे तेने एक पद्धती तरीके विचारो रवी ने रस पड़ेऊ तो हूं मारी इन्वेंटरीनी किम्मत केवी रिते गणी शकू सर शिक्षक आगर जुक्यो जाने कोई रहस्य शेर करवा जई रहो होए रवी बे मुख्य पगला छे प्रथम ए नक्की करवानू छे के तमारा स्टोर पर पुस्तको लाववा माटे तमने केटलो खर्च थशे आमा तमे प्रकाशक पासे थी पुस्तकों खरीद्वा माटे चुक्वेल किम्मत, परिवहन खर्च अने तमारा वेरहाउस मां संग्रह करवानों खर्च पन सामेल छे रवी नी आखों पहुडी थाई गई कारण के तेने समझायू के केटला परिब्रो सामेल छे तो मारे पुस्तक नी किम्मत करता वधू विचार्वू पडशे शिक्ष के माथू हलावियू बराबर ते मात्र पुस्तक माटे ज चुकववामा आवती किम्मत नथी तमारे ते पुस्तकों वेचवा माटे तैयार करवा माटे जरूरी खर्च विशे पड़ विचारवानी जरूर छे ते पहलो भाग छे किम्मत नक्की करवी रवी एक प्षण माटे विचारियू अने पची पुछियू पड़ जो पुस्तकों सारी रिते वेचाता न होई अथवा तेओ लांबा समय थी शेल्फ पर होई तोशू शिक्षक जानी ने हस्या आह ते अमने बीजा भाग मां लावे छे इन ऐस बे अमने जणावे छे के तमे खर्चनी गणतरी करया पची तमारे तेने नेट रियलाइजेबल वेल्यू नामनी कोई वस्तू साथे सर्खाववी पडशे वेचाण करवा माटे कोईपन डिसकाउंट अथवा खर्चने ध्यानमा लिधा पची आते रकम छे जेना माटे तमे पुस्तक वेचवानी अपेक्षा राखो छो जो नेट रिलीजेबल वेल्यू किम्मत करता ओची होए तो तमारे तमारी इन्वेंटरी नू मुल्य घटाडवू पडशे रवी मुन्जायलो देखातो हतो साहेब हुँ किम्मत केम घटाड़िश शिक्ष के धिर्च पूर्वक समझाव्यू एक पुस्तकनी कल्पना करो जे गया वर्षे लोकप्रिय हतू पण हवे तेनी मांग नथी तमे तेने सो रुपियामा खरीद्यू हतू, परंतु हवे कोई तेने ते किम्मते खरीदवा मांग तू नथी 9 पुस्तकों माटे जग्या खाली करवा माटे तमारे तेने 60 रुपिया माँ वेच्वू पड़ी शके छे आ किसा मा Net Realizable Value तमे तेना माटे चुकवेल छे, तेना करता ओछू छे, तेथी तमारे ते तमारा एकांट्स माँ प्रति बिंबित करवू पड़ छे इन्ड एस बे ए सुनिश्चित करे छे के तमारी इन्वेंटरी वधू पढ़ती मुल्यवान न थी, तमारा व्यवसाईनू वधू सचोट चित्र दर्शावे छे रवी ये धीमे थी माथू हलावियू तो मारे मारा पुस्तकों नी किम्मत अने रकम बन्नेना आधारे मुल्याकन करवानी जरूर छे जेहू तेमने वेची शकू बराबर रवी शिक्ष के स्मित साथे कहिऊं अने याद राखो इंद एस बे तमने तमारी इन्वेंटरी मा कोईपण बिनजरूरी खर्च उमेरवा देतू न थी तमे जाहिरात अथवा सामान्य वहिवती खर्च जेवी वस्तुओनों समावेश करी शक्ता न थी फक्त पुस्तकों साथे सिधाज संबंदित खर्च जेम के तेमने खरीदवा परिवहन करवा अथवा संग्रहित करवा तेनों समावेश करवो जोईए रवी ये थोडी वार विचारियू अने पच्छी पुछियू पर सर आ एटलू महत्वनू केम छे शिक्षक नी अभिव्यक्ती गंभीर बनी गई ते महत्वपूर्ण छे कारण के इन्वेंटरी ए तमारा व्यवसाई नी संपत्ती नों मोटो भाग छे जो तमे तमारी इन्वेंटरी नों मुल्य वधारे करो छो तो एहू लागे छे के तमारों व्यवसाई वास्तव मां छे तेना करता वधू सारों देखाव करी रहो छे ते एवा लोकोंने गेर मार गे दोरी शके छे के जेओ तमारी बुक स्टोर मां रोकाण करवा मागे छे अथवा योग्य निर्णै लेवानी तमारी क्षमताने पड असर करी शके छे इन्द एस बे ए सुनिष्चित करवा मां मदद करे छे के तमारी इन्वेंटरी नू योग्य मुल्य छे जेथी दरेक व्यक्ती तमारा व्यवसाईनू साचू चित्र जाने रवी वधू आत्मविश्वास अनुभवता हस्यो मने हवे समझायू सर इन्द एस बे मारा चाजलियो परना पुस्तकोनी साची किम्मत आकवा मा मने मदद करे छे खात्री करो के हूँ तेमनी किम्मत केटली छे तेनों वधू पड़तो अंदाज नथी राखतो शिक्ष के गर्व थी माथू हलावियों सारू करियों रवी याद राखो जेम सारी वार्ताने साची रिते कहवानी जरूर छे तेम तमारी इन्वेंटरी नू मुल्य प्रमानिक पड़े होँ जोईए इन्द एस बे तमने साचा मार्ग पर रहवामा मदद करवा माटे छे तमारी बुक स्टोर नी वार्ता हम्मेशा सचोट अने न्याई छे तेनी खात्री करवा माटे रविये ते दिवसे तेनी इन्वेंटरी केवी रिते हेंडल करवी तेनी स्पष्ट समझ साथे वर्गखंड छोड़ी दिधो, तेना शिक्षक नी सौथी जटिल एकाउंटिंग ख्यालों ने पण सरण यादगार वार्ताओं मा फेर्ववानी अनन्यक्षम्ताने कारणे आभ क्रूपा करीने सूचनाओं मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक वर्सादी बपोर पछी, रवी, सदा जिग्नासु विध्यार्थी, वर्गखंड मा बेठो, वर्सादने बारी पर अथडातो जोई रहेओ जारे तेमना प्रख्यात शिक्षक बीजा महत्वपूर्ण पाठ शिखववा माटे तैयार हता त्यारे तेओ विचारमा हता आजनों विशय इंद इस साथ हतो, जे रोकड प्रवाहना निवेदनने आवरी ले छे जटिल विभावनाओने रस्प्रद वार्ताओं मां फेर्ववा माटे जानीता शिक्षके तेमनी सामान्य रिते शरुआत करी रवी कल्पना करो के तमें बहार जे वर्साद जोई रहा छो ते तमारा व्यवसाहे मां पैसा आवता अने बहार आवता होई छे केटलाक दिवसो सतत धोधमार वर्साद छे अने केटलाक दिवसो आकाश स्वच्छ छे पड़ वर्साद पड़तो होई के न पड़े तमारे ए जानू जरूरी छे के तमारा पैसा क्या थी आवे छे अने क्या जाय छे खरूने रवी ये माथू हलावियो तिरसकार करेओ हाँ साहेब परन्तु हूं मारा व्यवसाएमा आ बधू केवी रिते ट्रैक करी शकू रवी नी उच्सुकता वधती जोईने शिक्षक हस्या सारो प्रश्न रवी आ ते छे ज्या इंद ऐस साथ चित्रमा आवे छे ते तमने रोकड प्रवाहनू निवेदन बनाववामा मदद करे छे जे चौकस्त समयगाडा दर्मियान तमारा व्यवसाएमा रोकड केवी रिते जाए छे अने बहार जाए छे ते दर्शावता नक्षा जेवू छे रवी अंदर जुक्यो समझवा आतूर तो आ नक्षो केवी रिते काम करे छे सर शिक्ष के आगड कहिऊ चालो तेने तोड़ी नाखिये रवी तमारी बुक्स्टोर नी फरी कल्पना करो त्या त्रण मुख्य मार्गो छे के जे तमारा व्यवसाएमा अने बहार रोकडने अनुसरी शके छे इन एस साथ तमने आने त्रण केटिगरी मा विभाजीत करवा मार्गदर्शन आपे छे ओपरेटिंग प्रवृत्तियों, रोकाड प्रवृत्तियों अने नाणाकिय प्रवृत्तियों आमाना दरेक तमारा व्यवसाय नी रोकड वार्तानों एक अलग भाग दर्शावे छे. रवीनी आँखों चमकी साहेब आ दरेक रस्तानों अर्थ शू छे. शिक्षक रवीनी सगाई थी खुश थाईने हस्या. चालों ओप्रेटिंग प्रवृत्तियों थी शरुआत करिये. आ तमारा व्यवसाय नों मुख्य भाग छे, जे रोजिन्दा वस्तुओं के जे रोकड लावे छे अने मोकले छे. जारे ग्राह को पुस्तको खरीदे छे, त्यारे तमने मरता नाणा विशे विचारू. ते रोकड आवे छे. परंतु तमारे तमारा कर्मचारियोंने चुकवणी करवी पड़शे, नवी पुस्तको खरीदवी पड़शे, अने तमारा स्टोर नी लाइट चालू राखवी पड़शे. ते रोकड बहार जवाना उदाहरणों छे. इंड ऐस साथ तमने आ दैनिक प्रवृत्तियोंने ट्रैक करवामा मदद करे छे, जेथी तमे जोई शको के तमारों व्यवसाई सर्वताथी चाल्वा माटे पूर्ती रोकड कमाणी करी रहों छे किकें. रवी ए माथू हलावियू. तो आ मारा पुस्तकाल्य नी लाइफलाइन छे, सर. शिक्षक नी आँखो गर्वती चमकी. बराबर रवी. हवे चालो बीजा मार्ग पर जईये रोकाड प्रवृत्तियों. आ ते छे ज्या तमे लामबा गाडानी असक्यामतो खरीद्वा माटे वप्राती रोकड बतावो छो, जेम के जो तमे वधू शेल्फ खरीद्वानू नक्की करो छो, अथवा तो तमारा बुक स्टोर नी नवी शाखा पर खोलो छो. ते ते स्थान छे ज्या तमे संपत्ती वेचवाथी प्राप्त थती कोई पड रोकड ने रेकोर्ड करो छो, उदाहरण तरीके जो तमे केटलाक जूना साधनों वेच्या होए, तो ते वेचाण माथी तमने जे नाणा मडशे ते अही बताववामा आवशे. रवी ए थोड़ी वार थोभी ने पुछियू, तो मारा धंधामा मोटा फेरफारोनी वात छे ने. शिक्षके माथू हलावियू. हाँ, आ सामान्य रिते एक वखत नी अथवा अवार्न वार बनती घटनाओ छे. तेओ दर्शावे छे के शू तमे तमारा व्यवसाईना भविश्यमा रोकाण करी रहा छो. रवी नू मगज एक दिवस तेनी बुक स्टोर केवी रिते वधशे ते विचारी ने दोडी आवियू. अने छेल्ला रस्तानू शू, सर, आ बदू एक साथे लाववानी चावी छे, ते जानी ने शिक्षक नजीकमा जुक्या. छेल्लो मार्ग नाणा किया प्रवृत्तियो छे. आ ते छे ज्यां तमे तमारा व्यवसाई ने केवी रिते भंडोल आपो छो, ते नाथी संबंधित रोकड ने ट्रेक करो छो. जो तमे तमारी बुक स्टोर ने विस्त्रूत करवा माटे लोन लो छो, तो तमने लोन माथी जे रोकड मरे छे, ते अही जाए छे. ते वी जुरिते, जारे तमे ते लोन नी चुकवणी करो छो, त्यारे बहार जती रोकड पड अही नोंध्वामा आवे छे. जो तमारों व्यवसाई डिविडेंड चुकववा माटे पूर्तो विक्स्यो होई, तो तमे रोकाण कारोंने पाछा आपो छो, ते कोई पड नाणा पड ते दर्शावे छे. रवी नों चहरों समझण थी चमकी गएू. तो रोकड प्रवाहनों निवेदन मने बतावे छे के मारा व्यवसाई मां नाणा क्या थी आवे छे अने ते क्या जाए छे. बराबर, पची भले ते रोजिन्दा वेचान मोटा रोकाणों अथवा लोन्थी होए. शिक्षत गर्म थी हस्या. ते साचू छे, रवी. अने सौथी सारी वात ए छे के इंद इस साथ नों उप्योग करीने, तमे जोई शको छो के तमारों व्यवसाई स्वस्थ छे के नही उदाहरण तरीके, जो तमे नफो कमाता होव तो पड, जो तमारी ओप्रेटिंग प्रवृत्तियों पर्याप्त रोकड लावती नथी, तो तमे तमारा बिल चुकवा माटे संगर्श करी शको छो. आ निवेदन तमने तमारा व्यवसाईनी रोकड स्थितीनू मोटू चित् पडद करे छे. रवी ए एक क्षण माटे विचारियू, पची पुछियू, पण सर आ एटलू महत्वनू केम छे. शिक्ष के विचार पूर्वक रवी सामे जोयू. कल्पना करो, रवी, जो तमारी बुक स्टोर मां स्टोक अने साधन सामगरी जेवी वस्तुओं मां घणा पैसा जोडायला होय, परंतु तमारा कर्मचारियों ने चुकवणी करवा अथ्वा नवा पुस्त को खरीदवा मा खूब ओची रोकड होयू. तमे मुश्केली मां पड़ी शको छो, भले कागण पर एहु लागे के तमारो व्यवसाई सारो चाली रहो छेू. रोकड प्रवाहनों निवेदन ए सुनिष्चित करे छे के तमे मात्र नफा परज नहीं पड़ रोकड प्रवाह परपण ध्यान केंद्रित करी रहा छो, जे तमारा व्यवसाईने जीवन्त राखे छे. रवी हस्यो, तुकडाओ भेगा थयानों अनुभव करियो. मने हवे समझायू, सर, इन ए साथ ए तमाम रोकड नो ट्रेक राखवामा मने मदद करे छे जे आवे छे अने बहार जाय छे, खात्री करो के हुँ जोई शकूछू के मारो व्यवसाई खरेखर केवी रिते चाली शिक्ष के रवी नी पीठ पर थपड मारी, सारू करियों रवी, याद राखो, जेम वर्सादी पाणी पूर्थी बचवा माटे योग्य रिते बहेवू जरूरी छे, तेम तमारा व्यवसाई मा रोकड नू सारी रिते संचालन करवानी जरूर छे इन ए साथ तमने तमारी रोकड क्या वही रही छे, ते जोवामा मदद करे छे, जेथी तमारी बुक स्टोर कोईपड आश्चर्य विना खिली शके रोकड प्रवाहनों निवेदन केवी रिते कार्य करे छे, तेनी स्पष्ट समझन साथे रवी ते दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकलेओ, तेना शिक्षक नी अविश्वस्निय वार्ता कहवाने कारणे आभार के जेने सौथी जटिल विचारो पण सरल लागे छे क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तेजस्वी सवारे रवी अपेक्षाना भाव साथे वर्गखंड माँ प्रवेश्यो आजनो दिवस खास हतो, तेमना शिक्षक माटे तेमनी मोहक वारता कहवानी क्षमताओ माटे प्रख्यात एक नवो अने रस्प्रद विशय समझाववा माटे तैयार हतो इन्द एस आठ जे एकाउंटिंग नितियो एकाउंटिंग अंदाज माँ फेरफारो अने भूलो साथे काम करे छे रवीनी आतूर अभिव्यक्ती ने ध्यान माँ लेता शिक्ष के हुफारू स्मित साथे वर्गनू स्वागत करियू शुप सवार दरेक ने आजे आपने एकाउंटिंग नी दुनिया माँ प्रवास शरू करवा जई रहा छिए जेम के जुदा जुदा रस्ताओ साथे जंगल माँ नेविगेट करवू दरेक पाथ व्यवसाई द्वारा लेवामा आवता निर्णैनू प्रतिनिधित्व करे छे अने ते अमे जे नाणाकिय वार्ता कहिये छिए तेने केवी असर करे छे रवी नी उत्सुकता छवाई गई साहेब रस्ताओ थी तमारों शू मतलब छे शिक्ष के जवाब आपयो चालो कल्पना करिये के तमे तमारा प्रिय पुस्तकों नी दुकान ना मालिक छो रवी जारे तमे नक्की करो के तमारा पुस्तकों नी किम्मत केवी रिते रेकोर्ड करवी अथवा तेमनी किम्मतनी गणत्री केवी रिते करवी तमे तमारी एकाउंटिंग नितियो पसंद करी रहा छो इन्द ऐस आठ तमने आ पसंदगियोंने समझवामा मदद करे छे अने जो तमे तेमने बदलवानू नक्की करो अथवा जो तमे भूल करो तो शू थाई छे रविये माथू हलावियों तिरसकार करें तो आ हिसाबी नीतियों शू छे शिक्ष के आगर कहियों हिसाबी नीतियों तमे तमारा व्यवसाय माटे सेट करेला नियमों जेवी छे तेओ तमने तमारा व्यवहारोंने केवी रिते रेकोर्ड करवाते अंगे मार्गदर्शन आपे छे दाखला तरीके तमें फर्स्ट इन फर्स्ट आउट पद्धतीनो उप्योग करीने तमारी इन्वेंटरीनी किम्मत रेकोर्ड करवानू नक्की करी शको छो जेनो अर्थ छे के तमें सौथी जूना पुस्तको पहला वेचो छो आ पसंदगी प्रतिबिम्बित करे छे के तमें तमारा व्यवसाईने आर्थिक रिते केवी रिते रजू करवा मांगो छो रवी ए एक प्षण माटे आ विशे विचारियूं तो मारी पद्धतीनी पसंदगी मारा नानाकिय निवेद नो केवा देखाय छे तेना पर असर करी शके छे चोक्कस शिक्षके कहिँ विविद एकाउंटिंग नीतियो विविद नानाकिय परिणामो तरफ दोरी शके छे तेथी इन एस आठ माटे तमारे तमारी नितियो मां सुसंदत रहवानी जरूर छे जेथी करीने तमारा नानाकिय निवेद नो समय साथे तुल्नात्मक रहे जो तमे तमारी एकाउंटिंग पोलिसी बदलवानू नक्की करो छो तो तमारे तमारा स्टेटमेंट मां फेरफार ना कारणों अने असरो जाहेर करवी पडशे रवीनी भमर विचार मां पड़ी गई जो मने ख्याल आवे के में अगाउं बनावेलो अन्दाज बदलवानी जरूर छे तोशूं उदाहरन तरीके जो में शरुआत मां अनुमान लगावियू हतूं के वर्ष दर्मियान चोक्क संख्या मां पुस्तकों वेचाशे परंतु पछी थी मने जणायूं के में भूल करी छे रवीना समझदार प्रश्ण नी प्रशंसा करता शिक्ष के स्मित करियूं ओह तेज जग्याए एकाउंटिंग अंदाज मां फेरफारो अमल मां आवे छे आ फेरफारो व्यवसाय ना कुद्रती अभ्यासक्रम नो एक भाग छे केटलिकवार तमें नवी माहिती भेगी करो छो अथवा समझो छो के तमारा अगाउना अंदाजो 24 ना हता तमारा किसा मां जो तमें शरुवात मां अनुमान लगावियू होए के एक लोकप्रिय पुस्तक नी 200 नकलो वेचाशे परंतु पाचर्थी खबर पड़ी के मांग ओची छे तो तमारे तमारा अंदाजों ने ते मुझब गोठववानी जरूर पड़ी शके छे लवचीक बनवानू महत्व समझी ने रविये माथू हलावियू तो जारे हूं अंदाज बदलू छू त्यारे मारे मारा नाणाकिय निवेदनों मां पड़ ते प्रति बिम्बित करवानी जरूर छे बराबर रवी शिक्षके कहिऊं परन्तु अहीं चावी छे किसाबी अंदाज मां फेरफारोंने पूर्मवर्ती गोठवणोंनी जरूर नथी तेना बदले तमे आगळ जता नवो अंदाज लागू करू आनो अर्थ हे छे के तमे तमारा रेकोर्ड्स अपडेट करो छो परन्तु भुतकारना निवेदनोंने बदलता नथी रवी ए आ माहिती ने आत्मसात करवामा थोड़ी वार लिधी अने भूलो विशेशूं सर जो हूं मारा एकाउंटिंग मा भूल करू तो शूं थशे शिक्षक नी अभिव्यक्ती वधू गंभीर बनी सारो प्रश्न रवी गानितिक भूलो देखरेक अथ्वा तथ्योंनी गेर समझती विवित कारणोंसर भूलो थाई शके छे जो तमने तमारा नाणाकिय निवेदनों मा भूल जणाए तो इंद ऐस आठ तमारे तेने सुधार्वानी जरूर छे जो भूल भूतिक छे एटले के ते तमारी नाणाकिय स्थिती ने नोंद पात्र रिते असर करे छे तो तमारे तमारा अगाउना नाणाकिय निवेदनोंने पुन स्थापित करवू जोईये अने भूलनी प्रकुरूती जाहेर करवी जोईये रवीनी आखो पहुडी थाई गई तो जो गया वर्षे में आक्समिक रिते मारू वेचान खूब वधारे नोंध्यू होई तो मारे पाचा जईने तेने ठीक करवू पडशे शिक्षके माथू हलावियू हाँ अने तेना विशे पारदर्शक रहेवू महत्व पूर्ण छे गूलो सुधारीने अने जरूरी होई त्यारे अंदाजो बगलीने तमे तमारा नाणाकिय एहवालनी अखंडित्ताने जार्वी राखो छो ते तमारी बुक स्टोर नू सचोट नाणाकिय चित्र प्रदान करवानी तमारी प्रति बद्धता दर्शावे छे रवी हसी पड़ियो प्रबुद्ध अनुभव थयो तो 19-28 मने मारा एकाउंटिंग माटे योग्य नियमों सेट करवामा जारे हुँ नवी वस्तुओ शिखु त्यारे गोठवनों करवामा अने भूलो सुधार्वामा मदद करे छे जेथी मारी नाणाकिय वार्ता साची अने स्पष्ट रहे बराबर रवी शिक्षक गर्वथी चमक्या तमे तेने संपूर्ण रिते समझी गया छो जेम सारी वार्ता सचोट अने आकर्शक होवी जोईए तेम तमारा नाणाकिय निवेद नो तमारा व्यवसाईनी साची स्थिती ने प्रति बिम्बित करवा जोईए प्रामाणिक तानो आ सिध्धांत तमारी बुक स्टोर नी वार्ता ने विश्वस्निय अने विश्वास पात्र राखे छे रवी ए दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकलयो त्यारे तेने इंड एस आठ विशेना ग्नाथी सशक्तिकरण अनुगविऊ तेने समझायो के हिसाबनी दुनिया मात्र संख्याओ पर आधारित न थी ते एक एवी वार्ता कहवानी हतीजे महत्वनी हतीजे तेना पुस्तकनी दुकानने उज्जवण भविश्य माटे मार्गदर्शन आपी शके क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तड़कावारी बपोरे रवी वर्गखंड माँ दाखल ठयो तेना प्रिय शिक्षक जे तेनी वार्ता कहवानी दिप्ती माटे जानीतो छे तेना अन्या आकर्षक पाठ माटे उत्साहित हतो आजनो विशय इंद ऐस दस हतो जे रिपोर्टिंग समयगाळा पचीनी घटनाओ पर ध्यान केंद्रित करे छे रवी भाग्येज तेनी जिग्नासाने काबु मा राखी शक्यो केम के ते तेनी सीट पर बेसी गयो शिक्ष के हुंफारू समित साथे शरुवात करी शूप बपोर दरेकने आजे अमें रिपोर्टिंग अवधी पची परंतु नाणाकिय निवेदनोंने अंतिम स्वरूप आपवामा आवे ते पहला बंती घटनाओना ख्यालनों अन्वेशन करवा जई रहा छिए कल्पना करो, रवी, तमें तमारा प्रिय पुस्तकोनी दुकानना मालिक छो तमें हमनाज वर्ष माटे तमारा नाणाकिय निवेदनों पूर्ण कर्या छे परंतु पची तमें केटलाक आश्चर्यजनक समाचार सामडो छो चालो जानिये के आ समाचार तमारी नाणाकिय वार्ता पर केवी असर करी शके छे चालो कहिये के मार्चनों अन्त छे अने तमें हमनाज नाणाकिय वर्ष माटे तमारू एकाउंट बंद करियू छे जारे तमने तमारा सप्लायर तरफ थी कोल आवे त्यारे तमे तमारा नाणा किया निवेदनों बैंक ने मोकलवाना छो तेयो तमने जणावे छे के दुरलब कुस्तकों नी शिपमेंट जेनी तमे आतुर्ता थी राह जोई रहा हता अंधार्या संजोगों ने कारणे विलंब थयो छे शिपमेंट हवे में महिनामा आववानी तैयारी मां छे रवी ए माथू धुनावियो तेनी साथे अनुसर्यो ते मारा नाणाकिय निवेदनों ने केवी रिते असर करे छे सर उत्तम प्रश्न रवी शिक्षके जवाब आपयो अईस दस मुझब तमारे मुल्यांकन करवानी जरूर छे केशो आ इवेंट तमारा रिपोर्टिंग समयगाडाना अन्ते अस्तित्वमा रहेली परिस्थितियों विशे नवी माहिती प्रदान करे छे आ किसा मां शिप्मेंट मार्च मां आववानू हतु तेथी तमारे तमारा नाणाकिय निवेदनों मां कोई असर उडखवी जोईए के केम ते ध्यान मां लेहु जोईए जो विलंबनों अर्थ ए छे के तमें नोंधपात्र वेचाणनी तक गुमावशो तो तमारे ते हकिकत जाहेर करवानी जरूर पड़ी शके छे पची भले ते तमारा नाणाकिय निवेदनों मां नंबरों बदलतों न होए रवी ए एक प्षण विचारियूं तो मारे नक्की करवानूं छे के आ माहितीनों समावेश करवो के नहीं चौकस शिक्षके उच्साहती कहियूं बे प्रकारनी घटनाओ ध्यान मां लेवा जेवी छे प्रथम घटनाओने समायोजित करी रही छे जे रिपोर्टिंग तारीखे अस्तित्वमा रहेली परिस्थितियों विशे नवी माहिती प्रदान करे छे दाखला तरीके जो तमने जानवा मल्यू के रिपोर्टिंग अवधी पची कोई ग्राह के खामी ने लिधे मोटो ओडर परत कर्यों छे तो आ एक समायोजित करवानी घटना हशे अने तमारे वर्तर ने प्रति बिम्बित करवा माटे तमारा नाणाकिय निवेदनोंने अपडेट करवानी जरूर पढशे रवीनी आखों समझ थी पहुरी थाई गई अने बीजा प्रकार नी घटना विशेशूं शिक्षक रवीनी सगाई थी खुश थाईने हस्या बीजो प्रकार बिनव्यवस्थित घटनाओ छे आ एवी घटनाओ छे जे रिपोर्टिंग समयगारा पछी थाई छे परंतु रिपोर्टिंग तारिक पहला अस्तित्वमा छे ते परिस्थितियों विशे नवी माहिती प्रदान करती न थी उदाहरण करीके जो एप्रिल मां तमारा पुस्तकों नी दुकान मां मोटी आग फाटी निकले तो ते एक बिनव्यवस्थित घटना हशे जारे ते नोंदपात्र छे अने तमारी भावी कामगीरी ने असर करी शके छे ते त्रीसमी मार्च सुधीनी नाणाकिय स्थिती मां फेरफार करतू न थी तमें तेने तमारा नाणाकिय निवेदनोंनी नौंदों मा जाहेर करशो, परंतु तमें आकडाओने समायोजित करशो नहीं रवी ये एक प्षण माटे आनों विचार करेओ तेथी जो रिपोर्टिंग अवधी पची कईक महत्व पूर्ण बने छे, तो मारे ते नक्की करवानी जरूर छे के ते भुतकार ने असर करे छे के मात्र भविश ने बराबर रवी शिक्ष के जवाब आपयो, तेनी आखों मंजूरी थी चमकी अईस दस माटे तमारे नोंदपात्र बिन्व्यवस्थित इवेंट्स जाहेर करवानी आवशक्ता छे जेथी करीने तमारा नानाकिय निवेदनों ना वप्राश करताओ तमारा व्यवसायने आगण वध्वा पर संभवित असरोथी वाकेफ होए वधू जानवा माटे उच्सुक रविये फरी हात पूचो करयो जो हूं कोई महत्वपूर्ण घटनानों उल्लेख करवानू भुली जाओ तो शू थशे शिक्षकनी अभिव्यक्ती गंभीर थाई गई जो तमें रिपोर्टिंग समयगाडा पची नोंदपात्र घटनाओ जाहेर करवामा निश्वर थशो तो ते तमारा नाणाकिय निवेदनों ना वप्राश करताओने गेर मार्गे दोरी शके छे तेथी ज़ रिपोर्टिंग कारीक पची बनती तमाम घटनाओनू मुल्याकन करवामा महेंतु बनवू अने तेने समायोजित अथवा जाहेर करवू जो ये के केम ते निर्धारित करवू महत्व पूर्ण छे पार्दर्शिता ए तमारा रोकाण कारो अने ग्राह को साथे विश्वास जारववानी चावी छे रवी हसी पड़यो प्रबुद्ध अनुभव थयो तेथी 19-20 मारी बुक स्टोर ने असर करी शके तेवी घटनाओनों ट्रेक राखवामा मने मदद करे छे ए सुनिष्चित करीने के हुँ मारा व्यवसाईनू साचू चित्र प्रदान करवा माटे तमाम जरूरी माहिती शेर करूँ छू बराबर शिक्षके गर्व साथे कहिऊ याद राखो एक आकर्षक वार्तानी जेम विगतो महत्व पूर्ण छे रिपोर्टिंग अवधी पछी बंती घटनाओ तमारा व्यवसाईनू वर्णन बदली शके छे अने तमारा नाणाकिय निवेद नो वाचनाराओना निर्णेओने असर करी शके छे रवी ए दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकलयों त्यारे तेने इंद ऐस दस नी उंडी समजण साथे सशक्तिकरण अनुभवियूं तेने समजायू के हिसाब मात्र संख्याओ विशे न थी ते तेना पुस्तकों नी दुकान विशे संपूर्ण अने प्रामानिक वार्ता कहवानी हती जे तेने पड़कारों अने तको बन्ने मां मार्गदर्शन आपी शके क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक हुमफाडू बपोरे रवी वर्गखंड मां गयो, तेना प्रख्यात शिक्षकना बीजा मनमोहक पाठ मां डूब की मारवा तैयार हतो आजे, विशय इंद ऐस बार हतो, जे आवकवेराने आवरी ले छे रवी ए जानवा माटे उच्सुक हतो के आ महत्वपूर्ण विशय तेना शिक्षकनी अनोखी वार्ता कहवानी शैलीमा केवी रिते प्रगट ठशे शिक्षक रूम माँ प्रवेश्टानी साथे ज विध्यार्थियोंनू हार्दिक स्मित साथे स्वागत करियू शुप बपोर दरेक ने आजे आपणे आवकवेरानी दुनियानी शोद खोड करवा जई रहा छिये जे व्यवसायनू संचालन करवा माटे एक महत्वपूर्ण पासू छे कल्पना करो रवी तमे तमारी मनपसंद पुस्तकों नी दुकान चलावी रहा छो अने चालो जोईये के आवकवेरो तमारी नानाकिय सफर्मा केवी भूमी का भजवे छे रवी अंदर जुकी गयो, तिरसकार थयो, साहेब तमारों मतलब शू छे शिक्ष के आगळ कहियू, चालो कहिये के एक वर्षनी महनत पची तमारी बुक स्टोर ने नफो थयो छे तमे घणा पुस्तकों वेच्या छे, अने तमारा नानाकिय रेकोर्ड तंदुरस्त आवक दर्शावे छे जो के आनो अर्थ हे पड़ छे के तमारे तमारी कर जवाबदारियो ध्यानमा लेवी पड़ छे इंद ऐस बार मुजब, तमारे वर्थमान कर अने कोई पड़ विलंबित कर जवाबदारियो बनने माटे एकाउंट करवानी जरूर छे रवीनी उत्सुकता छवाई गई वर्थमान कर शू छे सर, शिक्ष के समझाव्यू, वर्थमान कर ए तमारा करपात्र नफाना आधारे चालू वर्ष माटे तमारे बाकी रहेल आवक्वेरानी रकम छे आ तमारी करपात्र आवक पर सरकार द्वारा निर्धारित कर दर लागू करीने नक्की करवामा आवे छे तेथी, जो तमारा पुस्तकनी दुकाने 10 लाख रुपिया नो नफो मेलव्यों होए अने टेक्स नो दर 25 टका होए तो तमारे ते वर्ष माटे टेक्स पेटे रुपिया बे लाख पचास हजार देवाना रहे शे आ माहिती पर प्रक्रिया करता रवीनी आखो पहोडी थाई गई तो मारे ते पैसा टेक्स माटे अलग राखवा पढ़शे बराबर शिक्ष के उत्साह पूर्वक जवाब आपयो जो के आवक मेरा एकाउंटिंग त्या समाप्त थतू न थी आपने विलंबित कर विशेपण विचार्वू पढशे आ ख्याल स्विकारे छे के के केटलीकवार एकाउंटिंग नफो केवी रिते गणवामा आवे छे अने करपात्र नफानी गणत्री केवी रिते करवामा आवे छे ते वच्चे अस्थाई तफावतो छे रविये भ्रमर जालियू अस्थाई तफावतो द्वारा तमारो अर्थ शू छे शिक्ष के चालू राख्यू चालो कहिए के तमे तमारा पुस्तकनी दुकान माटे पांच लाख रुपियामा नवी छाजलियो खरी दी छे एकाउंटिंग हेतुओ माटे तमे आ खर्चने अवमुल्यन तरीके पांच वर्ष माँ फेलावी शको छो परंतु कर हेतुओ माटे सरकार कमने ते वर्ष माँ संपूर्ण खर्च घटाडवानी मंजूरी आपी शके छे आ तमारा एकाउंटिंग नफा अने करपात्र नफा वच्चे तफावत बनावे छे तफावत ते तरफ दोरी जाए छे जेने आपने विलंबित कर संपत्ती अथवा जवाबदारी कहिये छिए रवी समझवा लाग्यो हतो तो जो हूं अत्यारे संपूर्ण खर्च कपात करी शको तो हूं आ वर्षे एटलो टेक्स नहीं चुकविश पड़ जारे मारी कपात ओची थशे त्यारे मारे भविश्य माँ वधू टेक्स चुकवगो पडशे साचू शिक्षके कहिँ जो तमे अत्यारे वधू कपात करी शको छो तो तेनो अर्थ एचे के तमे हवे ओचो कर चुकवशो जारे कपात ओची होई त्यारे भविश्य माटे विलंबित कर जवाबदारी बनाववी तेना थी विप्रित जो तमे टेक्स एसेट्स ने विलंबित करी होए तो तेनो अर्थ ए छे के तमे भविश्यमा ओछो टेक्स चुकवशो रवी ए ख्यालने पकडीने माथू हलावियू तो ते समय जता मारी कर चुकवडीने संतुलित करवा जेवू छे बराबर रवी शिक्ष के जवाब आपयो अईस बार तमने आ विलंबित करने ओडखवामा मदद करे छे जेथी करीने तमारा नाणाकिय निवेदनो तमारी कर जवाबदारियोंनों वधू सचोट चित्र दर्शावे छे ते सुनिश्चित करे छे के तमे मात्र वर्तमान तेक्स पर जध्यान केंद्रित नथी करियों पड़ आवनारा समय माटे पड़ तैयार छो रवी ये बीजो प्रश्न करीने हाथ पूचो करियो जो हुँ मारी तेक्स गणत्री मा भूल करू तोशू शिक्षक नी अभिव्यक्ती गंभीर ठाई गई ते एक निर्णायक मुद्दो छे रवी जो तमे तमारी आवकवेरानी जवाबदारियों अथ्वा विलंबित करने ओड़कवामा भूलो करो छो तो ते नोंधपात्र परिणामों तरफ दोरी शके छे ते तमारा नाणाकिय निवेदनोंने असर करी शके छे अने तमारा व्यमसाईनी नाणाकिय स्थिती विशे वप्राश करताओने गेरमार्गे दोरी शके छे पारदर्शिता अने चोकसाई चावी रूप छे रवी हसी पड़ियो प्रबुद्ध अनुभव थयो तो 1912 मने मारी कर जवाबदारियों पर नजर राखवा मां मदद करे छे अने सुनिश्चित करे छे के हूँ वर्तमान अने भावी कर असरों माटे चोकस रिते एकाउंट करू खरू ने बराबर शिक्षक गर्व थी चमक्या एक सारी रिते रचायली वार्तानी जेम दरेक विगत महत्व पूर्ण छे आवक मेराने समझीने तमे खात्री करी शको छोके तमारी बुकस्टोर नाणाकिय रिते स्वस्थ अने नियमों नू पालन करे छे रवी ए दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकलयों त्यारे तेने इंद इस बार नी स्पष्ट समझण साथे सशक्तिकरण अनुगवियों तेने समझायू के आवक वेरानू संचालन करवू ए मात्र संख्याओ पर आधारित न थी ते सफळ भविश माटे तेनी बुकस्टोर ने तैयार करवा भविश नी जवाबदारियों साथे वर्तमान जवाबदारियों ने संतुलित करवा अने तेनी नाणाकिय वार्तामा व एक तेजस्वी अने संनी सवारे रवी वर्ग खंड मा गयो तेना असाधारन शिक्षक ना बीजा पाठ माटे उत्साहथी भरपूर जे दरेक विश्यमा आकर्शक वार्ताओ वनात्वा माटे प्रख्यात हता आजनो विशय इंद ऐस सोड हतो जे प्रोपर्टी प्लांट अने इक्विपमेंट पर केंद्रित हतो रवी ए जोवा माटे उत्सुक हतो के तेना शिक्षक आख्याल ने केवी रिते जीवन्त करशे शिक्षक रूमा प्रवेश्टानी साथेज विद्यार्थियोंनू उत्सा भेर स्वागत करिऊं। खिल्वामा मदद करती भौतिक संपत्तीनों हिसाब केवी रिते करवो ते संजवा माटे चालो प्रवास शरू करिए रवी पोतानी सीट पर बैसी गयो तिरसकार थी साहेब प्रोपर्टी प्लांट अने इक्विपमेंट नो तमारो अर्थ शू छे शिक्षक रवीनी जिगनासाने समझीने हस्या सरस प्रश्न रवी प्रोपर्टी प्लांट अने इक्विपमेंट ए मूर्थ असकयामतो छे जेनो उप्योग तमे तमारा व्यवसाईनी कामगिरी मा आवक पेदा करवा माटे करो छो आमा तमारी बुक स्टोर बिल्दिंग पुस्तको थी भरेली चाजलियो इन्वेंटरी मैनेजमेंट माटे तमे उप्योग करो छो ते कम्प्यूटर्स अने ग्राहको ज्या बैसे छे ते फर्निचर नो पन समावेश थाई शके छे अनिमार्य पने आ एवी असकयामतो छे जे एक करता वधू हिसाबी अवधी नो उप्योगी जीवन धरावे छे रवी ए माथू हलाव्यो चित्र जोवा लाग्यो तो हूं आ असकयामतो नो हिसाब केवी रिते करी शकू शिक्ष के चालू राख्यू अईस सोड हेठर प्रथम पगलू ए संपादन समय आ संपत्तियों नी किम्मत ने ओडखवानू छे उदाहरण तरीके जो तमे तमारा बुक स्टोर माटे बिल्डिंग खरीदो छो तो किम्मत मां मात्र खरीदी किम्मत ज नहीं परंतु कानूनी फी कर अने इंस्टोलेशन खर्च जेवा कोई पन संबंधित खर्चनों पन समावेश थाई छे आ कुल रकम तमारी संपत्तीनू प्रारंभिक मुल्य बनी जाई छे रवी ए हाथ उचो कर्यो अने ए पच्छी शू थाई सर उत्तम प्रश्न रवी शिक्ष के सगाई थी खुश थाईने जवाब आपयो एकवार तमे किम्मत ने ओडखी लोते पची तमारे तेना उप्योगी जीवन पर संपत्तीने केवी रिते माप्वी ते ध्यानमा लेवानी जरूर छे त्या बे प्राथ्मिक पद्धती ओछे खर्च मॉडेल अने पुनह मुल्यांकन मॉडल खर्च मॉडल साथे तमे कोईपण संचिद अवमुल्यान ओची किम्ते संपत्तीने वहन करवानू चालू राखो छो अवमुल्यान ए छे के तमे संपत्तीनी किम्मत ने तेना उप्योगी जीवन पर केवी रिते फार्वो छो जे तमें तेनों उप्योग करो छो त्यारे तेना घसाराने प्रति बिम्बित करे छे। रविये एक प्षण विचारियूं तो जो हूँ 50,000 रुपियामा शेल्फ खरीदू अने ते 10 वर्षनों उप्योगी आयुश्य धरावे छे तो हूँ ते समय दर्मियान तेनू अवमुल्यन करेश। बराबर शिक्ष के स्मित साथे जवाब आपेओ। आ किसामा तमें ते खर्चना एक भागने दर वर्षे खर्च तरीके ओडखशो। जो के जो तमें पुनह मुल्यानकन मौडल पसंद करो छो, तो तमें समयांतरे संपत्तीनी वहन रक्मने तेना वाजबी मुल्यमा समायोजित करी शको छो। आनो अर्थ है छे के जो तमारू मकान मुल्यमा वधतू जाए, तो तमें तमारी बैलेंस शीट पर तेनी किम्मत वधारी शको छो, जे तमारी संपत्तीनी साची किम्मत दर्शावे छे। रवी मंत्र मुग्ध हतो तो मारी पासे पसंदगी छे के हुँ केवी रिते तेमना मुल्यने रजु करवा मांगू छू, तेना आधारे मारी संपत्तीनों हिसाब केवी रिते करवो। साचू, रवी, शिक्षके पुष्टी करी। परंतु याद राखो, तमें पसंद करेली पद्धतीने ध्यानमा लिधाविना, तमारे तुल्नात मक्ता सुनिश्चित करवा माटे तेने समान संपत्तियों पर सतत लागू करवी आवश्यक छे। आ पारदर्शक नाणाकिय एहवालनी चावी छे। नफा अथवा नुकसान तरीके वसुर्वामा आवे छे। जो के जो तमे असकयाम्तना मुल्यने वधार्ता अथवा तेना उप्योगी जीवनने लंबावता नौंधपात्र सुधाराओ करो छो, तो तमे ते खर्चने मुडी बनावी शको छो, एटले के तमे तेने संपत्तिनी वहन रकममा उमेरो छो। रविये विचार पूर्वक माथू हलाविय। तो जो हुँ मारी बुक स्टोर नी लाइटिंग सिस्टम ने अपग्रेड करू तो मारे ए नक्की करवानी जरूर छे के ते साधी समार काम छे के सुधारणा बराबर शिक्ष के खात्री आपी। हवे निकाल विशे वात करिये। जारे तमे कोई संपत्ती वेचवानू अथ्वा निव्रुत करवानू नक्की करो छो। त्यारे तमारे तेने तमारा पुस्तको माथी दूर करवानी जरूर छे। जो तमे केटलांक वर्षो सुधी तेनो उप्योग करया पची 20,000 रुपियामा शेल्फ नू वेचाण करो छो। तो तमारे वेचाण समय तेनी वहन्नी रकम ध्यानमा लेवी जोईये अने निकाल पर कोई पण लाब अथवा नुकसान ने ओरक हुँ जोईये। रवी हसी पड़यो, प्रबुद्ध अनुभव थयो। तो इन एस सोण मने ए समझवामा मदद करे छे के हुँ मारा पुस्तकोनी दुकानमा उप्योग करू छू ते तमाम भौतिक संपत्तीनों हिसाब केवी रिते राख हो, खरीदी थी लईने मुल्य मापवा अने तेनो न निकाल करवा सुधी, बराबर, चौकस शिक्षक गर्वती चमक्या, जेम दरेक वार्तानी शरुआत, मध्य अने अन्त होई छे, तेम मिलकत, प्लांट अने साधन सामगरी साथे नी तमारी नानाकिय यात्रामा तमे व्यवसाईनी दुनियामा नेविगेट करो त्यारे तमा रवी ए दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकलयो त्यारे, तेने इंद ऐस सोल नी उन्दी समझन साथे सशक्तिकरण अनुभविऊं। तेने समझायू के मिलकत, प्लांट अने साधन सामगरी नुँ संचालन मात्र संख्याओ विशेज नथी, ते व्युहात्मकृते असकयामतों ने हेंडल करवा विशे हतूचे तेनी बुक्स्टोर ने भविशमा खिलवा अने व्रुद्धी करवा मां मदद करशे। क्रुपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक वर्सादी बपोरे रवी वर्ग खंड मां गयो, तेना प्रिय शिक्षक नो बीजो रस्प्रद पाठ लेवा तैयार हतो, जे जटिल विश्योंने मनमोहक वार्ताओं मां फेर्ववा माटे जानीता हता। आजनो विशय इंद ऐस सत्तर हतो, जे लीज साथे काम करतो हतो, जे टुंक समय मां इंद ऐस 116 द्वारा बदलवा मां आवशे। रवी तेना शिक्षक आ विश्यने केवी रिते जीवन्त बनावशे ते शोध्वा माटे उच्सुक हता। शिक्षक रूम मां प्रवेश्तानी साथेज विद्यार्थियोंनू उच्सा भेर स्वागत करियूं। शुब बपोर दरेक ने। आजे अमें लीजनी दुनियानी शोध करवा जई रहा छिये, जे व्यवसायना क्षेत्रमां महत्वपूर्ण करार छे। चालो कल्पना करिये के तमें, रवी, तमारी पोतानी बुकस्टोर ना गौरवशारी मालिक छो। आ वार्ता अमने ए समझवामां मदद करशे के लीज केवी रिते कार्य करे छे अने ते शा माटे महत्वपूर्ण छे। रवी उत्सुक बनी ने पोतानी सीट पर बेसी गयो। साहेब लीज शू छे। रवी नी शिखवानी आतूर्ता जोईने शिक्षक हस्या। लीज ए अनिवार्य पणे बे पक्षो वच्चे नो करार छे। भाड़े आपनार जे संपत्तीनी मालिकी धरावे छे अने पटेदार जे ते संपत्तीनों उप्योग करवा माटे चुकवणी करे छे। तमारा किस्सा मा जो तमे मकान खरीदवाने बदले भाड़ानी जग्या मा तमारी बुक स्टोर खोलवानू नक्की करो छो तो तमे पटेदार बन्शो अने मकान मालिक पटेदार हशे। रवीए माथू हलाव्यू ख्याल समझवा लाग्यू। तो जो मारे मारा पुस्तकों नी दुकान माटे जग्या भाड़े लेवी होए तो मारे लीज करार पर सही करवी पड़शे। बराबर शिक्षके पुष्टी करी। आ करार तमारा लीज नी शर्तों नी रुप्रेखा आपे छे। जे माँ समय गाड़ो भाड़ा नी चुकवणी अने मिलकत ने लगती तमारी पासे होई तेवी कोई पड जवाबदारियों नो समावेश थाई छे। इंद ऐस सत्तर हेठर तमे लीज ने ओप्रेटिंग लीज अथवा फाइनांस लीज तरीके वर्गिक्रुत करशों। रवी ये हाथ उँचो करीने तिरसकार करे। साहेब बनने वच्चे शू तफावत छे। महान प्रश्न रवी शिक्ष के जवाब आपयों। ओप्रेटिंग लीज ए एवी लीज छे जे संपत्तीनी मालिकीना तमाम जोखमों अने पुरसकारोंने नोंद पात्र रिते स्थानांत रित करती नथी। उदाहरन तरीके जो तमे तमारी बुक स्टोर माटे मकान खरीदवाना कोई विकल्प वगर थोड़ा वर्शो माटे भाड़े आपो छो तो आने ओप्रेटिंग लीज गणवामा आवशे। आ किसा मां तमे तमारा आवक निवेदन मां लीज चुकवणी ने खर्च तरीके ओड़खशों। रवी समझवा लाग्यों हतों। अने फाइनांस लीज विशेशूं। सारू अवलोकन शिक्षके कहिऊं। बीजी तरफ फाइनांस लीज संपत्ती साथे संक्राइला तमाम जोखमों अने पुरसकारों ने पटेदार ने स्थानांतरित करे छे। जो तमे तमारा बुक स्टोर माटे लीज नी मुदतना अनते तेने खरीदवाना विकल्प साथे दिलिवरी वाहन भाड़े आपवा मांगता हो तो तेने फाइनांस लीज तरीके वर्गीकृत करवामा आवशे। आ द्रुश्य मां तमे तमारी बैलेंस शीट परनी संपत्ती अने जवाबदारी ने ओडखशो जे लीजड एसेट ना मुल्य अने लीज चुकवणी करवानी तमारी जवाबदारी ने प्रतिबिम्बित करशे। रवीनी आँखों समझ थी पहोरी थाई गई। तो फाइनांस लीज साथे हो लीजड एसेट ने मारी पोतानी होई ते मानूछू। चौकवणी शिक्षक चमक्या। तमे तेना उप्योगी जीवन पर संपत्ती नू अवमुल्यन पर करशो अने लीज नी जवाबदारी पर व्याज खर्चने ओडखशो। आ अभीगम तमारी नाणाकिय स्थिती नो वधू व्यापक द्रुष्टिकोण प्रदान करे छे। रवी बीजो प्रश्ण उठाव्यो जो मारी लीज नी शर्तों बदलाई जाय अथवा जो हू लीज वहला समाप्त करवानू नक्की करू तोशू। उत्तम कूछ परच रवी शिक्ष के जवाब आपयो। पुल्यांकन तमारी लीज जवाबदारी अथवा संपत्ती मां फेरफार मां परिण में छे। लीज मी वहली समाप्तीना परिणा में कोई पर दंडने खर्च तरीके ओडखवा मां पर परिण मीं शके छे। रवी ए माहितीनी प्रक्रिया करता माथु हलाविऊ। तेथी मारे मारा लीज करारो अने तेमनी शर्तों पर रहवानी जरूर छे। बराबर शिक्ष के खात्री आपी। असरकारक नाणाकिय व्यवस्थापन माटे लीज ने समझु महत्व पूर्ण छे। आ करारो तमारा नाणाकिय निवेद नो अने एकंदर व्यमसाय व्यूहरचना पर केवी असर करे छे ते ओडखु महत्व पूर्ण छे। चालू राकता पहला शिक्ष के एक प्षर माटे विराम लिधो, हवे जारे इंद ऐस सत्तर लीज माटे एकाउंटिंग माटेनू मालखु पूरु पाडे छे। त्यारे ए नोंधु जरूरी छे के तेने इंद ऐस 116 द्वारा बदलवामा आव्यू छे। जे लीज जवाबदारियों अने अधिकार ओफना संबंध माँ नवा ख्यालों रजू करे छे। संपत्तिनों उप्योग करू। इंद ऐस 116 हेठर लगभग तमाम लीज बैलेंस शीट पर रेकोर्ड करवामा आवे छे। रवी नी आतूरता वधु घेरी बनी। तो इंद इस 116 अमें लीज ने हेंडल करवानी रीतमा फेरफार करिये छे। खरेखर रवी शिक्षके उत्साथी जवाब आपयों। ते मात्र लीज नी चुकवणी ने बदले संपत्ती नो उपयोग करवाना अधिकार पर ध्यान केंद्रित करे छे। आ शिफ्ट तमारा बुक स्टोर जेवा व्यवसायोंने तेमनी नाणाकिय स्थिती नो वधू सचोट द्रुष्टिकों रजू करवामा मदद करे छे। जेम जेम पाठ समाप्त थयो, रविय इंड एस सत्तर अने तेना अनुगामी इंड एस 116 नी वधू सारी समझ साथे सशक्तिक्रण नी लागणी साथे वर्गखंड छोड़ी दिधू। तेने समझायू के लीजनू संचालन करवू ए मात्र करारों विशे न थी, ते व्युहात्मक रिते अस्क्यामतों अने जवाबदारियोंने संभाळवा विशे हतू जे तेना पुस्तकों नी दुकानना भावी ने नौंध पात्र रिते असर करी शके छे। भाड़ा पट्टों समझवा थी ते जानकार निर्णयों लेवा अने विश्वा साथे व्यवसायनी दुनियामा नेविगेट करवामा सक्षम बनशे। क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक तेजस्वी, खुश-खुशाल दिवसे, रवी वर्ग खंड माँ प्रवेश्यो, तेना प्रिय शिक्षकना बीजा आकर्षक पाठ माटे उत्साथी उब्राई रहो हतो, जेमनी पासे जतिल विभावनाओने मनमोहक कथाओमा फेर्ववानी कुशरता हती। आजे इन एस ओगणीस पर ध्यान केंद्रित करवामा आव्यू हतो, जे कर्मचारियोंना लाभोंने संबोधित करे छे। आ महत्वपुर्ण विशय वार्ताना स्वरूपमा केवी रिते प्रगट थशे ते जानवा माटे रवी उत्साहित हतो। शिक्ष के वर्गखंड माँ पग मुक्ताज विद्यार्थियोंनू हार्दिक स्मित साथे स्वागत करियू। शुप सवार, दरेक ने, आजे, अमें कर्मचारियोंना लाभोंनी दुनिया मां तपास करीशू अने समझीशू के तेओ कर्मचारियों अने व्यवसायों बनने पर केवी असर करे छे। चालो कल्पना करिये, रवी, तमें तमारा पुस्तकोंनी दुकानना गौर्वशारी मालिक छो, अने तमें तमारा कर्मचारियोंने केवी रिते पुरसकार अने टेको आपवो ते विशे विचारी रहा छो। आ वार्ता अमने इंद ऐस ओगनीस हेठड कर्मचारी लाभोंनी घोंगाट समझवामा मदद करशे। रवी उत्सुक बनीने पोतानी सीट पर बेसी गयो। साहेब कर्मचारी लाभो थी तमारो शू मतलब छे। रवीनी आतुरता जोईने शिक्षक हस्या। कर्मचारी लाभ एक कर्मचारियोंने तेमना पगार उप्रांत आपवामा आवता विवित प्रकारना वलतर छे। तेओं पेंशन आरोग्य वीमो पेड रजा अने बोनस जेवा घणा स्वरूपो लई शके छे। इन्द ऐस ओगणीस हेठळ आ लाभोने अनेक श्रेनियों मा वर्गीक्रूत करवामा आव्या छे। रवीये माथु हलावियों तिरसकार कर्यों। आ श्रेनियों शूचे सर। महान प्रश्न रवी शिक्षके जवाब आपयो। ऐस ओगणीस हेठळ कर्मचारी लाभोनी मुख्यत्वे त्रण श्रेनियों छे। प्रथम श्रेनी टूका गाळाना कर्मचारी लाभो छे। आ एवा लाभो छे जे रिपोर्टिंग अवधीना अंत पची बार महिनानी अंदर पतावट थवानी अपेक्षा छे। उदाहरन तरीके जो तमे तमारा कर्मचारी ओने वार्षिक रजा अथवा बोनस प्रदान करो छो जेनों तेओ उप्योग करी शके छे अथवा वर्ष मां मेलवी शके छे। तो ते आ श्रेणी मां आवशे। तमे आ लागो संबंदित खर्चने ओडख्षो कारण के ते कर्मचारी ओ द्वारा कमाई छे। रविये आनों विचार कर्यों तो जो हुँ मारा कर्मचारियोंने वर्ष ना अंते वेचार ना आधारे बोनस आपू तो मारे तरतज तेनों हिसाब आप हो पडशे। बराबर शिक्ष के खात्री आपी। हवे बीजी श्रेणी पोस्ट एम्ट्लॉयमेंट बेनिफिट्स छे। जे माँ पेंशन अने रिटायर्मेंट प्लान नों समावेश थाई छे। जारे तमे तमारा कर्मचारियों माटे पेंशन प्लान ओफर करवानू नक्की करो छो। त्यारे तमारे तेमना कार्यकारी जीवन पर आ लाब साथे संक्रायल खर्चने ओडखो आवश्यक छे। आ सुनिश्चित करे छे के जारे तेओ निवरुत थाई छे त्यारे तेमनी प्रत्येनी तमारी भावी जवाबदारियोंने पहुँची वडवा माटे तमे पूर्ता भंडोलने अलग राखी रहा छो। रवी ए सवाल साथे हाथ उचो करेओ। साहेब हुँ आ खर्चनी गणतरी केवी रिते करी शकू। उत्तम प्रश्ण रवी शिक्षके जवाब आपयो। रोजगार पछीन आ लाभो माटे नो खर्च नक्की करवा माटे तमारे एक्चूरियल वेल्यूएशन ने ध्यानमा लेवानी जरूर छे। आ तमने भविशनी आ जवाबदारियोंने आवरी लेवा माटे केटली रकम अलग राखवानी जरूर छे तेनों अंदाज काडवामा मदद करे छे। रविये आ माहिती पर प्रक्रिया करीने विचार पूर्वक माथु हलावियू। अने त्रीजी श्रेणी कई छे। आ लाभो बार महिनानी अंदर पतावत मी अपेक्षा नथी परंतु ते रोजगार पचीना लाभो पण नथी। लामबी सेवा रजा अथवा विलंबित वर्तर नों उदाहरन छे। आ लाभो माटे कमे खर्चने ओडखशो कारण के कर्मचारियों वर्षो थी तेमनी सेवाओ आपे छे। रवी हसी पड़ियो प्रबुद्ध अनुभव थयो। तेथी मारे विवित प्रकारना लाभो क्यारे स्थाई थाई छे अने तेओ मारा नाना पर केवी असर करे छे तेना आधारे हिसाब करवानी जरूर छे। चौककस रवी शिक्षके गर्व साथे कहिऊं। ऐस ओगणीस हेठळ आ कर्मचारी लाभो माटे सचोट पड़े हिसाब आपवो महत्व पूर्ण छे। आ तमने मात्र नाणाकिय रिपोर्टिंग माज मदद करतु नथी परंतु तमारा कर्मचारियो साथे ना तमारा संबंधों ने पड़ मजबूत बनावे छे। स्पर्धात्मक लाभो प्रदान करीने तमे तमारा कुस्तकों नी दुकान माटे प्रती भाशारी स्टाफ ने आकर्शी अने जालवी शको छो। रविये बीजो प्रश्न कर्यों। जो हुँ आ लाभोनो योग्य रिते हिसाब न आपू तोशू थशे। शिक्षक नी अभिव्यक्ती गंभीर ठाई गई। जो तमे कर्मचारी लाभोने ओड़कवामा अथवा अच्चोक्कस रिते गणत्री करवामा निश्वर थाओ। विश्य ना नानाकिय स्वास्थ्य विशे हिद्धारकोंने गेरमार्गे दोरी शके छे अने कानूनी परिणामों तरफ दोरी शके छे। तेथी कर्मचारी लाभो माटेना हिसाब माँ पारदर्शिता अने चोकसाई आवश्यक छे। विश्य नू महत्व समझी ने रविये माथू हलाविऊ। तो इन ऐस ओगणीस मने ए समझवामा मदद करे छे के कर्मचारी लाभो नू असरकारक रिते संचालन केवी रिते करवू अने ए सुनिश्चित करवू के हूं एम्प्लोयर तरीके मारी जवाबदारियों पूर्ण करू खरू। बराबर शिक्षक चमक्या एक सारी रिते कहवामा आवेली वार्तानी जेम दरेक विगत महत्व पूर्ण छे। कर्मचारियोंना लाभोने समझीने तमे तमारा कर्मचारियोंनी प्रती बद्धता अने वफादारी द्वारा तमारी बुक स्टोर नों विकास थाई तेनी खात्री करीने तमे कामनों हकारात्मक वातावरण बनावी शको छो। रवी ए दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकलयों त्यारे तेने इंद इस ओगनीस नी उंडी समझन साथे सशक्तिकरण अनुगविऊं। तेने समझायू के कर्मचारियों ना लाभोनों संचालन करवू ए मात्र जवाबदारियों पूरी करवा माटे नथी, ते तेनी टीम माटे सहायक अने लाभदाई वातावरण बनाववा विशे हतू, जे तेनी बुक स्टोर नी लांबा गाडानी सफलतानी खात्री करे क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। अनुदान माटेना हिसाब अने सरकारी सहायनी जाहिरात पर ध्यान केंद्रित करे छे। अने सहायनी रस्प्रत दुनियानी शोध खोड करीशू। चालो कल्पना करिये के तमे रवी एक नानकडा पुस्तकनी दुकान ना मालिक छो अने ताजेतरमा तमारा व्यवसायने टेको आपवा माटे सरकारी ग्रांट माटे अरजी करी छे। आ वार्ता अमने समझवामा मदद करशे के आवी अनुदाननों हिसाब अने जाहेर केवी रिते करवो। रवी शिखवा माटे तैयार थाईने पोतानी सीट पर बेसी गयो। सरकारी ग्रांट एट लेशू, सर, शिक्षक रवी नी जिगनासाने समझी ने हस्या। सरकारी ग्रांट ए सरकार द्वारा चोकस प्रवृत्तियों अथवा पहलने समर्थन आपवा माटे आपवामा आवती नाणाकिय सहाय छे। जेम के व्यवसाय शरू करवा अथवा विस्तरण करवा, इंफ्रास्ट्रक्चर मा सुधारो करवा अथवा संशोधन हाथ धरवा। आ अनुदान विविद स्वरुकों मा आवी शके छे। जेम के रोकड चुकोणी कर लागो अथवा अनुकुल शर्तों पर लोन। रवी ए माथू हलाव्यों, तिरसकार करेऊ। तो, जो हुँ मारा बुक स्टोर ने नवी इंवेंटरी खरीदवा अथवा स्टोर ना लेयाउट ने सुधारवामा मदद करवा माटे ग्रांट माटे अरजी करू, तो हुँ तेनों हिसाब केवी रिते करिश। महान प्रश्न, रवी, शिक्षके जवाब आपयो, ऐस वीस हेठर सरकारी अनुदान माटे एकाउंटिंग ट्रीटमेंट तमे ग्रांट नों उप्योग केवी रिते करवा मांगो छो, तेना पर आधार राखे छे। त्या मुख्यत्वे बे अभिगमो छे, आवकनों अभिगम अने विलंबित आवकनों अभिगम। चालो आने अमारी वार्तामा अन्वेशन करिये। रवी अंदर शिक्ष्यो, वधू सांभडवा आतूर। आवकनों अभिगम शू छे। शिक्ष के आगर कहिऊ, कल्पना करो के तमने तमारा कुस्तकोनी दुकान माटे नवी इन्वेंटरी खरीदवा माटे एक लाख रुपिया नी रोकड ग्रांट मरे छे। आवकना अभिगम हेठर तमे आ अनुदानने प्राप्त थायला समयगाडामा आवक तरीके उडखशो। आनो अर्थ हे छे के जारे तमे ग्रांट मेलवो छो, त्यारे तमे सरकारी सहायथी मेलवे लाब ने प्रती बिम्बित करीने, तमारी आवकना निवेदनमा तमारी आवकना भाग रुपे तेनी जान करशो। रविये एक प्षण विचारियूं, तो हुँ आ अनुदान ते वर्षनी मारी कमाणी ना भाग रुपे बताविश, बराबर शिक्षके पुष्टी करी, हवे विलम्मित आवकना अभिगम नी चर्चा करिये, तेना बदले धारो के तमने तमारी बुक स्टोर मा नवो विभ बनाववा माटे ग्रांट मरे छे, आ अभिगम हेठर तमे ग्रांटने तातकालिक आवक तरीके ओडखशो नहीं, तेना बदले तमे तेने जवाबदारी तरीके रेकोर्ड करशो अने तेने तमे अनुदान साथे हस्तगत करेल संपत्तीना उप्योगी जीवन पर नी आवक तरीके ओडखशो, आ रिते ग्रांटनी आवक संपत्तीनों उप्योग करवा माटे थैला खर्च साथे मेल खाय छे। आ पद्धती खात्री करे छे के तमारा नाणाकिय निवेदनों ग्रांटना चालू लाभोने चौकस रिते प्रतिबिम्बित करे छे। रवी ये बीजो प्रश्न करयों। सरकारी सहायनी जाहिरात विशेशू, सर। सरस पूछ परच रवी शिक्ष के जवाब आपयो। 20-20 हेठर तमारे सरकारी अनुदाननी प्रकृती अने हद विशेनी माहिती पड जाहेर करवी जरूरी छे। आमा तमे तेमना माटे केवी रिते एकाउंटिंग करियों, अनुदान साथे जोडायल कोईपन शर्तों अने तमारी नाणाकिय स्थिती परनी असरनों समावेश थाय छे। खितधार कोने तमारा व्यवसायना नाणाकिय स्वास्थ्यनू स्पष्ट चित्र प्रदान करवा माटे पारदर्शिता आवश्यक छे। रवी ने आ विश्यनू महत्व देखावा लाग्यू हतु। तो मारा ग्राहको रोकाणकारो अने मारा पुस्तकोनी दुकानमा रस धरावता कोईपण माटे स्पष्टता सुनिश्चित करवा माटे मने प्राप्त थती कोईपण अनुदान विशे विगतवार महिती प्रदान करवानी जरूर छे। बराबर शिक्ष के खात्री आपी। आ पारदर्शिता विश्वास बनावे छे अने खात्री करे छे के तमारा नाणाकिय निवेद नो विश्वस्निय अने माहिती प्रद छे। रवी ए सरकारी अनुदान ना महत्व विशे चिंतन करिय। तो तेओं मारी बुकस्टोर माटे मुल्यवान संसाधन बनी शके छे। जे मने मारी सेवाओ वधार्वा अने सुधार्वामा मदद करी शके छे। चोककस रवी शिक्षके गर्व साथे कहिऊ। जारे समझदारी पूर्वक उप्योग करवामा आवे छे। त्यारे सरकारी अनुदान तमारा व्यवसाई माटे आवश्यक समर्थन प्रदान करी शके छे। जोके सचोट नाडाकिय रेकोर्ड जाडववा अने नियमोंनू पालन करवा माटे तेमना माटे योग्यरिते एकाउंट बनाववू महत्वपूर्ण छे। जेम जेम पाठ पूरो थयो रविये वर्गखंड मां इंड एस वीस विशे प्रबुद्ध अनुभव करेो। तेने समझायू के सरकारी अनुदाननों हिसाब अने सरकारी सहाय केवी रिते जाहेर करवी ते समझु मात्र संख्याओ विशे न थी, ते व्युहात्मक रिते संसाधनोंनों उप्योग करवा विशे हतो जे पारदर्शिता अने अनुपालनने सुनिश्चित करती वखते ते अफरताने समर्थन आपशे। अफरताने समर्थन आपशे। अफरताने समर्थन आपशे। शिक्षक रवी तेनी बैठक पर स्थिर थयो। साहेब, विदेशी विनिमय दरो थी तमारो मतलब शू छे। शिक्षक रवीनी जिग्नासाने समझीने हस्या। विदेशी विनिमय दरो अन्य चलनना संबंध मां एक चलनना मुल्यनों संदर्ब आपे छे। दाखला तरीके, जो तमे युनाइटेड स्टेट्स माथी पुस्तको आयात करो छो, तो तमारे तमारी खरीदी करवा माटे भारतिय रुपियाने युएस डॉलर मां रुपांत्रित करवानी जरूर पडशे। विनी मैं दर नक्की करे छे के तमारे एक डॉलर माटे केटला रुपिया चुकववा पडशे। महान प्रश्न रवी शिक्षके जवाब आपयो। चालो कल्पना करिये के तमे एक हजार युएस डॉलर नी किम्मत नी लोकप्रिय नवलक्थाओनों समु आयात करवानू नक्की करो छो। जारे तमे खरीदी करो छो। त्यारे विनीमय दर सित्तेर रुपिया थी एक डॉलर छे। एटले के तमारे व्यवहार पूर्ण करवा माटे पंचोतेर हजार रुपिया नी जरूर पडशे। रविये द्रुष्यनू चित्रण करियू। हूं समझू छू। परंतु जो हूं मारो ओडर आपया पची विनीमय दर बदलाय तोशू। बराबर शिक्ष के चालू राख्यू। हवे चालू कहिए के तमारू शिप्मेंट आवे त्या सुधी माँ विनीमय दर एंसी रुपिया थी एक डॉलर माँ बदलाय गयो छे। तमारे हवे एज नवलक्थाओना सेट माटे चुकवा माटे एंसी हजार रुपिया नी जरूर पडशे। आ वधारानों अर्थ ए छे के आ पुस्तकों खरीदवानों तमारों खर्च वधी गयो छे। जे तमारा नफाना मार्जिन ने असर करे छे। रवी ए आनों विचार करे। तो वधखट थता विनीमय दरों मारा खर्च मां अंधारी रिते वधारों करी शके छे। चोकस शिक्ष के खात्री आपी। 21 हेठर व्यवसायों ए तेमना नाणा किय निवेदनों मा आविदेशी चलण व्यवहारों माटे जवाबदार होवा जोईए। जारे तमे तमारा व्यवहारों रेकोर्ड करो छो, त्यारे तमे शरुवात मा तेमने व्यवहारनी तारीखे विनीमय दरे उलक्षो। जो के दरेक रिपोर्टिंग अवधीना अंते तमारे वर्तमान विनिमय दरोंनों उप्योग करीने आ विदेशी चलण नाणा किया वस्तुओं जेम के रोकड प्राप्ती पात्र अने चुकवणी पात्रोंनों कुनह मुल्याकन करवानी जरूर छे. रवी ए सवाल साथे हात उचो करियो. जो विनिमय दर मारी तर्फेण मां बदलाय तोशू थशे. उत्तम कुछ परच रवी शिक्ष के जवाब आपयो. जो विनिमय दर सुधरे छे अने वधू अनुकूर बने छे, तो ते तमारा खर्च मां घटाडों करी शके छे. दाखला तरीके, जो विनिमय दर सित्तेर रुपिया थी एक डॉलर सुधी घटी जाए, तो तमारे समान नवलक्थाओ खरीदवा माटे मात्र सित्तेर हजार रुपिया नी जरूर पढशे. आ किसामा, तमें विदेशी विनिमय लाब ने ओरखी शको छो, जे तमारा नाणाकिय परिणामों पर हकारात्मक असर करशे. रविये माथू धुनाव्यू, विनिमय दरोनी देखरेक राखवानू महत्व जोवानू शरू करियू. तो, जारे हूं खरीदी करू त्यारेज नहीं परन्तू ते पची नियमित पणे पड़ आ दरो विशे मारे जानकार रहवानी जरूर छे. बराबर शिक्षके गर्व साथे कहिऊं. आ जागरूती तमने तमारा विदेशी चलन ना जोखमों ने वधू असरकारक रिते संचालित करवानी मंजूरी आपे छे. बधूमा, जारे तमे तमारा नाणाकिय निवेद नो तैयार करो छो, त्यारे तमारे कोईपण विदेशी विनिमे लाब अथवा नुकसान जाहेर करवो आवश्यक छे. जे चलन नी वधघट तमारा व्यवसाय ने केवी रिते असर करे छे, तेनू स्पष्ट चित्र प्रदान करे छे. रवी विश्यती मंत्र मुग्द थाई गयू. तो, जो मारी पासे बहुविद चलन मा व्यवारों होई, तो मारे ते बधाने ट्रेक करवानी जरूर छे. दरेक विदेशी चलन व्यवारनों अल्ग थी हिसाब होवो जरूरी छे. अने तमारे विनिमय दरनी वधघटना आधारे तमारा नफा अथवा नुकसानना निवेदनों मा कोई पण गोठवणोंने ओडखवी आवशक छे. जेम जेम पाठ चालू रहो ते शिक्ष के विदेशी विनिमय दरोमा थता फेरफारोंनी असरोंने समझवाना महत्व पर भार मुक्यो. आ जोखमोनू असरकारक रिते संचालन करीने तमे तमारी बुकस्टोर नी नफाकारकतानू रक्षण करी शको छो अने खात्री करी शको छो के तमे चलननी वधघट थी उदभवता कोई पण संभवित पढ़कारों माटे तैयार छो. जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेम रविये इंड एस 21 विशेना नवा ग्ण्यान साथे सशक्त अनुभवता रूम छोडी दिधू. तेने समझायू के विदेशी विनिमय दरो मा थता फेरफारों नी असरों ने समझवू ए मात्र एकाउंटिंग विशेज न थी, ते जानकार निर्णयों लेवा विशे हतू चे तेना पुस्तकों नी दुकानना नाना की अस्वास्थे ने सुरक्षित करी शके. आ ज्ञान साथे रविये आंतरराष्ट्रिय वेपारनी जतिलताओने नेविगेट करवा माटे सज अनुभवियों, जेथी तेनो व्यवसाय सतत बदलाता वैश्विक लेंड्सकेप माँ खीले तेनी खात्री करे. क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो. एक ठंडी अने गरम बपोरे रवी उत्सुकता पूर्वक वर्गखंड मा दाखल थयो, तेना मनपसंद शिक्षक पासे थी वदू एक ज्णानप्रद पाठनी अपेक्षा राखतो हतो, जे सौथी शुष्क विश्योंने पण रस्प्रद वार्ताओ मा परिवर्तित करवा म जानीता हता, आजे विशय हतो इंद 23 जे उधार खर्च साथे संबंधित छे, रवी ए जोवा माटे उत्सुक हता के तेमना शिक्षक तेमना हस्ताक्षरित वर्ण नो माथी आख्याल केवी रिते उकेल शे, शिक्षके प्रवेश्ताज हुंफाडू स्मित कर्यू अने अधिवादन करिऊं। शूप बपोर दरेक ने आजे आपने उधार खर्चनी दुनियामा डूब की मारवा जई रहा छिये। संक्ड़ायला खर्चनों हिसाब केवी रिते करवो। रवी हम्मेशनी जेव कुतुहल साथे स्थाई थयो। सर, शिक्षके पोतानों खुलासों शरू करताज तेनों चहरों चमकी गयो। उधार खर्च ए तमारा पुस्तकनी दुकानना विस्तरन जेवी संपत्तीने फाइन संस करवा माटे लोन लेती वखते तमने लागता व्याज अने अन्य खर्चनों संदर्ब आपे छे। आ खर्चमा लोन पर्णू व्याज धिराण करताओने चुकवामा आवती कोई पड़फी अने जो तमे विदेशी चलन मा लोन लिधी होए तो केटलिकवार उधार पर्णा विनीमै दर्मा तफावतनों समावेश थाई शके छे। रविये माथू हलाव्यों तिरस्कार करेओ तो जो हूँ मारा पुस्तकोंनी दुकानने विस्त्रूत करवा माटे लोन लओ तो ते लोन पर हूँ जे व्याज चुकवीश ते उधार खर्च हशे। बराबर रवीत शिक्षके स्मित साथे जवाब आपेऊ। परंतु तेमा वधू छे। इन एस 23 हेठळ मुख्य प्रश्न एचे केशु उधार खर्चो तरतज खर्चवा जो येके कैपिटलाईज रेट लेके तमे जे संपत्ती बनावी रहाचो तेना खर्चमा उमेरवामा आवशे। आ तमे धिराण करी रहाचो ते संपत्ती ना प्रकार पर आधार राखे छे। रवी आगळ जुक्यों समझवा आतूर। उधार खर्चनों मुडिकरण करवानों तमारों अर्थ शू छे। महान प्रश्नक शिक्षके कहिऊं। धारो के तमे तमारा पुस्तकोनी दुकान मा ते नवो वांचन विभाग बनाववा माटे 10 लाख रुपियानी लोन लिदी हती। बांधकाम मा थोड़ो समय लागशे कदा 6 महीना। आ समय गाड़ा दर्मियान तमे लोन पर व्याज चुकवो छो। ते व्याजने तरतज खर्च तरीके ओड़खवाने बदले, तमे तेने कैपिटलाईज करी शको छो। एटले के तमे नवा विभाग नी कुल किम्मत मा व्याज खर्च उमेरो छो। रविये हाथ उचो कर्यो। तो बांधकाम ना समय गाड़ा दर्मियान हुझे व्याज चुकवो छो। ते संपत्ती नी किम्मत नो भाग बने छे। बराबर शिक्ष के खात्री आपी। इन एस 23 हेठर जो तमे तमारी बुकस्टोर ना नवा विभाग नी जेव एक लाइकात धरावती संपत्ती ना बांधकाम माटे नाणा उची ना लो छो। तो बांधकाम ना समय गाळा दर्मियान तमे जे व्याज खर्चो छो ते संपत्ती नी किम्मत मा उमेरवामा आवे छे। आनो अर्थ हे छे के तमे उधार खर्च ने संपत्ती ना मुल्य ना भाग रूपे ओरखो छो। तातकालिक खर्च तरीके नहीं। रवी ए एक प्षण विचारियूं। लायकातनी संपत्ती शूचे सर। फरी सारो प्रश्ण रवी शिक्ष के जवाब आपयो। कौलिफाइंग एसेट एवी छे के जे तेना इच्छित उप्योग माटे तैयार खवामा नोंधपात्र समय ले छे। तमारा किस्सा मा नवो वांचन विभाग कौलिफाइंग एसेट हशे कारण के तेने बनाववामा महीनाओ लागे छे। बीजी बाजू जो तमे वधू पुस्तको अथवा नाना साधनों खरीदवा माटे लोन लिधी होए तो ते लाइकात धरावती असक्याम तो नहीं होए कारण के तेनों तातकालिक उप्योग करी शकाय छे। ते किसामा उधार खर्च तरतज खर्चवामा आवशे। रविये माथू हलाव्यू ख्याल समझवा लाग्यो। तेथी जो हूँ कईक एवू बांधकाम करी रहो छू जेमा समय लागे छे तो हूँ उधार खर्चने मुडी बनावू छू। परंतु जोते तरतज उप्योग माटे तैयार कईक माटे छे तो हूँ उधार खर्चनों खर्च करू छू। चोककस शिक्ष के गर्व साथे कहिू। हवे एक वधू महत्वनों मुद्दों छे। एकवार बांधकाम पूर्ण थाई जाए, पची तमे उधार खर्चनों मुडी करण करवानू बंद करू। त्यार थी लोन परनी कोईपण वधू व्याजनी चुकवणीने तमारा नफा अने नुकसान निवेदनमा खर्च तरीके गणवामा आवशे। रवी ये बीजो प्रश्ण कर्यों। बांधकाम मा विलंब थाई तो शू थाई। शू हूँ हजू पण उधार खर्चनों मुडी करण करू छू। रवी ना विगतवार ध्यान पर शिक्षके स्मीत कर्यों। उत्तम प्रश्ण जो तमारा नियंत्रणनी बहारना कारणोसर बांधकाम मा विलंब थाई छे। जेम के खराब हवामान अथवा नियमनकारी मंजूरियों। तो तमे उधार खर्चनों मुडी करण करवानू चालू राखो छो। जो के जो विलंब तमारा नियंत्रण मा होए जेम के नबरा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट तो तमे ते समय गाळा दर्मियान मुडी करवानू बंद करो। आटला सिधा देखाता विशय पर आटला बधा स्तरो केवी रिते होई शके ए जोईने रवी मंत्रमुग ठाई गयो। तेथी इन्द एस त्रेवीस मने ए समझवामा मदद करे छे के हूशू धिराण करी रहो छू अने संपत्ती क्यारे उप्योग माटे तैयार छे तेना समय ना आधारे उधार लेवाना खर्चनों हिसाब केवी रिते करवो। बराबर रवी शिक्षके हस्ता हस्ता कहिऊं। जारे योग्य होई त्यारे उधार खर्चनों मुडी करण करीने तमे खात्री करो छो के तमारा नाणाकिय निवेदनों तमारी संपत्तीनी साची किम्मत ने चोक्कस रिते प्रतिबिम्बित करे छे। आ महत्वपूल्ण छे कारण के ते तमारा नाणाकिय एवालो वाच्ता कोईपण ने स्पष्ट चित्र आपे छे। पछी भले ते रोकाण कारो लेंदारो अथवा अन्य हिसेदारो होई। जेम जेम पाठ पूरो थयो तेम रविये इंड इस 23 नी उन्दी समझ साथे सशक्तिकरण नी लागनी साथे वर्गखंड छोड़ी दिधू। तेने समझायू के उधार खर्च माटेनों हिसाब मात्र व्याजनी चुकोणीनों संचालन करवा माटेज नथी, ते सुनिष्चित करवा विशे हतू के तेमना नाणाकिय निवेदनों तेमना पुस्तकों नी दुकाननी वृद्धीनी संपूर्ण वार्ता कहे छे। आ ज्ञान साथे रवी ने जाणकार निरणयों लेवा माटे तैयार लाग्यू जे तेना व्यवसाय ने आर्थिक रिते सारी रिते विस्तरण करवा मां मदद करशे। क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक तेजस्वी अने खुश-खुशाल सवारे रवी वर्गखंड मां दाखल थयो, तेना प्रिय शिक्षक पासे थी दिवसना पाठने ग्रहन करवा आतूर, जटिल विश्योंने मनमोहक वार्ताव मां परिवर्तित करवा माटे प्रख्याद। आजनो विशय इंद S24 हतो, जे संबंधित पक्षना खुलासाओ पर ध्यान केंद्रित करे छे। रवी ए जोवा माटे उत्सुक हतो के तेना शिक्षक वार्ता कहवा द्वारा आख्याल ने केवी रिते समझावशे। शिक्षक रूम मां प्रवेश्टानी साथे ज विध्यार्थियोंनू हार्दिक स्मित साथे स्वागत करियूं। शुप सवार, दरेक ने। आजे, अमें संबंधित पक्ष व्यभारोंनी दुनिया अने नानाकिय रिपोर्टिंग मां पारदर्शिताना महत्व विशे जानवा जई रहा छिए। चालो कल्पना करिये, रवी, तमें एक लोकप्रिय पुस्तकोंनी दुकानना मालिक छो अने तमें कुटुंग ना सभ्य साथे वेपार करवानू विचारी रहा छो। आ वार्ता अमने संबंधित पक्ष नी जाहेरातोंनू महत्व समझवामा मदद कर शे। रवी पोतानी सीट पर बैसी गयो तिरसकार थी। संबंधित पक्ष ना व्यवहारो थी तमारो शू मतलब छे। सर। शिक्ष के शरू करियू, संबंधित पक्ष व्यवहारों त्यारे थाय छे ज्यारे बे पक्षों तेमना व्यवसाईक व्यवहार ने प्रभावित करी शके ते रिते जोडायला होए. आ कोटुम्बिक संबंधों मालिकी नी रुचियों अथ्वा नियंत्रण द्वारा होई शक दे छे. दाखला तरीके, जो तमे तमारा काकानी मालिकी नी प्रकाशन कंपनी माथी पुस्तकों खरीदवानू नक्की करो छो, तो ते व्यवहार ने संबंधित पक्ष व्यवहार गणवामा आवशे. रविये माथू हलाव्यू, समझवा लाग्यू. तो ते एवा व्यवह विशे छे के जे माखा संबंध धरावता पक्षो सामेल होए. बराबर शिक्ष के पुष्टी करी. ऐस चोवीस हेठर पारदर्शिता सुनिश्चित करवा व्यवसायोए आ संबंधित पक्ष व्यवहारो जाहेर करवा आवश्यक छे. आ महत्व पूर्ण छे कारण के पक्षो असंबंधित पक्षो जेवीज शर्तों पर कार्य करी शकता न थी. डाखला तरीके तमें तमारा काका पासे थी कोई अलग प्रकाशक पासे थी वधू सारो सोदों मेलवी शको छो जे तमारा नाणाकिय निवेदनों नी न्याइताने असर करी शके छे. रविये एक प्षण विचारियूं. जो मारी पासे संबंधित पक्ष व्यभारो होई तो मारे कया प्रकारनी जाहिरातों करवानी जरूर छे. शिक्ष के चालू राख्यू तमारे संबंधित पक्ष साथे ना संबंधनी प्रकृती जे व्यभारो थया छे अने तेमा सामेल रक्मो जाहिर करवानी जरूर छे. पूर्ती माहिती प्रदान करवी आवशक छे जेथी नानाकिय निवेदनों ना वप्राश करताओ समझी शके के आ व्यभारो तमारा व्यवसाई ने केवी रिते असर करी शके छे. वधू जानवा माटे उत्सुक रविये हाथ पूचो कर्यों. साहेब, तमे मने एक उदाहर आपी शको छो. चौककस, रवी, शिक्षके तेना उत्साथी खुश थाईने जवाब आपयो. चालो कहो के तमे तमारा काका नी प्रकाशन कंपनी ने 10,000 रुपिया ना पुस्तको वेच्या अने पछी तमारा पुस्तको नी दुकान मा प्रमोशनल सपोर्ट ना बदला मा 5,000 रुपिया मर्या. तमारा नाणाकिय निवेदनों मा तमे तमारा काका साथेना तमारा संबंधों नी प्रकृती जे व्यवहारो थया हता अने तेमनी नाणाकिय किम्मत जणावशो. आ रिते, तमारा नाणाकी यह वालो जोनार कोईपण जोशे के तमें संबंदित पक्ष साथे व्यवहारों कर्या हता अने आ व्यवहारों न्याई रिते करवामा आव्या हता के केम ते मुल्यांकन करी शक्षे, रवी आ खुला साओनू महत्व जोवा लाग्यों हतो। तेथी ते मात्र नंबरों नी जान करवा विशेज नथी, ते सुनिश्चित करवा विशेज छे के बधू पारदर्शक अने समझायू छे। बराबर रवी शिक्षके गर्व साथे कहिँ। पारदर्शिता ए रोकाण कारों लेंदारों अने ग्राह को सहित हित्धार को साथे विश्वास वधार्वानी चावी छे। जो तेओ संबंधित पक्षना व्यवारों थी वाकेफ होए, तो तेओ तमारा व्यवसाय विशे माहितगार निर्णयों लई शके छे। रविये संब्वित असरों पर विचार करयों। जो हुँ आ व्यवारों जाहेर न करू तो शूं। पची शूं थाए। शिक्षक नी अभिव्यक्ती गंभीर थाई गई। जो तमें संबंधित पक्षना व्यवारों जाहेर करवामा निश्वर थशो, तो ते गंभीर परिणामों तरफ दोरी शके छे। ते एवी छाप उभी करी शके छे के तमारा नाणाकिय निवेद नो भ्रामक छे, जे तमारी प्रतिष्ठाने नुकसान पहुचाडी शके छे, अने हिस्सेदारों साथेना विश्वास ने नुकसान पहुचाडी शके छे। नियमनकारी सत्तावाडाओ पड आ बाबत ने गंभीरता थी ले छे, अने जाहिरात नी आवशक्ताओनू पालन करवामा निश्वरता दंडमा परिण्मी शके छे। रविये आ ख्यालनों महत्व समझीने माथू हलाविय। तेथी संबंधित पक्षनी जाहिरातों मात्र एक अपचारिकता नथी, तेओ नाणाकिय एहवालनी अखंडित्ता माटे निर्नायक छे। चोक्कस शिक्षके खात्री आपी। तमाम संबंधित पक्ष व्यभारों योग्यरिते जाहिर करवामा आव्या छे, तेनी खात्री करीने, तमें तमारा व्यवसायनी प्रतिष्ठाने सुरक्षित करो छो अने तमारी नाणाकिय रिपोर्टिंग माँ जवाबदारीने प्रो थयो तेव, रविये इंड 24 विशे प्रबुद्धता अनुभवता वर्गखंड छोडी दिधू। ते समझी गयो के संबंधित पक्ष ना व्यभारों तेनी बुक्स्टोर ना नाणाकिय निवेदनों पर नौंधपात्र असर करी शके छे, अने विश्वास अने विश्वस नियता जालववा माटे पारदर्शिता महत्वपूर्ण छे। आ ज्ञान साथे रविये तेमना व्यवसाईने नैतिक रिते अने जवाबदारी पूर्वक संचालित करवा माटे सज अनुभव्यू, ते सुनिश्चित करियू के ते हम्मेशा तेना नानाकिय व्यभारों मा प्रामानिकताने प्रथम स्थान आपे छे। तेमनी क्षमता माटे जानीता हता। आजनों पाठ इंड ऐस सत्याविस पर केंद्रित छे, जे अलग नानाकिय निवेदनों साथे व्यवहार करे छे। शुप बपोर, दरेक ने। आजे, आपने अलग नानाकिय निवेदनों नी दुनियामा जोवा जई रहा छिए। चालो कल्पना करिये, रवी, तमे एक सफळ पुस्तकालेना मालिक छो अने समय जता, तमे पेटा कंपनी तरीके एक नानू प्रकाशन ग्रुह शरू करवानू नक्की करो छो। आ वार्ता अमने अलग नानाकिय निवेदनों पाचरना महत्वाने सिद्धान्तों ने समझवामा मदद करशे। दृश्य जोईने तिरस्कृत थाईने रवी पोतानी सीट पर बेसी गयो। तो, सर, अलग नानाकिय निवेदनों थी तमारोशू मतलब छे। शिक्ष के हसी ने शरुवात करी अलग नानाकिय निवेदनों एट एंटिटी द्वारा तैयार करायल नानाकिय एहवालो छे। जेम के तमारी बुक स्टोर, जे तेनी पेटा कंपनियों अथवा अन्य संस्थाओ थी स्वतंत्र रिते काम करे छे। अमारा किसामा तमारी पासे बुक स्टोर अने प्रकाशन ग्रुह होवा छता दरेक माटे नानाकिय निवेदनों अलग थी तैयार करवामा आवशे। आ कमने दरेक व्यवसाईनी कामगीरी अने नानाकिय स्थिती स्वतंत्र रिते जोवानी मंजूरी आपे छे। रविये माथू हलावी ने ख्यालने समझवानों प्रयास करे। तो जो हूँ मारा पुस्तकोंनी दुकान अने मारा प्रकाशन ग्रुह माटे अलगलग नानाकिय निवेदनों तैयार करू तो हूँ मुल्याकन करी शकू के दरेक व्यक्ती तेमनी नानाकिय बाबतोंने मिश्रित कर्या विना केवी रिते कार्य करी रहूँ छे। बराबर शिक्षके पुष्टी करी अलग नानाकिय निवेदनों तैयार करीने तमे दरेक एंटिटीनी नफाकार्कता संपत्ती अने जवाबदारियोंनु मुल्याकन करी शको छो। निरणै लेवा अने दरेक व्यवसायना नानाकिय स्वास्थ्यने समझवा माटे आखास करीने महत्व पूर्ण छे। दाखला तरीके जो तमारी बुकस्टोर सम्रुद्ध छे परंतु तमारू प्रकाशन ग्रुह संघर्ष करी रहिऊं छे तो तमे एकना नानाकिय परिणामोंने बिजाने असर करता वगर गोठवणोंनी जरुरियात ओर्खी शको छो। रवी ये वधूस पश्टता माटे उत्सुक बनीने हाथ उचो करेओ। मारा अलग नानाकिय निवेदनों मारे कई चोकस माहितीनों समावेश करवो जोईए, सर। महान प्रश्न रवी शिक्ष के जवाब आपेओ। अलग लग नानाकिय निवेदनों मा तमारे तमारी असकयामतों, जवाबदारियों, इक्विटी, आवक औने दरेक एंटिटी माटेना खर्चनों समावेश करवो जोईए। तमे पेटा कंपनियों मा तमारा रोकाणोंने किमते ओडखी शक्षो, अने पेटा कंपनी पासे थी मलेला कोईपन डिविडंड ने तमारा आवक निवेदन मा ओडखवामा आवशे। आ तमारा पुस्तकनी दुकान अने तमारा प्रकाशन ग्रुहनी नाणाकिय स्थितीनु अलगती स्पष्ट चित्र आपे छे। रविये एक प्षण माटे विचार्यू अने पुछियू, समग्रता विशेशू। पेटा कम्पनियों साथे ना व्यवसायो विशे वाद करती वखते हूँ वारनवार एकिकृत नाणाकिय निवेदनु विशे सामरू छू। शिख्ष के रविनी जिग्णा साथी खुश थाईने माथु हलावियू। तमें साचा छो, एकीकृत नाणाकिय निवेदनों पित्रू कम्पनी अने तेनी पेटा कम्पनियोंना नाणाकिय परिणामोंने एक व्यापक एहवालमा जोडे छे. जो के अलग नाणाकिय निवेदनों दरेक एंटिटीना व्यक्तिगत प्रदर्शन पर ध्यान केंद्रित करे छे. आ खास करीने एवा हिद्धार को माटे उप्योगी छे के जेओ तमारा व्यवसाईना दरेक भागना चौकस योगदानने समझवा मागे छे. रवी ए आभिगमनी असरो विशे विचारियूं. तो स्पष्टता अने पार्दर्शिता माटे अलग नाणाकिय निवेदनों आवश्यक छे. चौकस रवी शिक्षके खात्री आपी. तेओं हिद्धारकोंने दरेक एकमना प्रदर्शन विशे महत्वपूल माहिती प्रदान करे छे अने नाणाकिय रिपोर्टिंग स्पष्ट अने समझी शकाय तेवू छे. तेनी खात्री करवामा मदद करे छे. जानकार निर्णयों लेवा माटे आ निर्णायक छे. पची भले तमे रोकाणकारोंने आकर्श्वा लोन सुरक्षित करवा अथ्वा तमारी व्यवसाय व्यूरचनानू विशलेशन करवा मांगता हो. जेम जेम पाठ आगर वधतो गयो तेम शिक्ष के इंद ऐस सत्यावीस ने वर्गी रहवाना महत्व पर भार मुख्यो. अलग नाणाकिय निवेद नो तैयार करीने तमे जवाबदारी अने पारदर्शिताने प्रोचसाहन आपो छो तमारा हिस्सेदारोंने चोकस नाणाकिय महितीना आधारे महितगार निर्णेयो लेवानी मंजूरी आपीने. जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेम रविये इंद ऐस सत्यावीस विशे प्रबुद्ध लागनी छोडी दिधी. ते समझी गयो के तेना पुस्तकोनी दुकान अने प्रकाशन गुरुह माटे अलग नाणाकिय निवेद नो तैयार करवा थी ते दरेक व्यवसायना नाणाकिय स्वास्थ्यनू स्वतंत्र रिते मुल्यांकन करी शक्षे. आ ज्ञान साथे रवी ने तेना सहसोनू असरकारक रिते संचालन करवा माटे सशक्त अनुभवायों, तेनी खात्री करीने के ते तेना नाणाकिय एहवालमा पारदर्शिता अने स्पष्टता जार्वी राखीने बहुविद व्यवसायो चलाववानी जटिलताओने ने न सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो, एक वर्सादी बपोरे जेम वर्गखंडनी बारियों पर तीपू नाचतु हतु, रवी ए तेना प्रिय शिक्षकना बीजा आकर्शक पाठनी अपेक्षाथी भरेली परिचित जग्या माँ पग मुक्यो, जे एसोसेट्स अने संयुक्त साहसो मा रोकाणोंने संबोधित करे छे, रवी ए जोवा माटे उत्सुक हतो के तेना शिक्षक आ विशने वार्ता कहवा द्वारा केवी रिते उजागर कर्शे, शिक्षके प्रवेश कर्ताज तेमना विध्यार्थियोंनू हार्दिक स्मित साथ स्वागत करिऊं। उत्तम उदाहरन तरीके सेवा आपशे। आ विचार्थी रवीनी आँखो चमकी गई। तो सर, सहयोगियों अने संयुक्त साहसो द्वारा तमारों अर्थ शूँ छे। शिक्षके शरुआत करी एक सहयोगी एवी कंपनी छे जेमा अन्य कंपनीनों नौंध पात्र प्रभाव होई छे। जे सामान्य रिते 20-50 टका मतदान शक्तीनी माली की द्वारा रजू थाई छे। तेना थी विपरित संयुक्त साहस ए भागिदारी छे जिया बे अथवा वदू पक्षो चोक्कस प्रोजेक्ट हात धर्वा माटे भीगा थाई छे। ते प्रोजेक्ट पर नियंत्रण वहें चे छे। अमारा किसा मां तमारी बुक्स्टोर अने कोफी शोप संयुक्त साहस हशे। प्रतीनों उप्योग करीने तेना माटे एकाउंट करो छो। आनों अर्थ ए छे के तमें शरुआतमा खर्च पर रोकाणने ओडखो छो। पच्छी थी, तमें सहयोगी अथवा संयुक्त साहसना नफा अथवा नुक्सानना तमारा हिस्साने प्रती बिम्बित करवा माटे रोकाणनी वहन रकमने समायो जित करो छो। दाखला तरीके, जो कोफी कोर्नर नफो कमाय छे, तो तमें तमारा नाणाकिय निवेदनों मा तमारा रोकाणनों मुल्य वधार शो। रविये माथु हलावी ने ख्यालने समझवानों प्रयास करयो। तो, जो कोफी कोर्नर एक लाख रुपियानों नफो करे छे, अने हुँ तेनों पच्चास टका मालिक छु। तो हुँ मारा पुस्तकों मा वधाराना पच्चास हजार रुपिया ओडखिश, बराबर शिक्षके उत्साथी पुष्टी आपी। उल्टू, जो कोफी कोर्नर ने नुकसान थाई छे, तो तमे ते मुझब तमारा रोकाणनी वहन रकम घटाडशो। आ पद्धती तमारा नाणाकिय निवेदनों मा सहयोगी अथ्वा संयूक्त साहसना प्रदर्शनने प्रति बिम्बित करे छे, जे तमारा रोकाणना मुल्यनू वधू सचोट चित्र आपे छे। रविये वधू स्पष्टता माटे उत्सुक बनीने हाथ उचो करे। डिविडन्ड विशेशू। ते केवी रिते काम करशे। एक बीजो उत्तम प्रश्ण। शिक्षके जवाब आपे। जो कोफी कोर्नर डिविडन्ड नू वित्रण करे छे, तो तमे तमारा नाणाकिय निवेदनों माँ ते डिविडन्ड ने आवक तरीके उडखशो। जो के कमे प्राप्त थैला डिविडन्ड माटे तमारा रोकार नी वहन रक्मने समायोजित करशो नहीं, कारण के ते नफानू वित्रण छे जेनों हिसाब पहलाथीच करवामा आव्यों छे। मारा रोकार नी कामगिरी ने मारा नाणाकिय निवेदनों मा संपूर्ण रिते एकिक्रूत कर्याविना दर्शाववा सक्षम छू। मारा संयोगी अथ्वा संयुक्त साहस स्वतंत्र रिते कार्य करे छे, परन्तू ते हजूपन तमारा एकंदर नाणाकिय स्वास्थ्य माटे महत्व पूर्ण छे। जेम जेम पाठ आगर वधतो गयो तें, शिक्ष के सहयोगियों अने संयुक्त साहसो विशे संबंधित माहिती जाहेर करवाना महत्व पर प्रकाश पाड़ियो। तमारे सहयोगी अथ्वा संयुक्त साहस साथे ना तमारा संबंधिनी प्रकृती रोकाड़नी वहन रकम अने नफा अथ्वा नुकसान मा तमारा हिस्सा विशे विशे विगतो जाहेर करवी आवशक छे। आ पारदर्शिता हित्धार कोने तमारी नाणाकिय स्थिती पर आ रोकाणोंनी असर ने समझवामा मदद करे छे। रवी ने तेना पर स्पष्टतानों अनुभव थयो। तेथी 1928 मात्र मने आ रोकाणों माटे केवी रिते हिसाब आपवो ते अंगे मार्गदर्शन आपे छे परन्तु रिपोर्टिंग मा पारदर्शिताना महत्व परपण भार मुके छे। बराबर शिक्षके गर्व साथे कहिऊ। अइस 28 ना सिद्धान्तों ने अनुश्री ने तमे खात्री करो छो के तमारा नाणाकिय निवेदनों तमारा रोकाणों माटे योग्य द्रुष्टिकों रजू करे छे। जे हित्धार कोने जानकार निरणेयों लेवानी मंजूरी आपे छे। आ ज्ञान साथे रविये तेना नाणाकिय व्यभारों माँ पारदर्शिता अने चोकसाई जाडवी राखी ने नवी व्यवसाई तको शोध्वा माटे सज अनुभवियों। क्रूपा करी ने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक खडबढाट भरेली बपोरे, रवी तेना मनपसंद शिक्षक ना बीजा मनमोहक पाठ माटे उत्साहती भरपूर तेना वर्ग खंड माँ गयो, जे जटिल विश्योंने आकर्षक वार्ताओं माँ परिवर्तित करवा माटे जाणीता छे। आजनो विशय इंद S.39 हतो, जे हाइप्रिंट फ्लेश्नरी इकोनोमी माँ नाना किय एहवाल साथे संबंधित छे। रवी ए जोवा माटे उत्सुक हतो के तेना शिक्षक आ जटिल विशने संबंधित वार्तामा केवी रिते वणशे। शिक्षक ओडा माँ प्रवेश्या तेम ने तेजस्वी स्मित साथे तेमना विध्यार्थियोंनू स्वागत करिय। शुप बपोर दरेक ने आजे अमें अतिफुगावो अने ते नाडाकिय रिपोर्टिंग ने केवी रिते असर करे छे तेना रस्प्रद ख्यालनू अन्वेशन करीशू। चालो कल्पना करिये रवी तमें इन्फलाटिया नामना काल्पनिक देशमा रहो छो ज्या किम्तो जड़क्ती वधी रही छे अने चलण आश्चर्यजनक दरे मुल्य गुमावी रहीूं छे। आ द्रुष्य अमने इन्द 229 ना सिद्धान्तोंने समझवामा मदद करशे। रवी अंदर जुकी गयो, तिरसकार थयो। हाइपर इन्फलेशन नो अर्थ शू छे, सर। शिक्ष के शरुआत करी, हाइपर इन्फलेशन त्यारे थाय छे, ज्यारे फुगावानो दर चोकस थ्रेशोल्ड करता वधी जाय छे, जे घणीवार त्रण वर्ष मा लगभक सो टका के तेथी वधू मानवामा आवे छे। आवी स्थिती मा नाडा नी खरीद शक्ती जड़प थी घटी जाय छे, जे नाथी नाडा किय व्यवारों अने रिपोर्टिंग अत्यंत पड़कार्जनक बने छे। इन्फलेटियामा तमे कदाच नौन्धियू हशे के एक रोठली नी किम्मत दर थोड़ा अठवाणिये बम्नी थाई जाय छे। ए विचारे रवीनी आँखों पहुडी थाई गई। ते अस्तव्यस्त लागे छे। आ नाडा किय एहवाल ने केवी रिते असर करे छे। जारे अर्थतंत्र अती फुगावो अनुभवे छे। त्यारे परंपरागत नाडा किय एहवाल पद्धतियों अपूर्ती बनी जाय छे। इन एस ओगणत्रीस हेठर हाईपर इन्फलेशनरी अर्थतंत्रों मा कार्यरत संस्थाओए नाडाना बदलाता मुल्यने प्रती बिम्बित करवा माटे तेमना नाडाकिय निवेदनोंने समायोजित करवा आवश्यक छे। आ सुनिश्चित करे छे के नाडाकिय निवेदनों सुसंगत अने विश्वस्निय रहे छे। रवीनी आतुर्ता वधु घेरी बनी। साहेब आपने आ नाडाकिय निवेदनोंने केवी रिते गोठवी शकिये। शिक्ष के आगर कहिऊ, सवप्रथम तमारे सामान्य भाव सुचकांक अने वर्तमान फुगावाना दरने ओरखवानी जरूर छे। पची, नाडाकिय निवेदनों रिपोर्टिंग तारीखे चलरनी खरीद शक्तीना संदर्ग मां पुनस्थापित करवा जोईए। आमा किम्मत सुचकांक नों उप्योग करीने एतिहासिक खर्चने वर्तमान रक्म मां रुपांत्रित करवानों समावेश ठाय छे। रविये एक प्षण माटे आ विचारियूं। तो जो में गया वर्षे एक लाख रुपिया मां संपत्ती खरीदी हती अने त्यार्थी भाव सुचकांक मां नोंधपात्र वधारों थायों छे। तो मारे मारा नानाकिय निवेदनों मां ते संपत्ती ना मुल्यने समायोजित करवानी जरूर छे। बराबर शिक्षके पुष्टी करी। धारों के तमारी खरीदी पछी प्राइस इंडेक्स मां 50 टकानों वधारों थायों छे। तमे तमारा नानाकिय निवेदनों मां संपत्ती ना मुल्यने एक लाख पचास हजार रुपिया मां समायोजित करशो। आ गोठवण सुनिश्चित करे छे के तमारा नाणाकिय निवेद नो अती फुगावाना वातावर्णमा साची आर्थिक परिस्थितीने प्रती बिम्बित करे छे. आगण समझवा आतूर रविये हात पूचो करे ओ. आवक अने खर्च विशेशू. तेओ केवी रिते प्रभावित थाई छे. सरस प्रश्नक शिक्षके उत्साह पूर्वक जवाब आपयो. आवक अने खर्च ने पड़ समायोजित करवानी जरूर छे. उदाहरण तरीके जो तमे गया वर्षे पचास हजार रुपिया कमाया हता, तो ते रकम आजे तेनी खरीद शक्तीने प्रती बिम्बित करवा माटे एज़स्ट करवानी जरूर पडशे. आ गोठवन सुनिश्चित करे छे के नानाकिय निवेदनों ना वप्राश करताओ समय जता व्यवहारोंनी वास्तविक आर्थिक असर ने समझी शके छे. रवी ये आभीगमनी असरों विशे विचारियों. तो हाइप्रफ्लेशनरी अर्थतंत्रों माँ नानाकिय निवेदनों पुनस्थापित करीने, हुँ मारा व्यवसायनी कामगीरी अने नानाकिय स्थितीनू स्पष्ट चित्र प्रदान करी शकूं. बराबर रवी शिक्षके खात्री आपी. आ प्रथा रोकाणकारों अने लेंदारों जेवा हित्धारकोंने वर्तमान आर्थिक वास्तविक्ताओने प्रति बिंबित करे तेवी रिते नानाकिय माहिती रजू करीने माहितगार निर्णेयों लेवामा मदद करे छे. जेम जेम पाठ आगण वधतों गयो तें, शिक्ष के नाणा किया निवेदनों मा करेला गोठवनों विशे माहिती जाहेर करवाना महत्व पर प्रकाश पाड़ियो तमारे रिपोर्टिंग समय गाळा दर्मियान वप्रायल प्राइस इंडेक्स अने फुगावानी हद संबंधित जाहेरातों प्रदान करवी आवश्यक छे आ पारदर्शिता तमारा नाणाकिय एहवालना आधार ने समझवा माटे हिद्धार को माटे निर्णायक छे रवी ने तेना पर स्पष्टता अने जवाबदारीनी लागणी अनुभवाई तेथी इन्द एस ओगणत्रिस मात्र हाईप्रेन फ्लेशनरी अर्थव्यवस्थामा नाणाकिय बाबतों नी जान केवी रिते करवी ते मार्ग दर्शन आपे छे परन्तु नाणाकिय एहवाल माँ पारदर्शिता अने सुसंदत्तानी जरूरियात परपण भार मुके छे चौकर्स शिक्ष के गर्व साथे कहिऊ इन एस ओगणत्रीस ना सिद्धान्तों नू पालन करीने तमे सुनिश्चित करो छो के तमारा नाणाकिय निवेद नो पड़कार्जनक आर्थिक परिस्थितियों माँ पड तमारा व्यवसायना प्रदर्शन नू साचू प्रतिबिम प्रदान करे छे जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेव रविये अतिफुगावाती अर्थ व्यवस्थामा नाणाकिय एहवाल विशे प्रबुद अनुभवता वर्गखंड छोड़ी दिधू ते समझतों हतों के जारे आर्थिक लेंडस्केप अंधारी होई शके छे त्यारे योग्य सिध्धान्तों राखवा थी तेने जानकार नाणाकिय निर्णयों लेवामा मार्गदर्शन मरी शके छे आ नवा ग्न्यान साथे रवी आर्थिक वातावरणने ध्यानमा लिधाविना नाणाकिय एहवालनी जटिलताओने नेविगेट करवा माटे सज्ज लागियू क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तेजस्वी बपोरे जारे सूर्य प्रकाश वर्ग खंडनी बारियों माथी बहतो हतो रवी तेना मंतसंद शिक्षक ना बीजा आकर्षक पाठ माटे उत्सुकता साथे प्रवेश्यों, जे जटिल नानाकिय विशोने मनमोहक वार्ताओमा वनाट करवानी तेनी क्षमता माटे प्रख्यात छे आजनों पाठ इंद 32 विशे हतो, जे नानाकिय साधनोंनी रजुआत पर ध्यान केंद्रित करे छे रवी ए जोवा माटे उत्साहित हतो के तेना शिक्षक वार्ता कहवा द्वारा आ विशने केवी रिते उजागर करशे शिक्षक वर्गखंड माँ स्थाई थता, तेमने तेमना विद्यार्थियोंनू स्वागत स्मित साथे स्वागत करिऊं शुप बपोर, दरेक ने आजे, अमे नाणाकिय साधनोंनी रस्प्रत दुनियानू अन्वेशन करीशू अने अमे तेने अमारा नाणाकिय निवेदनों मा केवी रिते रजू करिये छिए चालो कल्पना करिये के तमे, रवी, तमारी बुक स्टोर नी मुडी वधार्वा माटे विविद नाणाकिय साधनों मा रोकाण करवानू नक्की करियू छे आ वार्ता इंदाइस 32 ना सिद्धान्तों ने समझाव शे रवी अंदर जुकी गयो, तिरसकार थयो नाणाकिय साधनों थी तमारो शू अर्थ छे, सर, शिक्षके शरू करियू नाणाकिय साधनों ए एवा करार छे जे एक एंटिती माटे नाणाकिय संपत्ती अने बीजा माटे नाणाकिय जवाबदारी अथवा इकविती साधन बनावे छे तमारा किसा मां जो तमे तमारी बुक स्टोर माटे नाणा एकत्र करवा अथवा कम्पनी ना शेर मां रोकाण करवा माटे बोंड जारी करवानू नक्की करो छो तो आ प्रवृत्तियों मां नाणा किया साधनों नो समावेश थाए छे रविये माथू हलाव्यों ख्याल समझवा लाग्यों तो बॉन अने शेर नाणा किया साधनों ना उदाहरनों छे चोकस शिक्ष के खात्री आपी इंड एस 32 हेठल आपडे नाणा किया साधनों ने तेमनी लाक्षनिकताओना आधारे नाणा किया असकयाम तो नाणा किया जवाबदारियों अथ्वा इक्विती साधनों तरीके वर्गिकरुत करवानी जरूर छे आ वर्गिकर्णने समझु तमारा नाणा किया निवेदनों मा तेमने चोकस रिते रजु करवा माटे महत्वपूर्ण छे स्पष्टता माटे आतुर रविये हाथ उचो कर्यू आ श्रेणियों वच्चे शू तफावत छे शिक्ष के समझाव्यू के नाणा किया संपत्ती एवी कोईपण संपत्ती छे जे रोकड छे अथवा तेने रोकड मा रुपांतरित करी शकाई छे जेम के प्राप्त करी शकाई तेवा एकाउंस अथवा स्टोक्स मा रोकान बीजी बाजु नाणाकिय जवाबदारियों एवी जवाबदारियों छे के जेना माटे तमारे रोकड अथवा अन्य नाणाकिय संपत्ती अन्य एकम ने पहुचाडवानी जरूर छे जैम के तमें जारी करे लोन अथवा बौंड, इक्विटी, साधनों कंपनी मां मालिकीनों प्रतिनिदित्व करे छे जैम केशे वरगीकरण ए नक्की करवामा मदद करे छे के तमारा नानाकिय निवेधनों मां आ साधनों नी जान केवीरिते करवामा आवे छे रवीए एक प्षण माटे आ विशे विचारियूँ तो जो हुँ मारा पुस्तकनी दुकान माटे नाणा एकत्र करवा माटे बोन्ड जारी करूँ तो ते मारा माटे नाणा किय जवाबदारी हशे बराबर शिक्ष के पुष्टी करी बॉंड धारको ने परत चुकववानी तमारी जवाबदारी छे तेना थी विप्रित जो तमें बीजी कंपनीना शेर मां रोकाण करो छो तो ते तमारा माटे नाणाकिय संपत्ति हशे कारण के ते ते रोकाण माथी भावी रोकड प्रवाह माटेना तमारा दावाने रजु करे छे। रवी ए फरी हात उचो करयो, तेना चहरा पर उच्सुकता देखाई। मारा नाडाकिय निवेदनों मा आ साधनों नी रजुआत विशेशू। हुँ तेमने केवी रिते बतावू। शिक्षक रवीना उच्साहती खुश थाईने हस्या। 222 हेठर तमारे नाडाकिय साधनों एवी रिते रजु करवा जोईए के जे जवाबदारियों अने इकविटी वच्चे स्पष्ट रिते तफावत करे। तमारे नाडाकिय साधनों नी प्रकृती अने हद जाहेर करवी जोईए जेमा तेमना जोखमों अने तेनू संचालन केवी रिते थाई छे। दाखला तरीके तमारा बोंडने जवाबदारियों तरीके रजु करती वखते तमे व्याज दरों चुकवडीनी शर्तों अने अन्य कोईपण संबंधित महितीनों पण उल्लेख करशों जे वप्राश करताओने तमारी बुक स्टोर नी नाणाकिय स्थिती समझवामा मदद करे छे रविये आ वात ध्याथी लिधी तो योग्य प्रेजंटेशन हिद्धार कोने मात्र नंबरोज नहीं पड मारा नाणाकिय साधनों नो संदर्प पड़ जोवानी मंजूरी आपे छे चोकस शिक्षके खात्री आपी नाणाकिय साधनों स्पष्ट रिते रजुकरीने तमे रोकाणकारो लेंदारो अने तमारा व्यवसाई भागीदारो जेवा हिस्सेदारोंने तमारी नाणाकिय परिस्थितीनी संपूर्ण समझणना आधारे जानकार निर्णेव लेवा सक् शिक्षके योग्य जाहिरातना महत्व पर प्रकाश पाड़ेव। तमारे नाणाकिय साधनोंना वर्गी करणमा कोई पर फेरफारो तेमना वाजबी मुल्य अने तेमनी साथे संक्रायला जोखमों विशेपड माहिती प्रदान करवी जोईए। आ पारदर्शिता विश्व बनावे छे अने खात्री करे छे के तमारा नाणाकिय निवेदनों सुसंगत अने समझी शकाय तेवा रहे। रवी ने तेना पर स्पष्टता अने जवाबदारीनी लागणी अनुभवाई। तेथी 1922 मात्र नाणाकिय साधनोंने केवी रिते वर्गी करूत अने नाणाकिय एहवाल माँ पारदर्शिता अने सुसंगत्ताना महत्व परपण भार मुके छे। बराबर रवी शिक्षके गर्व साथे कहिऊं। जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेव रवी ए नाणाकिय साधनोंनी रजुआत विशे प्रबुद्धता अनुभवता वर्ग खंड छोडी दिधू। ते समझी गयो हतो के तेने जे रिते नाणाकिय साधनोंनु वर्गीकरण करियू अने जाहेर करियू ते तेना पुस्तकनी दुकानने अन्या लोको द्वारा केवी रिते जोवामा आवे छे, तेनी नोंधपात्र असर करी शके छे। आ नवा घ्ञ्ञान साथे रवी ने लाग्यू के ते तेना नाणाकिय व्यवहार ने असरकारक अने पारदर्शकरीते संचालित करवा माटे सज्ज छे। ते सुनिश्चित करे छे के तेने तेना व्यवसाईनी साची नाणाकिय स्थिती नों संपर्ट करेव। क्रूपा करीने सूचनाओं मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक सन्नी बपोरे, जारे क्लासरूम नी बारियो माथी सूर्य प्रकाश नी सोनेरी किरणों फिल्टर थाई रही हती, त्यारे रविये प्रवेश करयो, तेना मनपसंद शिक्षक ना बीजा मनमोहक पाठ माटे आतूर हतो, जे जटिल विशोंने आकर्षक वार्ताओं माँ पर कार्कताने समझवा माटे जरूरी ख्याल छे, रवी ए जोवा माटे उत्साहित हतो के तेना शिक्षक आ महत्वपूर्ण विशने केवी रिते उजागर करशे, शिक्षके प्रवेश्ताज विद्यार्थियोंनू हार्दिक स्मित साथे स्वागत करिऊ, शुब बपोर दरेक आजे, अमें शेर दीठ कमाणी नो ख्याल शोधीशू, जेने संक्षिप्त माँ EPS तरीके ओडखवा मां आवे छे चालो कल्पना करिये, रवी, तमारी बुकस्टोरे हमनाज स्टेशनरी उत्पादनोंनी नवी लाइन शरू करी छे आ उत्तेजक साहस अमने इंदैस त्रण त्रण ना सिद्धान्तोंने समझवामा मदद करशे रवी आगळ जुक्यो, तिरसकार थयो शेर दीठ कमाणी नो अर्थ शू थाई छे, सर शिक्षके शरू करियू, शेर दीठ कमाणी ए नाणाकिय मापदंड छे, जे दर्शावे छे के कम्पनी तेना सामान्य स्टोक ना दरेक बाकी शेर माटे केटलो नफो जनरेट करे छे आ मेट्रिक रोकाण कारो माटे महत्व पूर्ण छे, कारण केते तेमने कम्पनी नी नफाकार्कतानू मुल्याकन करवामा अने रोकाणना जानकार निर्णेओ लेवामा मदद करे छे तमारा किस्सामा जारे तमारी बुक स्टोर स्टेशनरी ना वेचान थी नफो मेलवे छे, त्यारे EPS बतावशे के ते नफो तमारा पुस्तकनी दुकान ना दरेक शेर ने केटलो आभारी छे रवीये माथू हलाव्यों, ख्याल समझवा लाग्यों, तो जो मारी पासे सो शेर होई अने मारी बुक स्टोर एक लाख रुपियानों नफो कमाए, तो हूं मारा नी गणतरी केवी रिते करिश महान प्रश्न, रवी, शिक्ष के जवाब आपयो EPS नी गणतरी करवा माटे, तमे आ समय गाड़ा दर्मियान बाकी रहला शेरों नी भारांकित सरेराश संख्या द्वारा चोखा नफा ने विभाजित करशो तेथी, जो तमारी बुक स्टोर नो चोखो नफो एक लाख रुपिया छे, अने तमारी पासे सो शेर छे, तो तमारू EPS एक हजार रुपिया हशे रवी ए एक प्षण माटे आ विशे विचारियों जो हूँ वर्ष दर्मियान वधू शेर जारी करू तो शूँ, ते मारी गणत्री ने केवी रिते असर करशे उत्तम मुद्दो शिक्ष के जवाब आपयो जारे नवा शेर जारी करवामा आवे, त्यारे तमारे बाकी रहेला शेरों नी भारांकित सरेराश संख्यानी गणत्री करवी आवश्यक छे आनो अर्थ हे छे के समयगाडानी शरुआतमा तमारी पासे केटला शेर हता, ते समयगाडा दर्मियान जारी करायेला कोईपन शेर अने कोईपन शेर पाछा खरीद्या हता आ गणत्री सुनिष्चित करे छे के EPS बुक स्टोर ना साचा प्रदर्शन ने प्रतिबिम्बित करे छे आगल समझवा आतुर रविये फरी हात उचो करे विवित प्रकार ना शेर विशेशूं शू तेओ EPS ने असर करे छे शिक्ष के हसीने माथू हलावियूं हाँ, तेओ करे छे इंद एस तेत्रिस मुर्भूत EPS अने दाइल्यूटेड EPS वच्चे नो तफावत दर्शावे छे मुर्भूत नी गणत्री मात्र बाकी रहला सामान्य शेरो नो उप्योग करीने करवामा आवे छे जारे पातलू EPS ए तमाम संभवित शेरो ने ध्यान मा ले छे जे जारी करी शकाय छे जेम के कन्वर्टिबल सिक्योरिटीज अथवा स्टोक विकल्पो जो तमाम कन्वर्टिबल साधनों नो उप्योग करवामा आव्यो होई तो कमाणी ना संभवित घटाडाने प्रती बिम्बित करीने आ शेर दीठ कमाणी नो वधू रुढिचुस्त द्रुष्टिकोन प्रदान करे छे रविये आवात ध्याथी लिधी तो जो मारी पासे वधाराना शेरो मां रुपांतरित थाई शके तेवा विकल्पो होई तो मारे मुर्भूत अने मंद EPS बन्ने नी गणतरी करवानी जरूर छे बराबर शिक्षके पुष्टी करी खित्धार को माटे तेमनी मालिकी अने कंपनीनी नफाकारकता पर मंदीनी संभवित असरने समझवा माटे आ तफावत निर्णायक छे जेम जेम पाठ आगर वधतो गयो तेम शिक्षके EPS रिपोर्टिंग मा पारदर्शिताना महत्व पर प्रकाश पाड़ेओ तमारे गणत्री मा उप्योग मा लेवाता शेरनी संख्याना समाधान साथे तमारा आवकना निवेदनना चहरा पर मुरभूत अने पातली EPS बनने जाहेर करवी आवश्यक छे आ पारदर्शिता रोकाण कारों ने तेमना रोकाणना साचा मुल्यनू मुल्याकन करवानी मंजूरी आपे छे रवी ने तेना पर स्पष्ट तानो अनुभव थयो तेथी इन्द EPS 33 मात्र नी गणत्री माटे एक पद्धती प्रदान करे छे परन्तु रोकाण कारों माटे स्पष्ट जाहेरातना महत्व परपण भार मुके छे बराबर रवी शिक्षके गर्व साथे कहिऊ अईस 33 ना सिध्धान्तो नू पालन करी ने तमे खात्री करो छो के तमारा नाणाकिय निवेद नो तमारी बुक स्टोर नी नफाकार्कतानो वाजबी द्रुष्टिकोन रजू करे छे हितधार कोने सचोट महितीना आधारे महितगार निरणेयों लेवामा मदद करे छे ते समझी गयो के आ मेट्रिक मात्र एक संख्या नथी परंतु तेनी बुक स्टोर नी नाणाकिय तंदुरस्ती अने नफाकार्कतानू प्रतिबिम्ब छे आ नवा ग्णान साथे रविये संभवित रोकाणकारो साथे असरकारक रिते बातचीत करवा माटे सज अनुभव्यों खात्री करी के तेओ तेमना पुस्तकोनी दुकान मा तेमना रोकाणनू मुल्य समझे छे क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक हुमफाडू बपोरे प्रुष्ठ भूमी मा पक्षियोना किलकिलाट साथे रवी तेना वर्ग खंड मा गयो, तेना प्रिय शिक्षक पासे थी बीजा प्रेर्णादाई पाठ माटे आतूर हतो, जे जटिल नानाकिय ख्यालोंने आनंद दायक वार्ताओं मा फेर्ववा आनी तेनी क्षमता माटे जानीतो हतो, आजे विशय इंद ऐस चोत्रीस हतो, जे वचगाडाना नानाकिय एहवाल साथे संबंधित छे रवी ए जोवा माटे उत्सुक हतो के तेना शिक्षक वार्ता कहवा द्वारा आख्यालने केवी रिते जीवन्त करशे शिक्षक ओडामा प्रवेश्या, तेम डे तेजस्वी स्मित साथे तेमना विध्यार्थियोंनू स्वागत करिऊं। शुप बपोर दरेक ने आजे, अमे वचगाळाना नाणाकिय एहवालनी दुनियानों अन्वेशन करीशू अने ते तमारा जेवा व्यवसायों माटे शा माटे जरूरी छे चालो कल्पना करिये, रवी, तमारी बुकस्टोर तेना प्रथम त्रिमासिक एहवालनी तैयारी करी रही छे आ द्रुश्य अमने 29-34 ना सिद्धान्तोंने समझवामा मदद करशे रवी पोतानी सीट पर बैसी गयो, ती रसकार थी वचगाळाना नाणाकिय रिपोर्टिंग बराबर शू छे, सर शिक्ष के शरुआत करी वचगाळाना नाणाकिय रिपोर्टिंग ए संपूर्ण नाणाकिय वर्ष करता तुंका समयगाळा माटे तैयार करवामा आवेला नाणाकिय निवेदनोंनों संदर्ब आपे छे जे घणीवार त्रिमासिक अथ्वा अर्धवार्षिक परिणामोंने आवरी ले छे व्यमसायों आ वचगाळाना एहवालों हितधार कोने तेमनी नाणाकिय कामगीरी अने स्थिती विशे समयसर अने संबंधित माहिती प्रदान करवा माटे तैयार करे छे लेंदारों अने अन्या हिसेदारोंने तमारा व्यवसायनी प्रगती विशे जान करवा माटे वचगाळानों एहवाल तैयार कर छे रविये माथू हलाव्यों ख्याल समझवा लाग्यों तो वचगाळाना एहवालों मारा पुस्तकों नी दुकान आखा वर्ष दर्म्यान केवी रिते चाले छे तेना स्नेपशोट जेवा छे बराबर शिक्ष के खात्री आपी वचगाळाना एहवालों हित्धार कोने वार्षिक एहवालनी राह जोवाने बदले वधू वारमवार धोर्णे तमारा बुकस्तोर ना प्रदर्शन नू मुल्याकन करवानी मंजूरी आपे छे आ समयसनी माहिती जानकार निर्णयों लेवा माटे निर्णायक बनी शके छे जेम के तमारी बुकस्तोर मां रोकान करवू अथ्वा क्रेडिट लंबाववी आगर समझवा आतुर रविये हात उचो करें मारा वचगाळाना नाना किय एहवाब मां मारेशर सामेल करहू जोईए शिक्ष के हसी ने जवाब आपेो इंद इस 34 हेठर तमारा वचगाळाना नना किय एहवाल मां कंडेंस्ड बैलेंस शीट कंडेंस्ट इंकम स्टेटमेंट, केश फ्लो स्टेटमेंट अने छेला वार्षिक रिपोर्ट थी तमारी नाना किया स्थिती मा थैला नौंद पात्र फेरफारोंने समझावती नौंदों शामेल होवी जोईए. तमारे अगावना वजगाडाना समय गाडानी तुल्नात्मक माहिती पड सामेल करवी जोईए, जे हिस्सेदारोंने समय साथे वल्लों अने फेरफारों जोवानी मंजूरी आपे छे. रविये एक प्षण माटे आ विचारियूं. ते थी, ते मात्र नंबरों बताववा विशे न थी, मारे संदर्ब अने स्पष्टतावपण प्रदान करवानी जरूर छे. बराबर शिक्षके पुष्टी करी. संदर्ब आपवाथी तमारी नाणाकिय कामगीरी मां कोईपण वधगट ने समझवा मां हिस्सेदारोंने मदद मड़े छे. उदाहरण तरीके, जो तमारी बुकस्टोर नू वेचान तहवारोंनी मोसम दर्मियान वध्यू होए, तो तमारे तमारा रिपोर्ट मां ते समझाववू जोईए. आ संदर्भ नाणाकिय डेटाने स्पष्ट करवामा मदद करे छे, अने तमारा व्यवसायना स्वास्थ्यनू बधू व्यापक चित्र पूरू पाडे छे. रविये फरी हात उचो करयो, तेना चहरा पर उच्सुक्ता देखाई. एकाउंटिंग नीतियों विशेशू. शू मारे वचगाडाना एहवालों माटे तेज अनुसरवानी जरूर छे जेहू वार्षिक एहवालों माटे करू छू. शिक्ष के विचार पूर्वक माथू हलावियू. हाँ, तमे करो छो. इन्द ऐस चोतरीस हेठर तमारे तमारा वचगाडाना एहवालों माँ एज एकाउंटिंग नीतियों लागू करवी जो ये जेनों तमे तमारा वार्षिक नाणा किय निवेदनों मा उप्योग करो छो. जो के तमारे वचगाडाना समय गाडा दर्मियान एकाउंटिंग नीतियों अत्वा अंदाजों मा कोई पण नौंध पात्र फेरफारों विशे वधू विगतों प्रदान करवानी जरूर पड़ी शके छे. पारदर्शिता चावी छे. रवी ने तेना पर जवाबदारी नों एहसास थयो. तो वचगाडाना एहवालों मारा वार्षिक एहवालों साथे सचोट पारदर्शक अने सुसंगत होवा जोईए. चोककस रवी शिक्षके गर्व साथे कहिऊं. अईस चोत्रीस ना सिद्धान्तों नू पालन करीने तमे खात्री करो छो के तमारा वचगाडाना नाना किय एहवालों तमारा पुस्तकोंनी दुकाननी कामगीरीनू साचु प्रतिबिम प्रदान करे छे. जे हित्धार कोने व विश्वस्निय माहितीना आधारे माहितगार निर्णेयों लेवा सक्षम बनावे छे. जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेम रवी वचगाडाना नाना किय एहवाल विशे प्रबुद्ध लागणी अनुभवीने वर्ग खंड माथी बहार निकली गयो. ते समझी गयो के आ एह वालो आखा वर्ष दर्मियान तेमना पुस्तकों नी दुकानना नाना किय स्वास्थ्यने संचार करवा माटे महत्वपूर्ण साधनों छे. आ नवा ज्ञान साथे रवीने तेमना वचगाडाना एहवालो असरकार कृते तैयार करवा माटे सज्ज लाग्यों अने खात्री करी के तेने हिस्सेदारों ने तेनी बुक स्टोर नी प्रगती विशे समयसर अने संबंधित माहिती प्रदान करी. कृपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो. वर्सादी बपोरे वर्गखंडनी बारियों सामे वर्सादना तीपाना लैबद अवाज साथे रवी परिचित जग्यामा चाल्यों गयो, तेना मनपसंद शिक्षक पासे थी बीजा ग्नानप्रद पाठ माटे आतूर हतो, जे तेनी मनमोहक वार्ता कहवानी क्षमता माटे जानीतो हतो, आजनों विशय इंद ऐस चत्रीस हतो, जे असकयामतों नी क्षती साथे संबंधित छे रवी ए जोवा माटे उत्साहित हतो के तेना शिक्षक आ महत्वपूर्ण ख्यालने वार्ता द्वारा केवी रिते समझावशे शिक्षक तेमनी खुर्षी पर स्थिर थया, तेमडे तेमना विद्यार्थियोनू हार्दिक स्मित साथे स्वागत करियूं शुप बपोर दरेक ने आजे अमें संपत्तीनी क्षतीना ख्याल माँ डूब की मार्शूं चालो कल्पना करिये, रवी, तमारी बुकस्टोर थोड़ा वर्षोथी कार्यरत छे, अने तमे विविद असकयामतों मा रोकाण करियू छे, जेम के छाजलियों, कम्प्यूटर्स अने इन्वेंटरी आ द्रुश्य अमने इंदै स्त्रण छ समझवामा मदद कर्षे रवी अंदर जुक्यों, आ केवी रिते प्रगट थशे तेनी उच्सुकता सर, शिक्ष के शरू करियों, जारे संपत्तीनी वहन रकम तेनी पुनप्राप्ति पात्र रकम करता वधी जाय त्यारे असकयामतों नी क्षती थाय छे एटले के ते हवे बैलेंस शीट पर तेना मुल्य ने न्याई ठेर्ववा माटे पूर्तो भावी रोकड प्रवाह पेदा करी शक्षे नहीं सरण शब्दों मां कहिये तो, जो कोई संपत्ती अपेक्षित वर्तर न लावी रही होई अथवा जो तेनू मुल्य नोंधपात्र रिते घट्यू होई, तो ते नबली पड़ी शक्ये छे रविये माथू हलाव्यू, ख्याल समझवा लाग्यू, तो जो नजीक मां नवा स्पर्धक खोलवाने कारणे मारा पुस्तकोनी दुकाननू वेचाण नोंधपात्र रिते घट्षे, तो ते मारी असकयाम्तोंने केवी असर कर्षे उत्तम अवलोकन शिक्ष के खात्री आपी, जो तमारी बुक स्टोर वेचाण मां घटाडानों सामनों करे छे अने परिणा में, तमें समझो छो के तमारी इन्वेंटरी अथवा तमारा हाजलियोंनू मुल्य हवे पुनप्राप्त करी शकातू न थी, तो तमारे आसकयाम्त नबली छे के कैम तेनू मुल्यांकन करवानी जरूर पढशे, तमें तेमनी वहन रक्मनी तेमनी वसूल करी शकाय तेवी रकम साथे तुल्ना करशो, स्पष्टता माटे आतुर रविये हाथ उचो करेो, हूं समपत्तीनी पुनाप्राप्ती पात्र रकम केवी रिते नक्की करी शकू। शिक्ष के समझावियू, पुनाप्राप्ती पात्र रकम ए संपत्तीना वाजबी मुल्यना ओछा खर्च अने उप्योग मां लेवाती किम्मत करता वधू छे। अत्मान मुल्यनों संदर्प आपे छे। तमारे आ मुल्यांकन नियमित पड़े करवानी जरूर छे। खासकरी ने जारे एवा संकेतों होई के समपत्ती नबडी पड़ी शके छे। रविये एक क्षण माटे आ विशे विचारिय। जो मने खबर पड़े के मारी एक संपत्ती नबडी छे तो शू ठशे। जो तमे निर्धारित करो के संपत्ती खरेखर अशक्त छे। तो शिक्ष के चालू राख्यू तमारे तमारा नाणाकिय निवेदनों मां क्षतीनी खोड ओरखवी आवश्यक छे। आ नुकसान वहननी रकम अने वसूल पात्र रकम वच्चेना तफावत तरीके गणवामां आवे छे। आ करवाथी तमे खात्री करो के तमारा नाणाकिय निवेदनों तमारा पुस्तक नी दुकान नी नाणाकिय स्थितीना साचा अने न्याई द्रुष्टिकोर ने प्रतिबिम्बित करे छे। रविये फरी हात उचो कर्यों तेना चहरा पर उत्सुकता देखाई। उल्टानू शू जो संपत्तीनों मुल्य भविश्यमा वधे तोशू हू क्षतीनी खोड पुनःप्राप्त करी शकू। रवीना प्रशन थी खुश थाईने शिक्षक हस्या। हाँ, खरे खर। इंड ऐस चत्रीस जो क्षतीना कारणों अस्तित्वमा न होई तो क्षतीना नुकसानने उल्टावी देवानी मंजूरी आपे छे। जो तमारी बुक स्टोर ना वेचाण मा सुधारो थाई छे अने संपतीनी पुनःप्राप्ति पात्र रकम वदे छे। तो तमे क्षतीना नुकसानने ते हद सुधी उल्टावी शको छो के ते वहननी रकम थी वदू न होई जे निर्धारित करवामा आवी होत जो कोई क्षतीनी खोड ओरखवामा न आवे। आ सुनिष्चित करे छे के तमारा नाणाकिय निवेद नो सचोट रहे छे अने तमारी संपतीना साचा मुल्यने प्रतिबिंबित करे छे। रविये आ वात ध्यांथी लिधी तो ख्षतीनों मुल्यांकन ए एक चालू प्रक्रिया छे अने मारे मारी असक्यामतों ना मुल्यों विशे जागरत रहवानी जरूर छे चौकस रवी शिक्ष के खात्री आपी नियमित मुल्यांकन तमने तमारा व्यवसाय विशे माहितगार निर्णयों लेवामा मदद करे छे अने खात्री करे छे के तमारा नानाकिय निवेदनों तमारा पुस्तकों नी दुकानना स्वास्थ्यनू साचू प्रतिनिधित्व प्रदान करे छे इंग ऐस चत्रीस व्यवसायोंने संपत्ती मुल्योंनी चौकस जान करीने पार्दर्शिता अने जवाबदारी जाडववा प्रोचसाहित करे छे जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेम रविये वर्ग खंड माथी बहार निकली गयो अने असकयामतोंनी क्षती विशे प्रबुद अनुभव करे उ तेवो समझता हता के तेमनी बुक स्टोर ना नानाकिय स्वास्थय ने चौकस रिते प्रती बिम्बित करवा माटे शती माटे तेमनी संपत्तीनू नियमित मुल्याकन करवू महत्वपूर्ण छे आ नवा ज्णान साथे रवी ने तेनी संपत्तीनू खंत पूर्वक देखरेक राखवा माटे सशक्त अनुभवायों ते सुनिष्चित करीने के तेने जानकार निर्णेयो लिधा जेनाथी तेना व्यवसायने लांबा गारे फाइदो थशे क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक चपड पान्खर नी बपोरे वर्ग खंड नी बारीनी बहार हडवे थी पानड़ा पड़ता रवी प्रवेश्यो तेना प्रख्यात शिक्षक ना बीजा पाठ माटे उत्तेजना थी भरपूर जटिल ख्यालोंने मनमोहक वार्ताओं मा वनात्वा माटे प्रख्यात आजनो विशय इंद ऐस साड़त्रीस हतो जे जोगवाईयों आकस्मेक जवाबदारियों अने आकस्मेक संपत्तियोंने आवरी ले छे रवी तेना शिक्षक आख्यालने केवी रिते जीवन्त करशे ते शोध्वा माटे आतूर हतो शिक्षक अंदर जता तेमने विद्यार्थियोंने तेमना हस्ताक्षर साथे गरम स्मित साथे आवकार्या शुप बपोर दरेक ने आजे अमें जोगवाईयों अने आकस्मिक परिस्थितियोंनी रस्प्रत दुनियानों अन्वेशन करीशूं चालो कल्पना करिये रवी तमारा पुस्तकोनी दुकाने ताजेत्रमा केटलाक अंधार्या पड़कारोंनों सामनों करवो पड़ियों छे आ द्रुश्य अमने इंद इस त्रण साथ समझवामा मदद करशे रवी स्थाई थयो कनेक्षन विशे उत्सुक सर, शिक्ष के शरुवात करी नाणाकिय एहवाल मा जोगवाई एएवी रकम छे जे तमे भविशनी जवाबदारी अथवा खर्च माटे तमारा खाता मा अलग राखो छो जे संभवित छे परंतु समय अथवा रकम मा अनिश्चित छे दाखला तरीके धारों के तमे सप्लायर साथे ना विवाद ने कारणे कितला कानूनी खर्चनों सामनों करवानी अपेक्षा राखो छो चुकवणी नी चोक्कस रकम अने समय हजू सुधी जानी शकायोंनों होवा छता तमे ते खर्च माटे नी जोगवाई ने ओर्खशो रवी ये माथू हलाव्यों समझवा लाग्यों तो जोगवाई भविशना खर्च माटे सलामती जार जेवी छे बराबर रवी शिक्षके पुष्टी करी जोगवाई ओने ओर्खी ने तमे सुनिष्चित करो के तमारा नाणाकिय निवेद नो तमारी बुक स्टोर नी नाणाकिय स्थितीनू वधू सचोट चित्र दर्शावे छे आ प्रथा तमने वास्तविक खर्चनी राह जोया विना संभवित जवाबदारियों माटे तैयार करवामा मदद करे छे रवी ए फरी हात उचो करयो तिरस्कार करयो आकस्मिक जवाबदारियों विशेशू तेयों जोगवाईयों थी केवी रिते अलग पड़े छे शिक्षक रवीनी जिग्ना साथी खुश थाईने हस्या महान प्रश्ण आकस्मिक जवाबदारी ए संभवित जवाबदारी छे जे भविश्यनी घटनाना परिणामना आधारे उभी थाई शके छे उदाहरण तरीके जो तमारी पासे हाल मां ग्राहक द्वारा दावो करवा मां आवी रहो छे परन्तु तमें हजी सुधी केस नू समाधान करिऊ नथी अथवा परिणाम नक्की करिऊ नथी तो तमें तमारा नाणाकिय निवेदनों मां आक्समिक जवाबदारी ना अस्तित्वने जाहेर करशो जो के तमें तेने जोगवाई तरीके ओडखशो नहीं सिवाए के ते संभवित बने के तमारे चुकवणी करवी पडशे रविये एक प्षण विचारियूं तो नाणाकिय निवेदनों मां आक्समिक जवाबदारीयों उडखवा मां आवती नथी परंतु जो ते नौंध पात्र होई तो ते जाहेर करवानी जरूर छे चौकस शिक्ष के जवाब आपयों आ जाहेरात ए सुनिश्चित करे छे के हिद्धार को संभवित जोखमो थी वाकेफ छे जे तमारा बुक स्टोर ना भावी नाणाकिय प्रदर्शन ने असर करी शके छे नाणाकिय एहवाल मां पारदर्शिता चावी रूप छे रविये वधू एक वार हात उचो करयो वधू जानवा माटे उच्सुक आकस्मिक संपत्ती विशेशू शू तेओ आकस्मिक जवाबदारियों समान छे शिक्षके माथू हलावियू हाँ ते संबंधित ख्यालों छे परंतु तेना बदले संभवित लाबो प्रती बिम्बित करे छे आकस्मिक संपत्ती ए संभवित संपत्ती छे जे भूतकालनी घटना माथी उद्भवे छे अने तेनी पुष्टी मात्र एक अथवा वदू अनिश्चित भावी घटनाओ द्वारा करवामा आवशे दाखला तरीके जो तमारी पासे भूत पूर्व कर्मचारी सामे नुकसानी नो दावो होए अने तमे जित्वानी अपेक्षा राखो छो तो तमे तमारा नाणाकिय निवेदनों मा आकस्मिक संपत्ती जाहेर करशो जो के आकस्मिक जवाबदारियों नी जेव ज्या सुधी ते वर्चुवल रिते निश्चित न थाई त्या सुधी तमे तेने ओरखी शक्षो नहीं रवी ये आ माहिती पर विचार करें। तो जोगवायों आकस्मिक जवाबदारियों अने आकस्मिक अस्क्यामतों तमाम नाणाकिय एहवालमा अनिश्चित्ताने संचालित करवामा मदद करें छे। अनुभवित भावी जवाबदारियों अने असक्यामतों विशे संबंधित माहिती प्रदान करीने तेम नामा विश्वास पड जगावों छो। पार्दर्शितानों आस्तर दरेक ने जानकार निरणयों लेवामा मदद करें छे। जेम जेम वर्ग पूरो थयों तेम रविये जोगवाईयों आकस्मिक जवाबदारियों अने आकस्मिक संपत्तियों विशे प्रबुद अनुभव छोड़ी दिधू। तेओ तेमना पुस्तकों नी दुकानना नानाकिय व्यवस्थापनमा अनिश्चित्ताओं माटे तैयारी करवानू महत्व समझता हता। आ नवा ज्ञान साथे रविये आख्यालोंने असरकारक रिते लागू करवा माटे सशक्त अनुभव्यों, ते सुनिश्चित करियों के तेने पोताना अने तेना हिद्धार को माटे स्पष्ट अने पारदर्शक नानाकिय चित्र जार्वी राखियों। क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक सन्नी बपोरे, क्लासरूम नी बारियों माथी सूर्य प्रकाश वहतो हतो, रवी आतुर्ता थी प्रवेश्यों, तेना प्रिय शिक्षक ना बीजा आकर्शक पाथनी राह जोई रहो हतो, जे जटिल विशोंने मनमोहक वार्ताओं माँ परिवर्तित करवा माटे प्रख् रवी ए जोवा माटे उत्सुक हतो के तेना शिक्षक आ जटिल ख्यालने केवी रिते समझावशे, शिक्षके प्रवेश करताज तेमना विध्यार्थियोंनू उत्सा भेर स्वागत करियों, शुप बपोर दरेक ने, आजे आपने अमूर्थ संपत्तिनी आकर्षक दुनिय चालो कल्पना करिये, रवी, तमारी बुकस्टोर मात्र कुस्तको वेच्वानी जग्या नथी पन सर्जनात मकता, विचारों अने नविन्तानू केंद्र पड़ छे आ द्रुष्य अमने 29.38 समझवामा मदद कर्षे, रवी पोतानी सीट पर बैसी गयो, तीरसकार थी, अमूर्थ असकयाम तो बराबर शू छे, सर शिक्ष के शरू करिऊं, अमूर्थ संपत्ती ए बिन्नाणाकिय संपत्ती छे, जेमा भौतिक पदार्थनों अभाव छे, परन्तु तमारा व्यवसाईने मुल्य प्रदान करे छे तेमा ट्रेड मार्क, पेटेंट, कोपीराइट अने सद्भावना जेवी वस्तुओनों समावेश थाई शके छे दाखला तरीके, कल्पना करो के तमे तमारा बुक स्टोर माटे एक अनोखो लोगो बनाव्यों छे, जेने ग्राह को पसंद करे छे, अने ओर्खे छे ते लोगो एक अमूर्थ संपत्ती छे, कारण के तेनी किम्मत छे, भले तेने स्पर्शी न शकाए रवीए माथू हलाव्यों, विचार ने समझवा लाग्यों, तो मारा व्यवसाई माटे अमूर्थ असकयामतों महत्व पूर्ण छे, भले ते भावतिक वस्तुओ न होई चौकस शिक्षके खात्री आपी अमूर्थ असकयामतों तमारा बुकस्टोर ना स्पर्धात्मक लाब मां नोंदपात्र योगदान आपी शके छे उदाहरन तरीके, जो तमारी पासे लोकप्रिय ब्रांड नाम छे अथवा तमे सफ़र मार्केटिंग व्यूरचना विक्साली छे तो आ तत्वो ग्राहकों ने आकर्शी शके छे अने आवक पेदा करी शके छे जो के 19-38 आ असकयामतोंने केवी रिते ओडखवा, मापवा अने जाहेर करवा ते दर्शावे छे रविये वधू विगतों माटे आतूर हाथ उचो करेओ मारा नाडाकिय निवेदनों माहु अमूर्थ संपत्तिने केवी रिते ओडखी शकू शिक्ष के समझावियों अमूर्थ संपत्तिने ओडखवा माटे ते चोक्कस मापदंडोंने पूर्ण करे छे प्रथम ते ओडखी शकाय तेहू होवू जोईये एटले के ते तमारा व्यवसाय थी अलग थाई शके छे अथवा करारना अधिकारों माथी उद्भवे छे द्वारा नियंत्रित पोहू जोईये अने त्रीजू ते भविश्यना आर्थिक लाभो प्रदान करवा जोईये जो तमे तमारी इन्वेंट्रीनों संचालन करवा माटे एक नवी सौफ्ट्वेर एप्लिकेशन बनावो छो उदाहरण तरीके अने ते आ मापदंडों ने पूर्ण करे छे तो तमे तेने अमूर्थ संपत्ती तरीके ओर्खी शको छो रविये एक प्षण माटे आ विशे विचारियों अमूर्थ संपत्ती ना मुल्यने मापवा विशेशु हुँ तेमनी किम्मत केवी रिते नक्की करी शकू शिक्ष के जवाब आपयो अमूर्थ असकयामतो बे रिते मापी शकाय छे खर्च मोडेल अने पुनह मुल्यांकन मोडेल खर्च मोडल हेठ़ तमे संपत्ती ने तेनी कोईपन संचित रुनमुक्ती अने क्षतीना नुकसाथी ओची किम्मते ओडखो छो उदाहरन तरीके जो तमे नवी ब्रांडिंग व्युहरचना विक्साववा माटे नाना खर्चया होए तो ते खर्च अमूर्थ संपत्तीनों मुल्यांकन करवानों आधार बनी जाय छे पुना मुल्यांकन मौडल हेठर जो ते संपत्ती माटे सक्रिय बजार अस्तित्वमा होए तो तमे संपत्तीने तेना वाजबी मुल्या पर मापी शको छो परंतु अमूर्थ संपत्तियों माटे आओछू सामान्य छे रविये फरी हात उचो करयो तेनी आँखो मा कुतुहल चमक्यूं रूर्मुक्ती विशेशूं अमूर्थ संपत्तीनी मूर्थ संपत्तीनी जेम रूर्मुक्ती ठाय छे शिक्ष के माथू हलावियूं हाँ तेओ करे छे मर्यादित उप्योगी जीवन साथेनी अमूर्थ संपत्तियों जेम के सौफ्टवेर तेमना अपेक्षित उप्योगी जीवन पर रूर्मुक्ती करवामा आवे छे आ प्रक्रिया संपत्तीनी किम्मत ने ते समय गाड़ा दर्मियान फेलावे छे जे तेने आर्थिक लाभो पेदा करवानी अपेक्षा छे बीजी बाजू अनिश्चित उप्योगी जीवन साथेनी अमूर्थ संपत्तियों जेम के सद्भावना रूर्मुक्ती करवामा आवती नथी परंतु वार्षिक धोर्णे क्षती माटे परिक्षण करवामा आवे छे रविये आ वात ध्यांती लिधी तो अमूर्थ असकयामतों नू संचालन ए भौतिक असकयामतों नू संचालन करवा जेतलूज महत्वपूर्ण छे अने मारे तेमना मुल्य अने रूर्मुक्ती नो ट्रेक राखवानी जरूर छे बराबर रवी शिक्षके जवाब आपयो तमारी अमूर्थ असकयामतों ने ओर्खी ने अने योग्य रिते संचालित करीने तमे मात्र इंड S38 नू पालन करो छो परंतु एपण सुनिश्चित करो छो के तमारी बुक्स्टोर ना नाणाकिय निवेद नो तेना साचा मुल्य ने चोक्कस रिते प्रतिबिम्बित करे छे आ पार्दर्शिता रोकाण कारो अने हित्धार कोने तमारा व्यवसाईनी मूर्थ असकयामतों नी बहार ना मुल्य ने समझवामा मदद करे छे जेम जेम वर्ग पूरो थयो ते रवी अमूर्थ असकयामतों विशे प्रबुद्ध अनुभवता रूम मा थी बहार निकली गयो तेमने तेमना पुस्तकों नी दुकान मा मुल्य उमेरवामा अने तेमने चोक्कस रिते ओडखवा मापवा अने जाहेर करवाना महत्वने समझया आ नवा ज्ञान साथे रवी ने अमूर्थ असकयामतों नो असरकारक रिते लाभ लेवा माटे सशक्त अनुभवायो तेनी खात्री करीने के तेनी बुक स्टोर्स परधात्मक बजार मा खिली शके कृपा करीने सूचनाओ मेरववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तेजस्वी अने हुमफारू बपोरे जारे सूर्य वर्गखंड नी बारियो माथी रमतियार पढचायो फैकी रहो हतो रवी अपेक्षानी भावना साथे प्रवेश्यो तेमना शिक्ष के जटिल विभावनाओने आकर्षक वार्ताओं माँ परिवर्तित करवानी रीत तेमने गमती हती आजनों पाठ इंद इस चालिस पर केंद्रित छे, जे इन्वेस्टमेंट प्रोपर्टी साथे संबंधित छे रवी ए जोवा माटे उच्सुक हतो के तेना शिक्षक आ विशय पर केवी रिते प्रकाश पार्षे शिक्षके वर्गनी आगल पोतानू स्थान मेलव्यू त्यारे तेमने तेमना लाक्षनिक स्मित साथे विध्यार्थियोंनू स्वागत करियू शुप बपोर दरेक ने आजे अमें रोकाण गुल्धर्मोंनी रस्प्रत दुनियानी शोध करिशू चालो कल्पना करिये, रवी, तमें तमारा व्यवसायना पोर्टफोलियोंने वधार्वा माटे तमारा कुस्तकोनी दुकान माटे केटलिक मिल्कतों मा रोकाण करवानू नक्की करियू छे आ द्रुश्य अमने इंदैस चार शुन्य समझवामा मदद कर्शे रवी अंदर जुकी गयो, तिरसकार थयो साहेब रोकाणनी मिल्कत शु छे शिक्ष के शरू करियू, रोकाणनी मिल्कतने माल के सेवाओना उत्पादन अथ्वा पूर्वठामा अथ्वा वहिवती हेतुओ माटे उप्योग करवाने बदले भाडानी कमाणी माटे अथ्वा मुडीनी प्रशंसा माटे अथ्वा बनने माटे राखवामा आवेली मिल् श्यायत करवामा आवे छे। तो ते रोकाणनी मिल्कत तरीके गणाशे। बराबर रवी शिक्षके पुष्टी करी। रोकाणनी मिल्कतों माँ जमीन अथ्वा इमार्तों नो समावेश थाई शके छे। अने ते सामान्य रिते तमारा व्यवसाईनी कामगीरी मां सिधो उप्योग मां लेवाती मिल्कतों थी अलग पड़े छे। उदाहरण करी के तमें ज्या तमारी बुक स्टोर चलावो छो ते जग्या रोकाणनी मिल्कत नथी कारण के तेनों उप्योग तमारी व्यवसाईक प्रवृत्तियों माटे थाई छे। रविये हाथ उचो कर्यों कुतुहलनों परकोटों। मारा नाडाकिय निवेदनों मां हुँ रोकाण गुंधर्मों माटे केवी रिते एकाउंट करी शकू। शिक्ष के जवाब आपयो 24 हेठर तमे रोकाणनी मिल्कतों ना हिसाब माटे बे मोडल माथी पसंद करी शको छो खर्च मोडल अने वाजबी मुल्य मोडल। जो तमे खर्च मोडल अपनावो छो तो तमे खर्च ओछा संचिद अवमुल्य अने कोई पण क्षतीनी खोट पर रोकाणनी मिल्कत ने मापशो। तेना थी विप्रित जो तमें वाजबी मुल्य ना मोडल ने पसंद करो छो तो तमें रोकार नी मिलकत ने तेना वाजबी मुल्य पर मापी शक्षो नफा अथ्वा नुकसान मा ओर्खाता फेरफारों साथे रविये एक क्षण माटे आ विशे विचारियू वाजबी मुल्य मौडेल नो उप्योग करवाना फाइदा शू छे शिक्ष के समझावियू वाजबी मुल्य नू मौडेल मिलकत ना मुल्य नू वदू वर्तमान दृश्य प्रदान करे छे जे बजारनी स्थिती ने प्रतिबिम्बित करे छे जो प्रोपर्टी ना मुल्यो जड़प्ती बदलाई रया होए तो अभिगम खास करीने फाइदाकारक बनी शके छे जो के तेने नियमित पुनह मुल्याकन अने विश्वसनिय मापन प्रक्रियानी जरूर छे बीजी बाजू, खर्च मोडल सरण छे अने ओचा वारंवार आकारणियों नी जरूर छे वधू माहिती माटे आतुर रविये फरी हात पूचो कर्यों शू मारे रोकाणनी मिलकतो विशे कोई चोकस जाहिरात करवानी जरूर छे महान प्रश्न, शिक्षके कहिऊं, हाँ, इन्द 24 ने चोकस जाहिरातो नी जरूर छे तमारे वप्रायल मापन आधार, जो तमे खर्च मौडेल नो उप्योग करी रहा होव तो रोकाणनी मिलकतो नू वाजबी मुल्य अने मिलकत परना कोई पण नियंत्रणों विशे नी विगतो जाहेर करवी आवश्यक छे बधूमा जो तमारी पासे मिलकत संबंधित कोई भाडानी आवक अथवा संचालन खर्च होए तो ते पड़ जाहेर करवा जोईए रवी ए एक प्षण माटे आव विशे विचारियूं तो पारदर्शिता अने अनुपालन माटे आ बधी माहितीनों ट्रेक राखो महत्वपूर्ण छे चोककस रवी शिक्षके खात्री आपी रोकाण गुंधर्मों माटे योग्यरिते एकाउंटिंग मात्र इंद इस चालीस नू पालन सुनिष्चित करतू नथी पण तमारी नाणाकिय स्थिती अने तमारा रोकाणों माथी संभवित आवक विशे हिद्धारकों ने मुल्यवान माहिती पण प्रदान करे छे जेम जेम वर्ग समाप्त थयो ते रवी ने रोकाण नी मिलक तो ओफर करी शके तेवी शक्यताओ विशे उत्सानी लागणी अनुभवी तेयों ओप्रेशनल अने इन्वेस्टमेंट प्रोपर्टीज तेमज एकाउंटिंग पद्धतियों अने तेमा सामेल जाहिरातों वच्चे तफावत नुँ महत्व समझता हता आ नवा ज्ञान साथे रविये हिसाबी धोरणों नुँ पालन सुनिश्चित करीने तेनी बुक स्टोर ना नानाकिय भविशने वधारी शके तेवा रोकाण नी तको शोध्वा माटे सशक्त अनुभवियू क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक शांत बपोरे बहार्थी खडखडाट पांदडाओना हडवा अवाज साथे रवी वर्ग खंड माँ प्रवेश्यो तेना शिक्ष के आजे कई मनमोहक वार्ता तैयार करी छे ते जानवा माटे उत्साहित जटिल विश्योंने आकर्षक वार्ताओं माँ परिवर्तित करवा माटे जानीता शिक्षक इंड एस 41 नू अन्वेशन करवाना हता जे क्रुशी साथे संबंधित छे आ केवी रिते प्रगट थशे ते जोवा माटे रवी भाग्येज राह जोई शके छे शिक्षके अंदर जतानी साथेज विद्यार्थियोंने तेमनी सही हुमफ्थी वधावी लिधा शूप बपोर दरेक ने आजे अमे क्रुशी नी रस्प्रत दुनिया अने नाणाकिय निवेदनों मा ते केवी रिते गणवामा आवे छे ते विशे जानवा जई रहा छिए कल्पना करो रवी तमे एक पारिवारिक खेत्रनू संचालन करी रहा छो ज्या तमे विवित पाको उगाडो छो आ द्रुश्य अमने इंद S4-1 समझवामा मदद करशे रवी पोतानी सीट पर बेसी गयो आ विचारमा रस पड़ियो मारा फार्म माटे इंद S41 नो अर्थ शू छे सर शिक्षके शरुवात करी S41 एक क्रुशी प्रवृत्ती माटे एकाउंटिंग ट्रीटमेंट पर मार्ग दर्षन पूरू पाडे छे क्रुशी प्रवृत्ती माँ जयविक असकयामतो ना संचालन नो समावेश ठाई छे जे माँ जीवन्त छोड अने प्राणियों नो समावेश ठाई छे उदाहरन करीके जो तमारी पासे केरीनो बगीचो छे तो व्रुक्षो जयविक संपत्ती छे अने उत्पादित केरीने क्रुशी पेदाश गणवामा आवे छे रविये माथू हलाव्यों ख्याल समझवा लाग्यों तो आमबाना व्रुक्षो एक संपत्ती छे कारण के तेओ आवक पेदा करी शके छे बराबर रवी शिक्ष के खात्री आपी 211 हेठर जयविक असकयाम तो तेमना वाजबी मुल्यमा वेचवा माटे ओछा खर्चे मापवा जोईए आनो अर्थ हे छे के तमारे बजार किम्मतों ना आधारे तमारा केरीना जाडनी किम्मत नो अंदाज काढ़ो पडशे केरीना वेचान साथे संक्रायला कोईपण खर्चने बाद करो आ मापन सुनिष्चित करे छे के तमारा नाणाकिय निवेदनो तमारी क्रुशी संपत्तीना साचा मुल्यने प्रतिबिम्बित करे छे वधू जानवा माटे उत्सुक रविये हाथ उचो करे ओ हूँ जे पाक लूचू तेनूशू हूँ तेमनों हिसाब केवी रिते करी शकू शिक्ष के जवाब आपयो एक वार तमे पाक लशो ते क्रुशी पेदाश बनी जशे लण्डीना समय तमारे तेमने तेमना वाजबी मुल्यमा वेच्वा माटे ओछा खर्चे मापवा जोईए आ तमारी इन्वेंटरी बनी जाए छे जैने तमे तमारा नाणाकिय निवेदनों मा ओर्खी शक्षो उदाहरण तरीके एकवार तमे केरी चूटी लो ज्या सुधी तमे तेने वेचो त्या सुधी तमे तेनी किम्मत इन्वेंटरी तरीके रेकोर्ड करशो रवी ए एक प्षण माटे आ विचारियूं मारी जैविक असकयामतोंनू मुल्य समय साथे बदलाए तो शू थाए शू मारे मारा खाताओं मा तेमना मुल्य ने समायोजित करता रहवानी जरूर छे हाँ, रवी शिक्षके उत्साहती कहिऊं तमारे दरेक रिपोर्टिंग तारीखे तमारी जैविक संपत्ती ने फरीथी मापवानी जरूर पडशे जो वाजबी मुल्य बदलाए छे तो तमे नफा अथवा नुकसान मा ते फेरफारोंने ओडखो छो आ प्रक्रिया सुनिष्चित करे छे के तमारा नाणाकिय निवेदनों सचोट अने तमारा फार्मनी कामगीरी ने प्रतिबिम्बित करे छे रवी ये आ विशे विचारी ने बीजो प्रश्न करे ओ मारा पाक ने असर करता रोगों जेवा पड़कारों नों सामनों करवो पड़े तोशूं। पात्र रकम करता वधी गई छे। जो ते थाए तो तमारे तमारा नानाकिय निवेदनों मां क्षतीनी खोड ओड़कवानी जरूर पड़े। आ प्रथा ए सुनिश्चित करे छे के मुश्केल समय मां पड़ तमारी नानाकिय स्थिती सचोट रिते रजू थाए छे। रवी मोहित थाई गए। तो खेत्रनू संचालन करवामा मात्र पाक उगाडवानों ज नहीं परंतु तेमना नानाकिय मुल्यनों पड़ ख्याल राखो अने पड़कारों माटे तैयार रहवानों समावेश थाए छे। चौककस रवी शिक्ष के जवाब आपयो। अइस 41 ने समझीने अने लागू करीने तमे तमारी जैविक अस्क्यामतों अने क्रुशी पैदाशों ना मुल्य विशे माहित गार रहेशो तेनी खात्री करीने तमे तमारा फार्मना संसाधनों नों असरकारक रिते संचालन करी शको छो। आ ग्नान तमने तमारा खेत्रना भविश्य माटे वधू सारा निर्णयों लेवानी शक्ती आपे छे। जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेम रविये क्रुशी हिसाब नी जटिलताओ विशे प्रेरित अने जानकार लागनी छोडी दिधी। ते जैविक असकयाम्तोंने मापवानू महत्व अने तेना नानाकिय निवेदनों तेना कुटुंग ना खेत्रनी कामगीरीने सचोट रिते प्रतिबिम्बित करे छे तेनी खात्री करवा माटे वाजबी मुल्य मुल्याकननू महत्व समझे छे। आ नवी समझण साथे रवीने खेतीनी दुनियाने स्विकारवा माटे तैयार लाग्यू जे तेना पाक अने तेना नाना बन्ने ने असरकारक रिते संचालित करवा माटेना साधनों थी सज्ज छे। क्रूपा करीने सूचनाओ मेलवा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक तेजस्वी अने सन्नी बपोरे रवी आतुर स्मित साथे वर्गखंड माँ दाखल थयो, ते तेना प्रख्यात शिक्षकना बीजा रस्प्रद पाठ माँ डूबी जवा तैयार हतो। आजे विशय हतो इंद S101 जे भारतिय एकाउंटिंग धोरणों ना प्रथम वखत अपनाववा पर ध्यान केंद्रित करे छे। तेना शिक्षक आ जटिल विश्य ने एक आकर्षक वार्तामा केवी रिते वणी लेशे ते जोवा माटे रवी राह जोई शक्यों नहीं। जुप बपोर दरेक ने आजे अमे भारतिय एकाउंटिंग स्टांडर्स ने प्रथम वखत अपनाववानों अर्थ शूँ छे ते समझवा माटे प्रवास शरू करीशूं। चालो कल्पना करिये रवी तमे तमारा हालना पुस्तकोनी दुकानने एक मोटा वधू गतिशिल व्यवसायमा रुपांतरित करवानू नक्की करियू छे अने तमे हवे प्रथम वखत भारतिय एकाउंटिंग धोरणोंने अपनाववा माटे तैयार छो। आ द्रुश्य अमने इंद S101 नू अन्वेशन करवामा मदद करशे। रवी नी उच्सुकता व्यापी गई। सर, शिक्षके शरुवात करी 211A1 मार्खु छे जे तमारा बुक स्टोर जेवी संस्थाओने अगाउना एकाउंटिंग धोरणों थी भारतिय एकाउंटिंग धोरणों मा केवी रिते संक्रमण करवू ते अंगे मार्गदर्शन आपे छे। आ संक्रमण महत्वपूर्ण छे कारण के तेने नवा सिद्धान्तों अने ते तमारा नाणाकिय निवेदनोंने केवी रिते असर करे छे, तेनी व्यापक समझनी जरूर छे। तेने नवा नियमों साथे नवा सहसनी तैयारी तरीके विचारों। रविये माथु हलाव्यों, विचार मां रस पड़े। तो आ धोरणोंने अपनाववा माटे मारे कया पगला लेवानी जरूर छे। शिक्ष के समझाव्यों, प्रथम तमारे तमारी संक्रमणनी तारिक नक्की करवानी जरूर छे, जे तारिक छे जारे तमें इंद एस लागू करवानूं शरू करो छो। आ तारिके तमें नवा धोरणोंनू पालन करती ओपनिंग बैलेंस शीट तैयार करशो। आ बैलेंस शीट तमारी नाणाकिय स्थितीना स्थितीना स्नेपशोट तरीके काम करे छे, जे इंड एस हेठल तमारी संपत्तियों, जवाबदारियों अने इक्विटीना मुल्योंने प्रतिबिम्बित करे छे। वधू समझवा आतुर रविये हाथ उचो करे। मारा अगावना नाणाकिय निवेदनोंना आकडाव विशेशूं। शू मारे तेने समायोजित करवानी जरूर छे। उत्तम प्रश्न रवी शिक्षके उत्साहती कहिऊं। हाँ, तमारे जूना एकाउंटिंग धोरणों अने नवा इंद इस वच्चेना कोईपण तफावतने प्रतिबिम्बित करवा माटे तमारा अगावना नाणाकिय निवेदनोंने समायोजित करवानी जरूर पडशे। आ गोठवन प्रक्रियाने समाधान तरीके ओडखवामा आवे छे। तमे एक समाधान निवेदन बनावशो जे दर्शावे छे के तमारा अगावना आकडा इंद आइस हेठर ना नवा आकडा ओथी केवी रिते अलग छे। रविये उंडों विचार करयों। जो एवा विस्तारों होई के ज्या नवा धोर्णों विवित सार्वार माटे परवांगी आपे छे तो शू। हुँ केवी रिते नक्की करू के शू करवूं। शिक्ष के समजण मां माथू हलाविय। ऐस 101 हेठर त्या 24 छूट छे जे तमे संक्रमण करती वखते पसंद करी शको छो। दाखला तरीके तमे मिलकत प्लांट अने साधनों अथवा नाणाकिय साधनों माटे अमुक छूट लागू करवानू पसंद करी शको छो। आ सुगमता तमने संक्रमण प्रक्रियाने सरण बनाववा माटे परवानगी आपे छे ज्यारे खात्री करोके तमारा नाणाकिय निवेदनों तुल्नात्मक रहे छे। रविये सवालो थी भरपूर बीजो हात उचो कर्यों। शू आ संक्रमण दर्मियान मारे जे जाहिरातों करवानी जरूर छे तेना पर कोई चोकस मार्ग दर्शन छे। हां, त्या छे शिक्ष के जवाब आपेओ। अने तमारी ओपनिंग बैलेंस शीट परनी असर विशेनी विगतोंनों समावेश ठाय छे। जेम जेम पाट चालू रहो तेम, रवी नवा एकाउंटिंग धोर्णों अपनाववानी जटिलता अने महत्वती वधूने वधू आकर्षित थतो गयो। तेम ने समझायू के आ संक्रमण मात्र संख्याओ विशेज नथी परन्तु हिद्धार को साथे पारदर्शिता अने विश्वा सुनिष्चित करवा माटे पड़ छे। तो प्रथम वखत इंड एस ने अपनाववू ए मारा व्यवसाय ने वधारवा माटे एक महत्व पूर्ण पगलू छे। तेने पुछिऊं। चोककस रवी शिक्षके पुष्टी करी। आ संक्रम्णने सफलता पूर्वक नेविगेट करीने तमे मात्र एकाउंटिंग धोर्णों नूच पालन करता नथी परंतु बजार माँ वधू विश्वसनियता अने सफलता माटे तमारी बुक स्टोर ने स्थान पड आपो छो। सचोड अने विश्वसनिय नाणाकिय माहिती रजु करवानी तमारी क्षमता तमारा रोकाण कारो ग्राहकों अने अन्य हिसेदारों मा विश्वास जगार शे। जेम जेम वर्ग समाप्त थतो गयो तेव रविये इंड एस 101 ने अपनाववानी यात्रा विशे प्रबुद्ध लागनी छोडी दिधी। ते संक्रमण मा समाविष्ट पगला अगाउना नाणाकिय आकडाओनू समाधान करवानू महत्व अने स्पष्ट जाहिरातों नी जरुरियात ने समझ्यों। आ नवा ज्ञान साथे रविये सशक्त अनुभव्यू अने तेना व्यापार साहस शरू करवा माटे तैयार थया विश्वास छे के ते तेनी बुक स्टोर नी भावी वृद्धी अने अखंडित्ताने सुनिश्चित करीने भारतिय एकांटिंग स्टांडर्स माँ परिवर् बपोरे सूर्य वर्गखंडनी बारियों माथी वहतो हतो रवी दिवसना पाठ विशे कुतुहलनी भावना साथे पहुँच्यों तेमना शिक्षक तेमनी मनमोहक वारता कहवानी क्षमताओ माटे जानीता इंद S102 ना विश्यमा अभ्यास करवा माटे तैयार हता जे शेरा धारित चुकवणी थी संबंधित छे रविये आतूर्ता थी तेनी बैठक लिधी तेना शिक्षक आख्यालने केवी रिते जीवन्त करशे ते जोवा आतूर शिक्षक वर्गनी सामे स्थाई थता तेमने विद्यार्थियोंनू हार्दिक स्मित साथे स्वागत करिऊं धारित चुकवणी नी रस्प्रत दुनियानों अन्वेशन करीशूं। चालो कल्पना करिये रवी तमे एक नवी टेक कंपनी शरू करीछे अने तमे प्रतिभाशाडी कर्मचारियोंने तेमना वर्तरना भागरुपे तमारा व्यवसाय मां शेर ओफर करीने तेमने आकर्श मांगो छो। आ द्रुश्य अमने इंद S102 समझवामां मदद कर्शे। रवी आगल जुक्यों तिरस्कार थयो। तो सर पेमेंट तरीके शेर ओफर करवानों अर्थ शू छे। शिक्ष के शरू करियों, शेरा धारित चुकवणी त्यारे थाय छे जारे कोई कम्पनी तेना कर्मचारियोंने तेमना महेंताना भाग रुपे शेर अथवा शेर विकल्पो प्रदान करे छे। आ प्रथा कर्मचारियोंना हितोंने कम्पनीना प्रदर्शन साथे सन्रेखित करे छे, तेमने तेनी सफर्तामा योगदान आपवा माटे प्रेरित करे छे। 19102 हेठर तमारे तमारा नाणाकिय निवेदनों मा शेरा अधारित चुकवनी साथे संक्रायला खर्चने ओरखवानी जरूर पडशे। रवीनी आखो पहुडी थाई गई। हुँ मारा कर्मचारियोंने जे शेर आपूछू तेना खर्चनी गणतरी हुँ केवीरिते करी शकू। शिक्ष के समझावियू, खर्च अनुदाननी तारीखे अपायला शेर अथवा शेर विकल्पोना वाजबी मुल्य पर मापवामा आवे छे। उदाहरन करीके, जो तमे तमारा कर्मचारियोंने चौकस किम्ते शेर खरीदवा माटे विकल्पो आपवानू नक्की करो छो, तो तमारे ते विकल्पोना वाजबी मुल्य नू मुल्याकन करवानी जरूर पडशे जारे तेओ आपवामा आवे छे। आ मुल्य पछी वेस्टिंग समयगाळा दर्मियान खर्चवामा आवे छे। स्पष्टता माटे आतुर रविये हाथ उचो करे। जो में विकल्पो आपवा पची शेर नी किम्मत नौंध पात्र रिते वधे तोशू। शू तेना थी खर्च माँ फेर्फार थाई छे। महान प्रश्ण रवी शिक्षके जवाब आपयो। शेर नी किम्मत माँ भावी फेर्फारोंने ध्यान माँ लिधाविना तमे अनुदाननी तारीखे गणतरी करेल वाजबी मुल्य समान रहे छे। जो के जो विकल्पोंनो उप्योग करवामा आवे तो कम्पनी वधारानी एक्विटी ने ओरखे छे अने तेना नाणाकिय निवेदनों मा तेने प्रती बिम्बित करे छे। बजार किम्मतों मा थती वधगटने कारणे विकल्पों सम्बंधित प्रारंबिक खर्च बदलाशे नहीं। रविये आ कॉंसेप्ट विशे उंडों विचार करयो। शु मारे शेराधारित चुकवणियों सम्बंधित जाहिरातों करवानी कोई चौकस जरूरियातों छे। हां, खरेखर शिक्षके जवाब आपयो। ऐस एकसो बे माटे कंपनियोंने शेराधारित चुकवणि व्यवस्था विशे विगतवार जाहिरातों प्रदान करवानी आवशक्ता छे। आपेल विकल्पोनी संख्या, कसरतनी किम्मत अने विकल्पोनी वाजबी किम्मत जेवी माहिती तमारे जाहिर करवी पडशे। आ जाहेरातों हिस्सेदारोंने कम्पनीनी नाणा की अस्थिती अने कामगीरी पर शेर आधारित चुकवणी नी असरने समझवामा मदद करे छे. रवीनो रस जाग्यों जो हुँ शेरा आधारित चुकवणी योजनाने रद अथवा संशोधित करवानू नक्की करू तोशू थशे. शिक्षके माथू हलावियू. जो तमें शेरा आधारित चुकवणी व्यवस्थाने रद करो छो अथवा तेमा फेरफार करो छो तो तमारे मूर वेस्टिंग शेडियूलने ध्यानमा लिधाविना बाकीना खर्चने तरतज ओडखवानी जरूर पडशे. तमारा नाणाकिय निवेद नो पर्मी असर नक्की करवा माटे नवी व्यवस्थाना वाजबी मुल्यनू पर मुल्यांकन करवानी जरूर पडशे. जेम जेम पाठ आगण वधतो गयो तेम रवी शेर आधारित चुकवणी ना ख्याल थी वधूने वधू आकर्शित थतो गयो. तेम ने समझायू के आ अभीगम मात्र कर्मचारियोंने प्रोचसाहित करतू नथी पड़ खर्च अने जाहिरातोंना हिसाब माँ सावचेती पूर्वक विचारणा करवानी पन जरूर छे. तेथी शेर आधारित चुकवणी नो उप्योग मारी कम्पनी माटे फाइदाकारक होई शके छे. परन्तु तेमा एकाउंटिंग नी जवाबदारियों पन सामेल छे. तेने पुछिऊंँ. बराबर रवी शिक्षके पुष्टी करी. शेराधारित चुकवणीयों कम्पनी मी सफलता साथे कर्मचारियोंना हितोंने संरेखित करती वखते प्रतिभाने आकर्श्वा अने जार्वी राखवा मां मदद करी शके छे. जो के तमारा नाणाकिय एहवाल मां पारदर्शिता अने चोकसाईनी खात्री करवा माटे एकाउंटिंग धोरणोंनू पालन करवूं महत्व पूर्ण छे. जेम जेम वर्ग समाप्त थयो तें रविये इंड इस एक सो बे नी जटिलताओ विशे प्रबुद्ध अनुभूती छोड़ी दिधी. ते समझी गयो के शेर आधारित चुकवणी केवी रिते मापवी वाजबी मुल्य आकारणीनू महत्व अने योग्य जाहिरातनी आवश्यक्ता. आ नवा ग्न्यान साथे रविये शेराधारित चुकवणीनी दुनियामा नेविगेट करवा माटे सशक्त अने तैयार अनुभव्यू, विश्वास छे केते एकाउंटिंग धोरणोंनू पालन सुनिश्चित करीने प्रतिभार्शारी व्यक्तियोंने तेनी टेक कंपनीमा आकर्शित करी शक्षे। शिक्षक ने इंड एस 103 नी विभावनानी शोध करवा माटे सेट करवा मा आव्यो हतो जे बिजनेस कॉंबिनेशन पर ध्यान केंद्रित करे छे। आ केवी रिते प्रगट थशे ते जोवा माटे रवी भाग्येज राह जोई शके छे। शिक्षक ओडामा प्रवेश्टानी साथेज विद्यार्थियोंने तेमनी हम्मेशनी हुमफ्थी आवकार्या। शुप बपोर दरेक ने। आजे आपने बिजनेस कॉंबिनेशन नी दुनियामा डूब की मारवा जई रहा छिये। चालो कल्पना करिये, रवी, तमे सफरता पूर्वक एक नानी पड लोकप्रिय बैकरी बनावी छे, अने हवे तमे तमारा व्यवसाईने विस्तारवा माटे बीजी बैकरी हस्तगत करवा मांगो छो। आ दृश्य अमने इंद इस 103 समझवामा मदद करशे। आ विचार्थी रसिक थाईने रवी पोतानी सीट पर बेसी गयो। अन्य व्यवसाई हस्तगत करवानो अर्थ शू छे, सर। शिक्ष के शरुआत करी, एक कंपनी ज्यारे बीजी कंपनी पर नियंत्रण मेडवे छे, त्यारे बिजनेस कॉंबिनेशन थाई छे। आ तेनी असकयाम तो शेरो अथवा मरजर द्वारा पण थाई शके छे। इन ऐस एकसो त्रण हेठर ते नक्की करवू जरूरी छे के व्यवहार ए व्यवसाईक सयोजन छे के कें अने जोते छे, तो तमारे तेना माटे योग्यरिते एकाउंट करवानी जरूर छे। रविये माथू हलाव्यों ख्याल समझवा लाग्यों, तो बीजी बैकरी खरिती वखते मारे कया पगला भरवानी जरूर छे। सवप्रथम शिक्ष के समझाव्यों तमारे हस्तगत करनार ने ओरखवानी जरूर छे। तमारा किसामा तमारी बैकरी ना मालिक तरीके तमे प्राप्त करता बन्षो। आगर तमारे संपादन नी तारिक नक्की करवी आवश्यक छे। जे ते तारिक छे जारे तमे अन्या बैकरी पर नियंत्रण मेलवो छो। वधू माहिती माटे आतुर रविये हाथ उचो कर्यों. बीजा व्यवसाई पर नियंत्रण राखवानों अर्थ शू छे. शिक्ष के जवाब आपयों, नियंत्रण ए तेनी प्रवृत्तियों माथी लाभ मेडववा माटे हस्तगत करेल व्यवसाई नी नाणाकिय अने संचालन नितियों ने संचालित करवानी शक्ती छे. आनों अर्थ हे छे के व्यवसाई केवी रिते चाले छे, तेना विशे निर्णै लेवानी क्षमता होवी जोईए. उदाहर्ण तरीके, जो तमे अन्या बैकरी मां 50 टकाथी वधू शेर खरीदो छो, तो तमे नियंत्रण मेडवो छो अने तेनी दिशाने प्रभावित करी शको छो. रवी ये आना पर विचार करेो अने पुछियू, हूँ जे बैकरी हस्तगत करी रहो छो, तेनी संपत्ती अने जवाबदारियों नूशू. हूँ तेनों हिसाब केवी रिते करी शको. उत्तम प्रश्न रवी. शिक्ष के आगड कहिू. जारे तमे अन्या व्यवसाई हस्तगत करो छो, त्यारे तमारे हस्तगत करेल ओरखी शकाई तेवी असक्यामतों अने संपादन तारीखे तेमना वाजबी मुल्यों पर धारवामा आवेली जवाबदारियों ने ओरखवी आवशक छे. आ प्रक्रियाने एकाउंटिंग नी खरीदी पद्धती तरीके ओडखवामा आवे छे. दाखला तरीके जो अन्या बैकरी पासे साधनों, इन्वेंटरी अने लीस करार होए, तो तमारे संपादन समय आ संपत्तियों अने जवाबदारियों ना वाजबी मुल् जरूर पढशे. रवीनी उत्सुकता वधी. जो असकयामतोंनों वाजबी मुल्य में बैकरी माटे चुकवेल खरीद किम्मत करता वधी जाए, तो शू ठाए. शिक्ष के समझाव्यू के, जो प्राप्त करेली चोखी संपत्तिनों वाजबी मुल्य खरीद किम्मत करता वध जाए, तो तमारी पासे नकारात्मक सद्भावना नामनी परिस्थिती होई शके छे. आवा किस्साओं मां तमारे सचोट्ता सुनिश्चित करवा माटे असकयामतों अने जवाबदारियोंना वाजबी मुल्योंनू फरीथी मुल्याकन करवानी जरूर पढशे. जो के सामान रिते, जारे तमे कोई व्यवसाई हस्तगत करो छो, त्यारे खरीदीनी किम्मत कोई पर सद्भावना सहित समग्र व्यवसाईना मुल्य पर आधारित होई छे. आ चोखी और खी शकाय तेवी असकयामतों ना वाजबी मुल्य करता खरीदी किम्मतना वधाराने दर्शावे रवी एक प्षण विचारियूं. तो गुडविल एक प्रीमियम जेवू छे जे हुँ हस्तगत करेल बैकरीनी प्रतिष्ठा अने ग्राहक वफादारी माटे चुकवू छू. बराबर रवी. शिक्षके खात्री आपी. गुडविल व्यवसाई हस्तगत करवाना अमूर्त लाभोंने प्रतिबिम्बित करे छे, जेम के तेनी ब्रांड मुल्य, ग्राहक संबंदों अने तमे प्राप्त करवानी अपेक्षा राखो छो. इन एस 103 हेठर तमारे वार्षिक क्षती माटे सद्भावनानू परिक्षण करवानी पन जरूर पडशे, जेनो अर्थ एछे के तेनी वहन्नी रकम तेनी पुनाप्राप्ति पात्र रकम करता वधी गई छे के केम तेनू मुल्यांकन करवू. जेम जेम पाठ पूरो थयो तेम रवी ने बिजनेस कॉम्बिनेशन नी विभावना विशे प्रबुद्ध लागियू. ते हस्तगत करनार ने ओडखवा, असकयामतो अने जवाबदारियोंने ओडखवा अने सद्भावना माटे हिसाब आपवानू महत्व समझता हता. तो बीजो धन्दो मेलवगो ए मात्र संख्याओ विशेज नथी परंतु तेनी पाचर ना मुल्यने समझवा माटे पड़ छे. तेने पुछिऊं, चोककस रवी, शिक्ष के जवाब आपयों, एक सफण व्यापार सयोजन माटे नाणाकिय अने व्युहात्मक बनने पासाओनी कारजी पूर्वक विचारना जरूरी छे. इन्द S103 नुँ पालन करीने तमे खात्री करीशको छोके तमारा नाणाकिय निवेदनों समपादननी असरने चोककस रिते प्रतिबिम्बित करे छे, हितधारकोने स्पष्टता प्रदान करे छे. जेम जेम वर्ग समाप्त थयो, रविये इन्द S103 नी व्यापक समझ साथे सशक्तिकरणनी लागणी छोड़ी दिधी. तेने समझायू के व्यवसाइक संयोजनमा नेविगेट करवामा नाणाकिय कुशर्ता अने व्युहात्मक अग्मचेती बन्नेनों समावेश ठाय छे. आ नवा ज्णान साथे रविये एक्विजिशन द्वारा तेनी बैकरी ना विस्तरणनी शक्यताओ अन्वेशन करवा माटे तैयार अनुभवियो, व्यवसाइक संयोजनोंनी जटिलताओने असरकारक रिते संचालित करवानी तेनी क्षमतामा विश्वास हतो. क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो. हुमफाडू बपोरे वर्गखंडनी बहार पांडडा हर्वेथी नाचता हता, रवी दिवसना पाठ विशे उच्सुक्ताना स्पार्क साथे प्रवेश्यों. तेमना शिक्षक, तेमनी आकर्षक वार्ता कहवा माटे उजववामा आवे छे, ते इंद S104 नी जटिल दुनियामा जोवा माटे तैयार हता, जे वीमा करार पर ध्यान केंद्रित करे छे. रवी स्थाई थयो, तेना शिक्षक आ जटिल विशने केवीरी ते प्रकाशित करशे ते जोवा आतूर. शिक्षके विद्यार्थियोंनों अभिवादन करता, तेने हसीने कहिऊ, शूप बपोर, दरेक ने. आजे, अमें वीमा करार ना आकर्षक ख्षेत्रनी शोध खोड करवा जई रहा छिए. चालो कल्पना करिये, रवी, तमें हमनाज नवी वीमा एजनसी खोली छे, अने तमें जे वीमा करार वेचो छो, तेनू एकाउंट केवीरी ते बनाव हुँ ते समझवा माटे तमें आतूर छो. आ द्रुष्य अमने इंड इस 104 ना सिद्धान्तोंने समझवा मां मदद करशे. रवी अंदर जुकी गयो, तिरसकार थयो. तो, सर, वीमा करार शू छे? शिक्ष के शरू करियू, वीमा करार ए वीमा दाता अने पॉलिसी धारक वच्चे नो करार छे, ज्या वीमा दाता प्रीमियम ना बदलामा अमुक जोखमों माटे पॉलिसी धारक ने वर्तर आपवानू वच्चन आपे छे. इन एस 104 हेठर, नाणाकिय निवेदनों मा आ करारों केवी रिते गणवामा आवे छे, ते ओडखु महत्वपूर्ण छे. रविये हकार मां माथु हलाव्यू, वधू उंदार मां जवा मांग्यू. आ कॉंट्राट्स विशे मारे समझवानी जरूर होई तेवा मुख्य घटकों कया छे. सरस्प्रश्ण, रवी, शिक्षके उत्साह पूर्वक जवाब आपयों. घटा मुख्य पासाओ ध्यान मां लेवाना छे. प्रथा, तमारे नक्की करवू जोईये के करार वीमा करार नी व्याख्या ने पूर्ण करे छे केकें. आमा मुल्याकर्णों समावेश ठाय छे, केशू करार नौंधपात्र वीमा जोखम ने पॉलिस इधारक पासे थी वीमा कम्पनी ने ट्रांस्फर करे छे. जो ते करे छे, तो ते इंद S104 हेठण वीमा करार तरीके लायक ठरे छे. वधू जानवा आतुर रविये हाथ उचो करेू. हूँ पॉलिसी धारको पासे थी जे प्रीमियम मेरवे छे, तेने हूँ केवी रिते मापी शकू. तमे पॉलिसी धारको पासे थी मेरवता प्रीमियम ने शरुवात मा जवाबदारियों तरीके ओडखवामा आवे छे, कारण के तेओ कवरेज प्रदान करवानी तमारी जवाबदारीनों प्रतिनिधित्व करे छे. समय जता, तमे आ प्रीमियम ने आवक तरीके ओडखशो, परन्तु आ प्रक्रियामा ते करारों साथे संक्रायला अपेक्षित भावी दावा अने खर्चनों अंदाज काढवानों समावेश थाई छे, शिक्ष के समझावियों. रवीनी उत्सुकता वधी. दावाओ विशेशू. हुँ तेमनों हिसाब केवी रिते करी शकू. दावाओ वीमा करारनू एक महत्व पूर्ण पासू छे, शिक्ष के चालू राख्यू. तमारे पॉलिसी धारकोंने चुकववामा आवनार अपेक्षित दावाओनों अंदा प्रक्रिया निर्णायक छे कारण के ते तमारा नाणाकिय निवेदनोंने असर करे छे. तमे करेला दावाओ माटे जवाबदारी ने ओडख्षो परन्तु हजू सुधी चुकवणी करवामा आवी नथी, जेने दावाओनी जवाबदारी तरीके ओडख्वामा आवे छे. रवी ए पुछता पहला एक प्षण माटे विचारियों, जो एकत्र कराएलू प्रीमियम चुकववामा आवेला दावा करता वधी जाय तो शू ठाए. हूँ तेनों हिसाब केवी रिते करी शकू. उत्तम प्रश्न रवी शिक्षके जवाब आपयो. आवा किस्साओं मा एकत्रित करेल प्रीमियम अने चुकवेल दावा वच्चेनों तफावत तमारा नफामा फारो आपे छे. जो के तमारे भविश्यना दावाओ अने खर्चाओं माटेनी संभवित्ताने पड ध्यानमा लेवी जोईए, जेना कारणे तमे आ अनिश्चित्ताने आवरी लेवा माटे अनामत जारवी राक्षो. आ अनामतो विमादातानी तेनी भावी जवाबदारियोंने पूर्ण करवानी क्षमताने सुनिश्चित करवा माटे जरूरी छे. रविये ध्याथी साम्डियू सम्कूर्ण चित्रने समझवानी इच्छा थी. शु आ विमा करारों अंगे मारे कोई चोक्कस जाहिरात करवानी जरूर छे. हाँ, खरेखर छे, शिक्षके खात्री आपी. ऐस 104 माटे तमारे तमारा विमा करारों विशेनी व्यापक माहिती जाहेर करवी जरूरी छे. जेमा जोखमों नी प्रकृती अने हद, दावाओना अंदाज माटे वप्राती पद्धतियों अने आवक ने ओडखवा माटेना आधारनों समावेश थाई छे. आ जाहेरातों हिद्धारकों ने तमारी विमा एजनसी नी नाणा की अस्थिती अने कामगीरी समझवामा मदद करे छे. जेम जेम वर्ग आगण वधतों गयो तेम तेम रवी वीमा करारनी जटिलताओ थी वधूने वधू आकर्शित थतों गयो. तेम ने समझायू के वीमा नी दुनिया मात्र पॉलिसी ओ वेचवा माटे नथी पन जोखमोनू संचालन करवा अने पारदर्शिता सुनिश्चित करवा विशेपण छे. तो मारी एजंसी ने सफलता पूर्वक चलाववा माटे वीमा करार समझवो महत्व पूर्ण छे तेने पुछिऊं। आनाथी पॉलिसी धार को अने रोकाण कारोंनों एकसर्खो विश्वास वदशे जे तमारी एजंसी नी सफलता माटे महत्व पूर्ण छे. जेम जेम पाठ पूरो थयो रविये इंद एस एकसो चार मी उंडी समझण साथे सशक्तिकरणनी लागणी छोड़ी दिधी. तेने वीमा करार प्रीमियम अने दावाओनू अनुमान केवी रिते करवू अने जाहिरातनी आवशक्ताओनू पालन सुनिष्चित करवू ते समझ्जिव। आ नवा ग्न्यान साथे रवीने विमानी रोमान्चक दुनियामा नेविगेट करवा माटे तैयार लाग्यों, तेनी नवी एजंसी नी जटिलताओने असरकारक रिते संचालित करवानी तेनी क्षमतामा विश्वास हतो। क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक तड़कावारी बपोरे, जारे पक्षियों बहार आनंद थी किलबलाट करता हता, त्यारे रवी तेना वर्गखंड माँ प्रवेश्यों, तेना शिक्ष के आजना पाठ माटे शू तैयार करियू छे ते जानवा आतूर। तैमना मनमोहक वार्ता कहवा माटे प्रख्यात शिक्षक इंद S105 नी विभावना समझाववा माटे तैयार हता, जे वेचान माटे राखवा माँ आवेली बिनवर्त मान असक्यामतों अने बंद करायली कामगीरी साथे संबंधित छे। आ जटिल विशय वार्ता द्वारा केवीरी ते प्रगट थशे ते जोवा माटे उत्सुक बनीने रविये पोतानी बैठक लिधी। शिक्ष के शरुवात करतानी साथे ज विध्यार्थियोंनू हार्दिक स्वागत करियूं। शुप बपोर दरेक ने आजे अमें नाडाकिय रिपोर्टिंग ना एक निर्णायक पासाने अन्वेशन करीशू ऐस एक सो पांच। चालो कल्पना करिये रवी तमें सफ़र उत्पादन व्यवसायना मालिक छो। जो के तमें तमारा एक विभाग ने वेचवानू नक्की करियू छे। जे विशिष्ट साधनों नू उत्पादन करे छे। आ परिस्थिती अमने वेचाण माटे राखवामा आवेल बिनवर्तमान असकयामतों पाचरना सिद्धान्तों ने संजवामा मदद करशे अने कामगीरी बंद करी देशे। रवी अंदर जुकाव्यों दृश्य जोईने तिरस्कृत थयो। साहेब बिनवर्तमान असकयामतों वेचाण माटे राखवानों अर्थ शू छे। शिक्ष के समझाव्यों बिनवर्तमान असकयामतों सामान्य रिते लामबा गाडानी असकयामतों होई छे जेने व्यवसाई एक वर्ष थी बधू समय माटे राखवा मांगे छे। जेम के इमार्तों अने मशीन ही, जो के जारे कोई कंपनी आ असकयामतों वेचवानू नक्की करे छे, त्यारे ते इंद S105 हेठर वेचाण माटे राखवामा आवेल तरीके वर्गिक्रूत करवामा आवे छे. आरिते वर्गिक्रूत करवामा आवेली संपत्ती माटे, ते तेनी वर्तमान स्थिती मा तातकालिक वेचाण माटे उपलब्ध होवी जोईए अने ते अत्यंत संभवित होवी जोईए, के वेचाण एक वर्ष मा थशे, रविये माथू हलाव्यों, समझवा लाग्यों, तो ज कया पगला भरवानी जरूर छे। शिक्ष के कहिऊ, सवप्रथम तमारे ते विभाग साथे संक्डायल संपत्ती नी वहन रकमनू मुल्याकन करवानी जरूर छे। जो वहननी रकम वाजबी मुल्य करता ओची किम्मत करता वधी जाय, तो तमारे क्षतीनी खोट ओरखवी पडशे। आनो अर्थ हे छे के तमारे तमारी बैलेंस शीट पर असक्यामतोनू मुल्य नीचे नी तरफ गोठव हूँ पडशे। वधू जानवा माटे उत्सुक र जवाब आपयो, बंद करायली कामगीरी माथी नफो अत्वा नुकसान तमारा आवक निवेदनमा अल्गती रजु करवू आवश्यक छे। विशिष्ट साधन विभाग नुकसान पेदा करी रहियू हतू, तो तमे तमारा मुख्य व्यवसाईनी नाणा किय स्थिती दर्शाववा माटे ते नुकसान ने अल्गती जाहेर करशो। रविये पुछता पहला एक प्षण माटे विचारियू, जो वेचार माँ अपेक्षा करता वधू समय लागेतो। शूहू असकयाम्तों नी जान केवी रिते करूते बदलाय छे। सारू प्रश्न शिक्ष के जवाब आपयो। जो वेचार माटे राखवामा आवेल माटेना मापदंडों हवे पूरा थता न थी, तो तमारे ते असकयाम्तों ने बिनवर्त मान असकयाम्तों मा फरीथी वर्गीक्रूत करवानी अने तेमनी वहन रकम अथवा वाजबी मुल्यना नीचा स्तरे मापवानी जरूर पढशे आ पुना वर्गीकरण तमारी कामगीरीनी चालू प्रकूती ने प्रतिबिम्बित करे छे अने सचोट रिपोर्टिंग सुनिश्चित करे छे रविये ध्यानपूर्वक साम्डियों समग्र प्रकूरियाने समझवानी इच्छा थी जारे हो डिविजन वेचवानू नक्की करू त्यारे मारे कोई चौकस जाहरातों करवी जोईए हाँ, खरे-खर शिक्षके पुष्टी करी अईस 105 ने वेचाण माटे राखवामा आवेल बिन्वर्तमान असक्यामतों अने बंद कामगीरी विशे विगतवार जाहरात नी जरूर छे तमारे बंद करायली कामगीरी नी प्रकृती वेचाण ना कारणों अने अपेक्षित नाणाकिय असर विशे माहिती प्रदान करवी आवश्यक छे आ तमारा नाणाकिय निवेदनों ना वप्राश करताओने तमारा निर्णेयों नी असरोंने समझवामा मदद करे छे जेम जेम पाठ आगर वधतो गयो तेम रवी वेचाण माटे राखवामा आवेली बिनवर्त मान असक्यामतों ना ख्याल्थी वधूने वधू आकरशित थतो गयो अने कामगीरी बंद करी दिधी तेमने समझायू के नाणाकिय एहवालना आ पासाओ तेमना व्यवसायना नाणाकिय स्वास्थ्यमा पारदर्शिता अने चोकसाई जाडवा माटे महत्वपूर्ण छे तो 12 उत्पादन व्यवसाय माटे आ असक्यामतों नी जान केवी रिते करवी ते समझवू महत्वपूर्ण छे तेने पुछिऊं। चोकस रवी शिक्षके खात्री आपी आईस 105 नू पालन करी ने तमे खात्री करी शको छो के तमारा नाणाकिय निवेद नो वेचाण नी असरने चोकस रिते प्रतिबिम्बित करे छे रोकाणकारों अने हिद्धारकों ने तमारा व्यवसायनी चालू कामगीरी विशे स्पष्टता प्रदान करे छे जेम जेम वर्ग समाप्त थयो तेम रविये इंड इस 105 विशे प्रबुद्ध लागणी छोडी दिधी तेने वेचान माटे राखवामा आवेली बिनवर्त मान असकयामतों नू वर्गीकरण केवी रिते करवू शतीना नुकसानने ओडख हुँ अने बंद कामगीरी नी अलग थी जान करवी ते समझीू आ नवा ज्ञान साथे रवी ने तेना उत्पादन व्यवसाय माँ डिविजन वेचवानी जटिलताओने नेविगेट करवा माटे तैयार लाग्यू रिपोर्टिंग आवशक्ताओने असरकारक रिते संचालित करवानी तेनी क्षमतामा विश्वास हतो क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक वाइबरंट बपोरे सूर्य वर्गखंडनी बारियों माथी गरम प्रकाश फैंकतो हतो, रवी बीजा ग्नानप्रद पाठ माटे उत्साहित अंदर गयो तेमना शिक्षक, तेमना वार्ता कहवाना कौशल्य माटे प्रक्ख्यात एक रश्प्रद विश्यनी शोध करवा माटे तैयार हता इंद S.106, जे खनीच संसाधनों नी शोध अने मुल्यांकन पर ध्यान केंद्रित करे छे रवी तेनी बैठक पर स्थिर थयो, ते जोवा माटे आतूर हतो के तेना शिक्षक आ जटिल ख्याल ने एक आकर्षक वार्तामा केवी रिते वणशे शिक्षके स्मित साथे वर्गने आवकार्ता तेने शरुवात करी शूप बपोर दरेक ने आजे आपने खनीच संसाधनोंनी दुनियामा साहस शरु करी शूँँँँँग कलपना करो, रवी, तमे किम्ती खनीजोंनी शोद करती खाणकाम कंपनीना मैनेजर छो तमारी मुसाफरी अमने इंदैस एकसो चाना सिद्धान्तोंने समझवामा मदद कर शे रवी नी आखो कुटुहल्थी चमकी खनीज संसाधनों नी शोध करवानों अर्थ शू छे सर शिक्ष के जवाब आपयो अन्वेशन मा प्रुथवी नी सपाटी नी नीचे मुल्यवान खनीजों शोध्वानों समावेश थाई छे आ प्रक्रिया मा खनीज ठापणों नी सद्धर्ता नक्की करवा माटे संशोधन सर्वेक्षणों अने ड्रिलिंग मा नोंदपात्र रोकाणनी जरूर छे 1916 हेठर आ अन्वेशन तबक का दर्मियान करवामा आवेल खर्च तमे तमारी संपत्ती माटे केवी रिते एकाउंट करो छो तेना माटे महत्व पूर्ण छे रवी आगर जुक्यो वधू जानवा आतूर तो हू आ संशोधन खर्चनों हिसाब केवी रिते करी शकू सरस प्रश्ण शिक्ष के उत्साह पूर्वक जवाब आपयो 1916 मुजब जो अमुक शर्तों पूरी थाय तो तमे आ संशोधन खर्चने मुडी बनाववानू पसंद करी शको छो खास करीने जो तमे एहु दर्शावी शको छो के तमे आर्थिक रिते सद्धर खनीज संसाधनों शोधी शक्षो तो पची तमे ते संशोधन खर्चने तमारी बैलेंस शीट पर संपत्ती तरीके गणी शको छो आने खर्चना मुडी करण तरीके ओलखवामा आवे छे रवी ने रस पड़ियो पड़ बीजो प्रश्न हतो जो संशोधन थी कोई खनीज संसाधनों न मले तोशू थशे शिक्ष के समझाव्यू के अन्वेशन सधर संसाधनों मा परिण्मतु नथी ते द्रुश्य नोंदपात्र छे आवा किस्साव मा तमारे तमारा नफा अने नुकसान निवेदन मा खर्च तरीके मुडीकृत खर्च लखवानी जरूर पडशे आ वास्तविक्ताने प्रतिबिम्बित करे छे के रोकान लाबदाई संसाधनों तरफ दोरी गयू नथी तमारा अन्वेशन प्रोजेक्ट्स नी सद्धर्तानों नियमित मुल्याकन करवू महत्वपूर्ण छे रविये प्रक्रिया विशे उंडों विचार करेू जो मने केटलाक आशास्पद संसाधनों मले तोशू हूं एकाउंटिंग साथे केवी रिते आगण वधी शकू शिक्ष के स्पष्टता करी एकवार तमे एक खनीच संसाधनने ओर्खी लोके जे आर्थिक रिते सद्धर छे तमे संशोधन्थी मुल्यांकन तरफ आगण वधो छो आमा वधू विगत्वार आकारणी अने विकास खर्चनों समावेश ठाई छे जेनों मुडीकरण पण करी शकाई छे तमारे ए निर्धारित करवानी जरूर पणशे के शू संसाधन नफाकारक रिते बहार काडी शकाई छे अने आ मुल्यांकन मूर्थ संपत्तीनी ओड़क तरफ दोरी शके छे रवीना मनमा उत्सुकता छवाई गई शुवा अन्वेशन अने मुल्यांकन खर्च अंगे मारे कोई महत्वपूर्ण जाहिरातों करवी जोईए हाँ, चौककस शिक्षके खात्री आपी अईस 106 आदेश आपे छे के तमे तमारी शोद अने मुल्यांकन प्रवृत्तियों विशे नौंदपात्र माहिती जाहिर करो आमा संसाधनों नी प्रकृती, तेनू मुल्यांकन करवा माटे वप्राती पद्धतियों अने आ अस्कयामतों ना मुल्यांकनने असर करी शके तेवी कोईपण अनिश्चित्ताओ विशेनी विगतोंनों समावेश थाय छे तमारी खाणकाम कामगीरी मां संक्रायला जोखमों अने तकोंने समझवा माटे हिद्धार को माटे पारदर्शिता महत्वपूर्ण छे जेम जेम पाठ चालू रहो तेम रवी इंद S106 नी गूचवणों थी वधूने वधू प्रभावित थयो तेने समझायू के खाणकाम कंपनीनी सफर्ता माटे संशोधन अने मुल्यांकन प्रवृत्तियों माटे एकाउंटिंग नू संचालन करवू जरूरी छे तो मारा खाण व्यवसाय माटे आ खर्चाओनू मुडिकरण अने मुल्यांकन केवी रिते करवू ते समझभू महत्वपूर्ण छे तेने वधता आत्मविश्वा साथे पुछिऊं बराबर रवी शिक्षके पुष्टी करी आइस 106 नू पालन करीने तमे खात्री करी शको छो के तमारा नाणाकिय निवेदनो तमारा खनीज संसाधनोंनी संभावनाने सचोट रिते प्रतिबिम्बित करे छे रोकाणकारो अने हित्धारको ने तमारी कंपनीना भविश्य विशे माहितगार निरणयों लेवामा मदद करे छे जेम जेम वर्ग समाप्त थयो तेव रविये इंद S106 नी उन्डी समझन साथे सशक्तिकरणनी अनुभूती छोड़ी दिधी तेने संशोधन खर्चनों हिसाब मुल्याकननों संचालन अने खनीच संसाधनों विशे जरूरी जाहिरातों केवी रिते पूरी पाडवी ते समझिऊ आ नवा ग्णान साथे रवीने खाणकाम उद्योगनी जटिलताओने नेविगेट करवा माटे तैयार लागिऊ खनीच संशोधन मा तेना भावी प्रयासोंना नानाकिय पासाओने असरकारक रिते संचालित करवानी तेमनी क्षम्तामा विश्वास हतो क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तेजस्वी अने खल भराटवारी बपोरे रवी तेना वर्ग खंड मा प्रवेश्यों दिवसना पाठ माटे आतूर तेमना शिक्षक जटिल विश्योंने मनमोहक वार्ताओं मा परिवर्तित करवा माटे जानीता हता तेओ एक नवो ख्याल रजु करवा माटे तैयार हता इंड S107 जे नाणा किया साधनों संबंधित जाहिरातों पर ध्यान केंद्रित करे छे रवी तेनी बैठक पर स्थिर थयो ते जानवा माटे उच्सुक हतों के वार्ता कहवा द्वारा आवशक विशय केवी रिते प्रगट थशे शिक्षके शरुवात करतानी साथे ज विद्यार्थियोंने तेमनी लाक्षणिक उश्मा साथे आवकार्या शुप बपोर दरेक ने आजे आपने नाणाकिय साधनोंनी रस्प्रत दुनिया अने जाहिरातोंना महत्व विशे जानीशुँ चालो कल्पना करिये के रवी अही एक विक्स्ती कम्पनी ना मुख्य नाणाकिय अधिकारी छे जे विविद नाणाकिय साधनों जेम के स्टोक्स, बॉन्स अने डेरिवेटिव्स मां सोधो करे छे आ द्रुश्य अमने इंद S107 समझवामां मदद कर छे कथन साम्ब्री ने रवी उत्सुक थयो नाणाकिय साधनों खरेखर शू छे सर शिक्ष के समझावियू, नाणाकिय साधनों एवा करार छे जे एक संस्था माटे नाणाकिय असक्याम्तों अने बीजा माटे नाणाकिय जवाबदारियों अथवा इक्विटी साधनों बनावे छे तेमा रोकड, स्टोक अने बॉंड जेवी असक्याम्तों नी विशार श्रेनी तेमज लोन अने डेरिवेटिव्ज जेवी जवाबदारियोंनों समावेश थाई छे असरकारक नाडाकिय व्यवस्थापन माटे आ साधनोंने समझुँ महत्व पूर्ण छे रविये माथु हलाव्यों माहिती ग्रहन करवानों प्रयास करयों तो हुँ आ साधनोंने लगती जाहिरातोंने केवी रिते मैनेज करी शकूं उत्तम प्रश्न रवी शिक्षके उत्साह पूर्वक जवाब आपयों आइस 107 माटे जरूरी छे के पारदर्शिता सुनिष्चित करवा अने नाणाकिय निवेदनोंना वप्राश करताओने तेमनी साथे संक्रायला जोखमोंने समझवामा मदद करवा माटे एकमों तेमना नाणाकिय साधनों विशे विगत्वार जाहिरातों प्रदान करे मुख्य नाणाकिय अधिकारी तरीके तमारे आ साधनोंनी प्रक्रुती हद अने जोखमों विशे माहिती प्रदान करवी आवश्यक छे रवी आगर जुक्यों वधू जानवा माटे उच्सुक मारे कया विशिष्ट जाहरातोंनों समावेश करवों जोईए शिक्ष के चालू राख्यू तमारे तमारा नाणाकिय साधनोंनू वाजबी मुल्य जाहेर करवों जोईए जे चोक्क समय तेमना बजार मुल्यनों स्नेपशोट पूरो पाडे छे बधूमा तमारे वरणव्वानी जरूर छे के तमे वाजबी मुल्यने केवी रिते मापो छो उप्योग मा लेवाती पद्धतियों अने कोई पड़ धारणाओ सहित आनाथी हिद्धार कोने ए समझवामा मदद मरे छे के जान करेल मुल्यों केवी रिते प्राप्त थया हता रवीनी आतुर्ता वधु घेरी बनी जोखमो विशेशूं हुँ तेनी जान केवी रिते करी शकूं उत्तम अवलोकन शिक्ष के जवाब आपयो तमारे credit risk, liquidity risk अने market risk सहीत नाणा किय साधनों साथे संक्रायला जोखमों जाहेर करवा जोईए दरेक प्रकारना जोखमों माटे तमारे समझाव हुँ जोईए के आ जोखमों केवी रिते संचालित थाय छे अने तमारा नाणा किय निवेदनों पर संभवित असर आ पारदर्शिता रोकाणकारो अने लेंडारोंने तमारी कंपनीना नाणाकिय स्वास्थ्यनों असरकारक रिते मुल्याकन करवानी मंजूरी आपे छे। शिक्षके खात्री आपी आइस एक सो साथ ने एक रिपोर्टिंग समयगाडा थी बीजा समयगाडा सुधी नाणाकिय साधनोंना मुल्याकन मां कोई पन नोंदपात्र फेर्फारों विशेपन जाहिरात मी जरूर छे। शिक्षके पुष्टी करी। आइस एक सो साथ अनुसार व्यापक जाहिरातों प्रदान करीने तमे तमारी कंपनीनी नाणाकिय स्थितीनी स्पष्ट समझना आधारे हित्धार कोने जानकार निर्णेयों लेवामा मदद करो छो। आ पारदर्शिता मात्र विश्वस्नियताज नहीं परंतु रोकाणकारों अने लेंदारों साथेना संबंधों ने पण मजबूत बनावे छे। जेम जेम पाठ पूरो थयो ते रविये इंद S107 नी जटिलताओ माते नवी प्रशंसा साथे वर्गखंड छोडी दिधो। ते पारदर्शिता अने जोखम व्यवस्थापन पर भार मुकता नाणाकिय साधनों संबंधित जाहरातोंनू संचालन केवी रिते करवू ते समझी गयो। आ ग्ञान साथे रवी ने तेनी भावी कंपणी ना नाणाकिय लेंड्सकेप ने नेविगेट करवा माते सशक्त अनुभवायों, महन्तू रिपोर्टिंग द्वारा हिस्सेदारों वच्चे विश्वास अने समझन केडववानी तेनी क्षमतामा विश्वास। क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माते शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक वाइब्रेंट बपोरे, रवी तेना वर्ग खंड मा गयो, तेना शिक्षक ना बीजा आकर्षक पाठनी अपेक्षाथी भर्पूर, जे तेनी वार्ता कहवानी कुशरता माटे प्रख्यात छे। आजे शिक्षक इंड एस 108 नी विभावनानों अनावरण करवा माटे तैयार हता, जे व्यवसाय मां ओप्रेटिंग सेग्मेंट्स पर ध्यान केंद्रित करे छे। वार्ता केवीरिते प्रगट थशे ते जोवा आतुर रवी तेनी बैठक पर बेसी गयो। गरम स्मित साथे शिक्षके वर्गने शुभेच्छा पाठवी। शुप बपोर दरेक ने। आजे अमें ओप्रेटिंग सेग्मेंट्स नी दुनियानों अन्वेशन करीशूं। कल्पना करो के रवी अही एक वैविध्यस भर कंपनीनों मैनेजर छे जे टेकनोलोजी, मैन्यूफेक्चरिंग अने रिटेल सहित बहुविद उध्योगों मां काम करे छे। आ द्रुश्य अमने इंद इस एक शुन्या आठ समझवामां मदद कर छे। रवी नी आखो रस्ती पहोडी थाई गई। ओप्रेटिंग सेग्मेंट बराबर शुचे, सर। शिक्ष के समझावियू, ओप्रेटिंग सेग्मेंट ए व्यवसाय नों एक भाग छे जे आवक पेदा करे छे अने खर्च करे छे, जेना संचालन परिणामोंनी नियमित पणे कंपनीना मैनेज्मेंट द्वारा समीक्षा करवामां आवे छे, जेथी सेग्मेंट ने फारववामां आवेला संसाधनों विशे निर्णै लेवामां आवे, अने तेनी कामगीरीनू मुल्यांकन करवामां आवे। ते हिद्धारकोंने तमारा व्यवसायना विविद घटकोंने समझवानी मंजूरी आपे छे, रवीये माथू हलावियो, ख्याल समझवा लागियो, तो मारा व्यवसायना कया भागो ओपरेटिंग सेग्मेंट तरीके लायक छे, तेहुं केवीरिते नक्की करी शकू, महान प्रश्न, रवी, शिक्षके जवाब आपेो, ऐस एक्सो आठ हेठड ओपरेटिंग सेग्मेंट चोककस मापदंडोंने पूर्ण करे छे, ते एवी प्रवृत्तियों मां रोकायल होवू जोईये जे आवक मेलवे छे अने खर्च करे छे, अने तेना परिणामोंनी कंपनीन मुख्य ओपरेटिंग निर्णे निर्माता द्वारा समीक्षा थवी जोईये, बधू मां सेग्मेंट्स मोटा भागे आंत्रिक संचालन एहवालोंना आधारे नोंधवामां आवे छे, जे कंपनी थी कंपनीमां बदलाई शके छे, रवी आगल जुक्यों, तिरसकार थयों आ ओपरेटिंग सेग्मेंट्स विशे मारे केवा प्रकार्नी माहिती जाहेर करवी जोईये, एक उत्तम पूछ परच शिक्ष के उत्साह पूर्वक जवाब आपयो, तमारे दरेक ओपरेटिंग सेग्मेंट्स विशे तेनी आवक, नफों के नुकसान अने असक्यामतों सहि आ माहिती हित्धार को ने समझवा मां मदद करे छे के कंपनी ना एकंदर प्रदर्शन मां विवित सेग्मेंट्स केवी रिते योगदान आपे छे तदु प्रांत, तमारे सेग्मेंट्स ने ओलखवा अने अलग करवा माटे वप्राता परिब्रो तेमज समय जता ते सेग्मेंट्स मां थता कोई पड़ फेरफारों पड़ जाहेर करवा जोईए रवी ये आ विचार पर विचार करयो जो मारी पासे एवा सेग्मेंट्स होई जे सारू प्रदर्शन न करी रहा होई तो मारा डिस्क्लोजर्स मां मारे तेने केवी रिते हैंडल करवू जोईए पारदर्शिता ए चावी छे रवी शिक्षके खात्री आपी जो कोई ओप्रेटिंग सेग्मेंट्स होई तो तमारे ते माहिती पण जाहेर करवी जोईए कोई सेग्मेंट शा माटे ओछु प्रदर्शन करी रह्यू छे अने ते पड़कारोंने पहुची वड़वा माटे तमारी पासे कोई पड़ व्यूरचना छे ते अंगे आंतरद्रुष्टी प्रदान करवी महत्व पूर्ण छे आनाथी रोकाणकारों अने हिद्धार कोने व्यवसायना एकंदर आरोग्यनु मुल्याकन करवामा अने जानकार निर्णयों लेवामा मदद मड़े छे रविये बीजो प्रश्ण कर्यों शू कोई अन्या महत्वपूर्ण जाहिरातों छे जेना विशे मारे जान होवी जोईए हाँ, खरेखर शिक्षके आगल कहिऊं आइस 108 एपन जरूरी छे के तमे कुल ओपरेटिंग सेग्मेंटों आवक नफो अथवा नुकसान अने नाणाकिय निवेदनों मा अनुरूप सर्वारों माटे असक्यामतों वच्चे समाधान प्रदान करो आखात्री करे छे के हिद्धार को जोई शके छे के सेग्मेंट नी माहिती कंपनीना एकंदर नाणाकिय एहवाल साथे केवी रिते सन्रेखित ठाई छे जेम जेम पाठ चालू रहो तें रवी इंद S108 नी जटिलताओ थी वधूने वधू आकर्षित ठतो गयो तेने समझायू के तेनी भावी कंपनी मा असरकारक संचालन अने रिपोर्टिंग माटे ओप्रेटिंग सेग्मेंट्स ने समझू महत्व पूर्ण छे तो मारा ओप्रेटिंग सेग्मेंट्स विशे स्पष्ट थवाथी रोकाणकारो अने हिद्धार को साथे विश्वास वधार्वामा मदद मढशे तेम ने पुछिऊं चौकस रवी शिक्षके पुष्टी करी आइस 108 नू पालन करीने तमे तमारा व्यवसायना विवित घटको मा मुल्यवान आंतरद्रुष्टी प्रदान करी शको छो पारदर्शितामा वधारो करी शको छो अने तमारी कंपनीनी कामगीरी विशे हिद्धार को ने माहितगार निर्णयो लेवामा मदद करी शको छो जेम जेम वर्ग पूरो थयो तेम रविय इंद S108 नी उन्डी समझन साथे सशक्तिकरणनी लागणी छोड़ी दिधी तेने पारदर्शिता अने प्रदर्शन व्यवस्थापनना महत्वने ओडखी ने ओपरेटिंग सेग्मेंट्स विशे नी माहिती केवीरी ते ओडखवी अने जाहेर करवी ते समझिव आ नवा ज्ञान साथे रविय विविद ओपरेटिंग सेग्मेंट्स अने एकंदर सफरतामा तेमना योगदान विशे हिस्सेदारोंने अर्थपूर्ण आंतरदृष्टी प्रदान करवानी तेमनी क्षमतामा विश्वास राखी ने वैविध्यस पर व्यवसाइनू संचा जटिलताओने नेविगेट करवा माटे तैयार अनुभवियों। इन्द S.109 के जे नाणाकिय साधनों साथे व्यवहार करे छे तेनी तपास करवा तैयार हता। वार्ता केवीरी ते प्रगट थशे ते जोवा आतुर रवी तेनी बैठक पर बेसी गयो। स्वागत स्मित साथे शिक्षके शरू करियू शूग बपोर दरेक ने। आजे आपने नाणाकिय साधनों नी दुनिया द्वारा एक साहस शरू करीशूँ। चालो कल्पना करिये के रवी अही एक सम्रुद्ध कम्पनीना मुख्य नाणाकिय अधिकारी छे जे विविद नाणाकिय साधनों जेम के लोन, रोकार अने देरिवेटिव्ज साथे व्यवहार करे छे. आ द्रुष्य अमने इंद S109 ने समझवामा मार्गदर्शन आपशे. रवीनी रुची जागी अने तेने पुछियू, सर, नाणाकिय साधनों खरे खर्शू छे. शिक्ष के जवाब आपयो, नाणाकिय साधनों एवा करार छे जे एक पक्ष माटे नाणाकिय असक्यामतों अने बीजा पक्ष माटे नाणाकिय जवाबदारियों अथवा इक्विटी साधनों बनावे छे. तेमा रोकर, स्टोक्स, बॉंड्स अने जटिल डेरिवेटिव्ज जेवी वस्तुओनी श्रेणी नो समावेश थाई शके छे. कम्पनी ना नाणाकिय स्वास्थ्यनू संचालन करवा माटे आ साधनों ने समझवू जरूरी छे. रविये माहीती ग्रहण करीने माथू हलावियू. ऐस एक्सो नव हेठड हुँ आ नाणाकिय साधनों माटे केवी रिते एकाउंट करी शकू. सरस प्रश्न शिक्षके उत्साह पूर्वक जवाब आपयो. ऐस एक्सो नव नाणाकिय साधनों ने वर्गी करूत करवा, मापवा अने ओडखवा माटे एक व्यापक मालखानी रुप्रेखा आपे छे. तमारे आ साधनों ने त्रण मुख्य वर्गी करणों मा वर्गी करूत करवानी जरूर छे, रुण मुक्ती खर्चे मापवामा आवती नाणाकिय असकयामतो, अन्य व्यापक आवक द्वारा वाजबी मुल्य पर मापवामा आवती नाना किय असकयामतो अने नफा अथवा नुकसान द्वारा वाजबी मुल्य पर मापवामा आवती नाना किय असकयामतो रवी आगळ जुक्यो तिरसकार थयो शू तमे समझावी शको छो के आ दरेक वर्गी करणनों अर्थ शू छे अल्बत शिक्षके चालू राख्यू रुन्मुक्ती खर्चे मापवामा आवती नानाकिय अस्कयामतो सामान्य रिते लोन अने प्राप्ति पात्र होई छे जेने तमे पाक्ती मुदत सुधी राखवा मागो छो आने तेमनी प्रारंभिक किम्मत बाद कोई पण मुख्य चुकवणी अने क्षती ना नुकसान पर मापवामा आवे छे बीजी बाजु अन्य व्यापक आवक द्वारा वाजबी मुल्य पर मापवामा आवती नानाकिय अस्कयामतो मा इकविती साधनों नो समावेश ठाई छे जेने तमे आरिते मापवानू पसंद करो छो ज्या सुधी संपत्ती वेच्वामा न आवे त्या सुधी वाजबी मुल्य माँ फेर्फार अन्य व्यापक आवक मा नोंधवामा आवे छे छेले नफा अत्वा नुकसान द्वारा वाजबी मुल्य पर मापवामा आवती नानाकिय अस्कयामतो ते छे के जे तमे वेपार माटे राखो छो जे मा वाजबी मुल्य मा फेर्फारोंने नफा अत्वा नुकसान मा सिधाज ओरखवामा आवे छे रवीये आ विशे उंडों विचार करेो जवाबदारियों विशे शुँ हुँ तेनों हिसाब केवी रिते करी शकू उत्तम प्रश्न रवी शिक्ष के जवाब आपेो नाडाकिय जवाबदारियों ने पड़ बे केटिगरी मां वर्गीक्रूत करी शकाई छे जे अमोर्टाईज खर्चे मापवामा आवे छे अने जे नफो अथवा नुकसान द्वारा वाजबी मुल्य पर मापवामा आवे छे नाडाकिय असकयाम्तों नी जेम्ज जो तमे कोई जवाबदारी स्थाई न थाई त्या सुधी राखवा मागता हो तो तमे तेने रूर्मुक्तीना खर्चे मापशो जो के जो तमे वेपार करी रहा छो अथवा ते वाजबी मुल्य पर नियुक्त करवामा आवे छे तो कोई पड फेरफारोंने नफा अथवा नुकसानमा ओरखवामा आवशे रविये बीजो मुद्दो उठाव्यों क्षती विशेशू ते आ मालखामा केवी रिते बंदबेसे छे क्षती निर्णायक छे शिक्षके खात्री आपी अईस एकसो नव हेठर तमारे नाणाकिय असकयामतो पर अपेक्षित धिराण नुकसाननों मुल्याकन करवानी आवशक्ता छे जे अमोर्टाइजड खर्चे अथवा अन्य व्यापक आवक द्वारा वाजबी मुल्य पर मापवामा आवे छे आमा संपत्तीना जीवन दर्मियान संभवित नुकसाननों अंदाज लगाववानों समावेश ठाई छे खात्री करवी के तमारा नाणातिय निवेदनों तमारा नाणातिय साधनों साथे संक्रायला कोईपन जोखमों ने प्रतिबिम्बित करे छे जेम जेम शिक्षके आ वर्गीकरणनों महत्व समझावियू तेम रवी ये मोटू चित्र जोवानू शरू करियू तो नाणाकिय साधनोंनों असरकारक रिते संचालन करवाथी मारी कम्पनीना नाणाकिय स्वास्थ्यने सुनिश्चित करवामा मदद मरशे बराबर रवी शिक्षके पुष्टी करी आईस एकसो नवनू पालन करी ने तमे चोक्कस नाणाकिय महिती प्रदान करी शको छो जे तमारा नाणाकिय साधनों साथे संक्रायला जोखमो अने तकोनू मुल्याकन करवा माटे हित्धारकोंने परवानगी आपे छे आ पारदर्शिता विश्वास ने प्रोच्साहन आपे छे अने जानकार निर्णै लेवामा मदद करे छे जेम जेम पाठ पूरो थयो तेम रविये इंड S109 नी नवी समझ साथे वर्गखंड छोड़ी दिधू तैने क्षतीना मुल्याकन ना महत्वने ओरखी ने विविद नाणाकिय साधनोंनू वर्गी करण मापन अने एकाउंट केवी रिते करवू ते समझिव आ ज्ञान साथे रविये तेमनी भावी कारकिर्दी मा नाणाकिय व्यवस्थापननी जटिलताओने नेविगेट करवा माटे तैयार अनुभवियो तेमनी कंपनीना नाणाकिय स्वास्थ्यने जारवी राखवानी तेमनी क्षमतामा विश्वास हतो अने हिस्सेदारोंने पारदर्शक माहिती पूरी पाडी हती क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो ते जस्वी अने तड़कावाडा दिवसे रवी उत्सानी भावना साथे तेना वर्ग खंड मा प्रवेश्यो ते जानतों हतो के तेना शिक्षक, तेनी वार्ता कहवानी क्षमताओ माटे प्रख्यात, तेने जटिल विभावनाओने समझवामा मदद करवा माटे फरीथी एक रस्प्रद वार्ता वणाच्छे आजनों पाठ इंद एस 110 विशे हतो, जे एकिक्रुत नाणाकिय निवेदनों पर ध्यान केंद्रित करे छे आ ख्याल केवी रिते रजु करवामा आवशे ते जानवा आतुर रवी तेनी बैठक पर स्थिर थायो हुमफाडू स्मित साथे शिक्षके वर्गने शुभेच्छा पाठवी, शुब बपोर, दरेक ने आजे अमें एकिक्रुत नाणाकिय निवेदनों नी दुनियामा प्रवास शरू करीशू आ ख्यालने समझवामा अमने मदद करवा माटे, चालो कल्पना करिये के रवी अही टेक इनोवेशन्स नामनी कम्पनी धरावे छे, जैडे ताजेतरमा अन्य बे कम्पनियोंने हस्तगत करी छे स्मार्ट गैजेट्स अने ग्रीन सॉल्यूशन्स रवी ए वार्ता साम्प्री ने उत्सुक थाई गयो तो मारी कम्पनियों माटे आनो अर्थ शू छे, सर शिक्ष के चालू राख्यू, जारे टेक इनोवेशन्स जेवी पेरेंट कम्पनी स्मार्ट गैजेट्स अने ग्रीन सॉल्यूशन्स जेवी एक अथवा वधू पेटा कम्पनियों हस्तगत करे छे त्यारे समग्र जूतनी नाणाकिय स्थिती अने कामगीरी नो साचो अने न्याई द्रुष्टिकोन रजू करवो आवश्यक छे आ ते छे ज्या इंद ऐस 110 अमलमा आवे छे, तमारे एकिक्रूत नाणाकिय निवेद नो तैयार करवानी जरूर छे रवी जिग्नासु हतो, एकिक्रूत नाणाकिय निवेद नो बराबर शू छे शिक्ष के समझाव्यू के एकिक्रूत नाणाकिय निवेद नो पित्रु कम्पनी अने तेनी सहायक कम्पनियोंनी नाणाकिय महितीने नाणाकिय निवेद नोना एक समूमा जोडे छे आ मात्र पेरेंट कम्पनी ने बदले समग्र जूतना नाणाकिय स्वास्थ्य अने कामगीरी नू स्पष्ट चित्र पूरु पाडे छे आ केम महत्वनू छे? रवी ए स्पष्टता मांगता पुछिऊं। महान प्रश्ण रवी शिक्ष के जवाब आपयो। रोकाण कारो लेंदारो अने नियमन कारो सहितना हिस्सेदारो माटे एकी क्रूत नाणाकिय निवेदनो निर्णायक छे कारण के ते जूतना एकंदर संसाधनों अने जवाबदारियों मां आंतर द्रुष्टी प्रदान करे छे ते तेमने समग्र एंटिटीनी नाणाकिय स्थिती नफा कारकता अने रोकड प्रवाहनू मुल्याकन करवानी मंजूरी आपे छे जे वधू सारी रिते जानकार निर्णेयों तरफ दोरी जाय छे रवीये माथू हलाव्यों समझवा लाग्यों हुँ आ एकिक्रूत नाणाकिय निवेदनों केवी रिते तैयार करी शकू सारू प्रश्न शिक्षके कहिऊ अईस 110 हेठर तमारे थोडा पगलाओ अनुसर्वानी जरूर छे प्रथम तमे जे पेटा कम्पनियोंने नियंत्रित करो छो तेने ओड़खो एटले के तमारी पासे तेमनी नाणाकिय अने संचालन नितियोंनू संचालन करवानी सत्ता छे नियंत्रण सामान्य रिते अस्तित्वमा छे जारे तमे 50 टकाथी वधू मतदान अधिकारो धरावो छो परंतु ते करारो अथ्वा अन्य व्यवस्थाओ थी पड उद्भवी शके छे रवी नजिक जुकी गयो आगर शू छे शिक्ष के चालू राख्यू एकवार तमे पेटा कंप्नियोंने ओळखी लो पछी तमारे तेमना नानाकिय निवेदनो पेरेंट कंप्नीना नानाकिय निवेदनो साथे जोडवानी जरूर छे आमा असकयामतो जवाबदारियों आवक अने खर्च जेवी समान वस्तुओ उमेरवानों समावेश ठाय छे बेवडी गणत्री टार्वा माटे पेरेंट अने पेटा कंप्नियों वच्चे ना वेचान जेवा कोई पण आंत्रक्पनी ग्यवारोंने दूर करवा ते निर्णायक छे रवी नी आँखो पहली थाई गई ते जरा जटिल लागे छे शू मारे कोई चोक्कस गोठवणों करवानी जरूर छे हा रवी खरेखर केटलाक महत्व पूर्ण गोठवणों छे शिक्षके खात्री आपी तमारे बिन्यंत्रण हीत माटे एकाउंट होवू आवश्यक छे जे माता पितानी मालिकी नी नहोई तेवी पेटा कंप्नीमा इकविटी ना भागनू प्रतिनिधित्व करे छे आ एकिक्रुत बैलेंस शीट अने आवक निवेदन मा देखाशे वधूमा संपादन समय करवामा आवेल कोई पड वाजबी मुल्य गोठवणों ने पड एकत्रीकरण प्रक्रियामा ध्यान मा लेवा जोईए तो जो हूँ प्रीमियम पर पेटा कंपनी खरीदू तो मारे ते संकलित निवेदनों मा प्रति बिम्बित करवानी जरूर छे रविये पुछिऊं बराबर शिक्ष के उत्साहत ही कहिऊं तमारे एक्विजिशन तारीखे पेटा कंपनी नी ओरखी शकाय तेवी असक्यामतों अने जवाबदारियों ना वाजबी मुल्य ने ओरखु आवश्यक छे चोक्की असकयामतों ना वाजबी मुल्य थी वधू चुकववामा आवेल कोई पर वधाराने एकिक्रूत नाडाकिय निवेदनों मा गुडविल तरीके नोंधवामा आवे छे रविये आ माहिती पर विचार करयो जो मारी पेटा कंपनियोंनी अलग-अलग एकाउंटिंग नितियों होई तोशूं बीजो मोटो मुद्धो रवी शिक्षके जवाब आपेओ एकिक्रूत नाडाकिय निवेदनों तैयार करती वखते तमारे ए सुनिष्चित करवू आवश्यक छे के पेटा कंपनियोंना नाडाकिय निवेदनों पित्रू कंपनीनी एकाउंटिंग नितियों साथे सन्रेखित करवा माटे गोठववामा आवे छे आ एकिक्रूत निवेदनों मां सुसंधत्ता अने तुल्नात मक्ता सुनिष्चित करे छे जेम जेम पाठ आगण वधतों गयो तेम रविये इंड एस 110 नू महत्व जोवानू शरू करियू तो नाणाकिय निवेदनोंने एकिक्रूत करी ने हुँ मारा जूतनी नाणाकिय कामगीरी नू संपूर्ण चित्र हितधारकोंने प्रदान करी शकू 24. रवी. शिक्षके पुष्टी करी. एकीकृत नाणाकिय निवेदनों मात्र जूतनी साची नाणाकिय स्थिती नेच प्रतिबिम्बित करता नथी परंतु ते पारदर्शितामा वधारों करे छे अने हिस्सेदारों साथे विश्वास केर्वे छे. तेयों जोई शके छे के दरेक पेटा कंपनी पित्रु कंपनी नी एकंदर सफलतामा केवी रिते फालों आपे छे. जेम जेम वर्ग समाप्त थयो तेव रविये इंद S110 नी नक्कर समझ साथे सशक्तिकरणनी लागणी छोड़ी दिधी. तेने पेटा कंपनीोंने केवी रिते ओरखवी, एकिकरूत नाणाकिय निवेदनों तैयार करवा अने जरूरी गोठवनों केवी रिते करवी ते समझीू. आ ज्ञान साथे रविये तेमनी कंपनियोंना सामुहिक प्रदर्शन विशे हित्धार कोने अर्थपूर्ण आंतरदृष्टी प्रदान करवानी तेमनी क्षम्तामा विश्वास धरावता, जूत मालखामा नाणाकिय एहवालनी जटिलताओने नेविगेट करवा माटे तै अपेक्षा साथे उग्राईने तेना वर्ग खंड मा गयो। तेमना शिक्षक तेमनी आकर्षक वार्ता कहवानी तकनिकों माटे जाणीता छे अन्या मनमोहक पाठ प्रगट करवा माटे तैयार हता। आजे तेयों इंड ऐस 111 नू अन्वेशन करशे जे संयुक्त व्यवस् आजे अमें संयुक्त व्यवस्थानी दुनिया मा एक रोमांचक प्रवास शरू करवा जई रहा छिये। आ ख्यालने समझाववा माटे चालो कल्पना करिये के रवी अही युवा साहसिकोंनी टीम नो एक भाग छे जेमने पर्यावर्णने अनुकूल टेकनोलोजी सोल्यूशन्स पर ध्यान केंद्रित करीने इको टेक नामनो नवो व्यवसाई शरू करवा माटे साथे नक्की करियूं छे। चालो तमारा इको टेक सहसनी मदग थी आ दरेकनो अन्वेशन करिये। रवी आगर जुक्यों माहिती ग्रहन करवा तैयार हतो। सैयूक्त ओप्रेशन केवी रिते कार्य करे छे। कल्पना करो के तमे अने तमारा भागीदारो सैयूक्त रिते नवी सोलर पैनल टेकनोलोजी विक्साववानू नक्की करो छो। दरेक भागीदार साधन सामगरी अने निपुर्ता जेवा संसाधनोनू योगदान आपे छे अने तमे योगदान आपेला संसाधनोना आधारे सिधा नफा अने नुक्साननी वहेचनी करो छो। रस्प्रद लागे छे रविये कहिऊं तो हूं मारा पोताना नाणाकिय निवेदनों मा आ प्रोजेक्ट माथी असक्यामतो जवाबदारियों अने आवकना मारा हिस्सानी जान करिश। बराबर शिक्षके खात्री आपी ऐस 111 हेठर तमे संयुक्त कामगीरी नी असक्यामतो अने जवाबदारियों नो तमारों हिस्सो तेमज पेदा थैली आवक अने खर्चना तमारा प्रमानसर हिस्साने ओडखशो। आ खात्री करे छे के नाणाकिय निवेद नो कामगीरी मा तमारी संदोवणी ने चौक्कस रिते प्रतिबिम्बित करे छे। रवी ए एक प्षण माटे आ विचार्यूं अने संयुक्त साहसो विशेशूं तेओ केवी रिते अलग पड़े छे। उत्तम पूछपरच रवी शिक्षके खुश थाईने कहिऊं। सयुक्त साहसमा पक्षो पासे व्यवस्थानी चोखी संपत्तीनों अधिकार छे। आमा सामान्य रिते एक अलग कानूनी एंटिटी बनाववानों समावेश थाय छे। जेम के भागीदारी अथ्वा मर्यादित जवाबदारी कंपनी। धारो के तमे अने तमारा भागीदारो ग्रीन टेकनोलोजी उत्पाद नो विक्साववा अने वेचवा माटे इको इनोवेशन्स नामनी नवी कंपनी स्थापवानू नक्की करो छो। अहीं इको इनोवेशन्स एक अलग एंटिटी बनी जाय छे। अने तमारा माना दरेक तेमा शेर ना मालिक हशे। तो हुँ मारा पोताना नाणाकिय निवेदनों मा इको इनोवेशन्स नी असक्यामतो अने जवाबदारियों नी सिधी जान नहीं करू रविये स्पष्टता माटे पुछिऊ। साचु शिक्षके पुष्टी आपी। तेना बदले तमे इकविटी पद्धती नो उप्योग करीने इको इनोवेशन्स मा तमारा रोकाण माटे हिसाब करशो। आनो अर्थ है छे के तमे शरुवात मा तमारा रोकाणने किम्मते ओरखी शक्षो। अने त्यार बाद तमे संयुक्त साहसना नफा अथवा नुकसानना तमारा हिस्साने प्रती बिम्बित करवा माटे तमारा रोकाणने समायोजित करशो। रविये आ विशे उंडो विचार कर्यो। जो संयुक्त साहस नफों करे अथ्वा नुकसान करे तो शू थाई छे? सारो प्रश्ण शिक्ष के जवाब आपयो. जो इको इनोवेशन्स नफों करे छे, तो तमे नफाना तमारा हिस्सा द्वारा तमारा नाणाकिय निवेदनों मा तमारू रोकाण मुल्य वधार शो. तेना थी विप्रित जो तेने नुकसान थाई छे, तो तमे ते मुझब तमारू रोकाण घटाड शो. आ सुनिश्चित करे छे के तमारा नाणाकिय निवेदनों संयुक्त साहस मा तमारा रोकाण ना प्रदर्शन ने प्रतिबिम्बित करे छे. रवीये माथू हलाव्यू, ख्यालो साथे वदू आरामदायक अनुभव कर्यों. संयुक्त व्यवस्थानी जान करती वखते मारे ध्यान मा राखवानी कोई 24 जाहरातों छे. शिक्ष के समझाव्यू, हाँ, खरेखर महत्वपूर्ण खुलासाओ छे. ऐस 118 हेठर, तमारे जे संयुक्त व्यवस्थाओं मा तमे सामेल छो ते अंगेनी मुख्य माहिती जाहर करवानी आवशक्ता छे. जेमा व्यवस्थाओं नी प्रकृती असकयामतों नो तमारों हिस्सों, जवाबदारियों, आवक अने खर्च तेमज व्यवस्थाओं संबंधित कोईपण प्रती बद्धताओं नो समावेश थाई छे. संयुक्त कामगीरी अथ्वा सहसो मां तमारी संदोवणी ने समझवा माटे हिद्धार को माटे आ पारदर्शिता महत्वपूर्ण छे. जेम जेम पाठनों अंत आव्यों तेम, रवी ने इंड एस 111 विशे ग्णान थाईू. ते हवे संयुक्त कामगीरी अने संयुक्त सहसो वच्चे ना तफावतो नाराकिय निवेदनों मां तेमनी जान केवी रिते करवी अने जाहरातों मां पारदर्शिताना महत्वने समझ्या. आ नवा ग्णान साथे रवी ने तेमना भावी उद्योक्सासिक प्रयासो मां संयुक्त व्यवस्थानी जटिलताओने नेविगेट करवा मांटे सज्ज लाग्यू, विश्वास हतो के ते अन्या व्यवसारों साथेना सह्योगने असरकारक रिते संचालित करी शक्षे अने तेनी जान करी शक्षे। जे अन्या संस्थाओं मां रुचियोंनी जाहिरात पर ध्यान केंद्रित करे छे। आ जटिल विशय वार्ता द्वारा केवी रिते प्रगट थशे तेनी उत्सुक्ता साथे रवी तेनी बैठक पर स्थिर थयो। तेजस्वी स्मित साथे शिक्ष के विद्यार्थियोंने शुभेच्छा पाठवी शुब बपोर दरेक ने। आजे अमें नाडाकिय जाहरातोंनी दुनियानी शोध खोळनी सफर शरू करीशूं खास करीने इंड इस एकसो बार पर ध्यान केंद्रित करीने। आ ख्यालने वधू स्पष्ट करवा माटे चालो कल्पना करिये के रवी अहीं विविद्ध साहसो माँ खूब व्यस्त छे। इको टेक अने इको इनोवेशन साथे ना तेमना काम उपरांत तेमने अन्या बे कम्पनियों माँ पड रोकाण करियू छेह ग्रीन एनरजी सोल्यूशन्स अने सस्टेनेबल प्रोडक्ट्स कम्पनी। सामणताज रवी नो रस जाग्यों। मारा रोकाण माटे आनो अर्थ शू छे। सर। शिक्षके आगळ कहिऊ। उत्तम प्रश्न रवी। जेम जेम तमे आ कम्पनियों मा रोकाण करो छो। त्यारे तमारा माटे तेमा तमारी रुचियों जाहेर करवी जरूरी बनी जाय छे। खास करीने तमारा नाणाकिय निवेद नो तैयार करती वकते। इन्द ऐस एकसो बार हेठर तमारे अन्य एकमों मा तमारी रुचियों विशे केटलिक मुख्य जाहेरातों करवी जो ये। जे मां पेटा कम्पनियों सयुक्त व्यवस्थाओ अने सहयोगियों नो समावेश थाई शके छे। रविये भ्रमर घाली ने विचार ने समझवानों प्रयत्न करे। तो आ कम्पनियों विशे मारे बराबर शु जाहेर करवू जो ये। महान पूछपरच शिक्ष के जवाब आपयों तमारे दरेक एंटिटी मां तमारी रुची ना प्रकार विशे माहिती प्रदान करवानी जरूर पडशे जे मां तमें तेमनी साथेना संबंधों ना प्रकार सहित। दाखला तरीके शु ते पेटा कम्पनियों छे ज्या तमें नोंध पात्र नियंद्रन धरावों छो . संयुक्त साहसो ज्या तमे नियंत्रण शेर करो छो अथ्वा सहयोगियो ज्या तमारो नौंधपात्र प्रभाव छे परंतु नियंत्रण नथी। रविये माथु हलाव्यू, समझवा लाग्यू। अने हुँ केवी रिते निर्धारित करी शकू केशू नौंधपात्र प्रभाव बनावे छे। शिक्ष के समझाव्यू, सामान्य रिते जारे तमे कंपनी मां 20 टका अने 50 टका मतदान अधिकारो धरावो छो त्यारे नौंधपात्र प्रभाव होय छे। जो के अन्य परिब्रो जेम के बोर्ड ओफ डिरेक्टर्स मां प्रती निधित अत्वा निती निर्माणना निर्णयों मां भागिदारी पड़ ध्यान मां लेवा मां आवी शके छे। समझिऊ। तेथी मारे मारा डिस्कलोजर्स मां आ संबंधोंने स्पष्ट करवानी जरूर छे। रविये बिंदुओने जोडता कहिऊ। बराबर, शिक्षके खात्री आपी, तमारी रुचियोंना प्रकारनू वर्णन करवा उप्रांत, तमारे तमारा पोताना नानाकिय निवेदनों पर आ रोकाणोंनी नानाकिय असर पन जाहेर करवी आवश्यक छे। आमा पेटा कंपनियों, सयुक्त साहसो अने सहयोग्यों मा रोकाणोंनी वहन रकम विशे विगतो प्रदान करवानों समावेश ठाय छे। रवी विचार्शिल जोवा लाग्यों जो आ संस्थावनी नानाकिय माहिती मेळववाना मारा अधिकारों पर कोई प्रतिबंधों होए तोशु। सारी वात रवी शिक्ष के चालू राख्यू। जो तमे जेनी साथे संक्रायला छो, तेनी नाणाकिय कामगीरी अथ्वा स्थिती विशेनी माहिती मेलववानी तमारी क्षमता पर नियंत्रणों होए, तो तमारे ते पड जाहेर करवानी जरूर छे. आनाथी हिद्धार को माटे पारदर्शिता वधे छे, जे ओ निर्णै लेवा माटे तमारा नाणाकिय निवेदनों पर आधार राखे छे. अनुगूती थी रवीनी आँखो चमकी. ते थी आ जाहेरातोंनों उद्देश्य अन्य संस्थाओं मां मारी रुचियोंनू संपूर्ण चित्र प्रदान करवानों छे. चौकस शिक्ष के उत्साह पूर्वक जवाब आप्यों. ऐस एकसो बार नाणाकिय एहवाल मां पारदर्शिता अने जवाबदारी पर भार मुके छे. ते सुनिष्चित करे छे के रोकाण कारो लेंदारो अने नियमन कारो सहितना हित्धार कोने अन्य संस्थाओं मां तमारी रुचियों विशे संबंधित माहितीनी एकसेस छे. आनाथी तेओने तमारी एकंदर व्यवसाईक कामगीरी ना नाणाकिय स्वास्थ्य अने कामगीरी नूं मुल्याकन करवामा मदद मड़े छे. रवीनो आत्म विश्वास वधतो गरो तेम क्लास चालू रहो. मारी रुचियों विशे मारे बीजूशू जाहेर करवानी जरूर छे. शिक्ष के समझावियों तमारे आ हितोनी नाणाकिय कामगीरी पड़ जाहेर करवी पडशे. उदाहरन करीके जो तमारा सहयोगियों अथ्वा संयुक्त साहसो नौंद पात्र नफो अथ्वा नुकसान पेदा करे छे, तो आ माहिती शामेल करवी आवश्यक छे. बधूमा, तमारी कंपनी अने आ संस्थाव वच्चे ना कोईपण व्यवहारो जाहेर करवा जोईये, कारण के ते बनने पक्षोनी नाणाकिय स्थिती ने असर करी शके छे. जेम जेम पाठ पूरो थयो तेम, रवी ने इन्द एस 112 नी स्पष्ट समझ साथे सशक्त लागियू. तेने नाणाकिय रिपोर्टिंग मा पारदर्शितानी आवशक्ताने ओड़खी ने अन्य संस्थाव मा तेनी रुचियो जाहेर करवानू महत्व समझियू. आ ज्ञान साथे रवी तेना रोकाणोंनी जटिलताओने नेविगेट करवा माटे वधू सारी रिते तैयार हता अने खात्री करो के तेने तेना नाणाकिय निवेदनों मा विश्वास अने जवाबदारी ने उत्तेजन आपती वखते, तेना व्यवसाई 600 विशे हिस्सेद आर्थपूर्ण आंतरद्रुष्टी प्रदान करी। क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक तड़कावारी बपोरे रवी तेना वर्ग खंड मा प्रवेश्यों, ते जानवा माटे आतू स्वभाव माटे जानीता, विध्यार्थियोंने इंड इस 113 नी जटिल दुनियामा मार्गदर्शन आपवा तैयार हता, जे वाजबी मुल्य मापन पर ध्यान केंद्रित करे छे। शूब बपोर, दरेक ने। आजे अमें वाजबी मुल्य मापन नी रस्प्रद विभावनानी शोद करवा जई रहा छिये। आने वधू स्पष्ट करवा माटे, चालो कल्पना करिये के रविये हाल माज अही पैंटिंग माटेनी तेमनी प्रतिभा दर्शाववा माटे एक नानी आठ ग्यालेरी शरू करी छे। तेनी पासे घणी सुंदर आठवर्क छे, परंतु जारे ते तेने वेचे त्यारे तेनू मुल्य केवीरी ते नक्की करवू ते अंगे तेने खातरी नथी। शिक्ष के चालू राकता रविये ध्यान पूर्वक साम्रियू, हिसाबी नी दुनिया माँ वाजबी मुल्य ए एवी किम्मत तरीके व्याख्यायित करवा माँ आवे छे, जे मिलकत वेचवा माटे प्राप्त थशे अथवा मापणी नी तारीके बजार ना सहभागियो वच चे व्यवस्थित व्यवहार मा जवाबदारी ट्रांस्फर करवा माटे चुकवा मा आवशे, जारे तमे तमारी आटवर्क ना मुल्य नू मुल्याकन करशो त्यारे आ व्याख्या तमने मार्गदर्शन आपशे, तो, सर, हुँ मारा चित्रोनी वाजबी किम्मत केवीरिते नक्की करी शकु, रविये रसकूर्वक पुछिऊं। शिक्ष के जवाब आपयो, सरस प्रश्न रवी। इन दैस 113 हेठर वाजबी मुल्याने मापवा माटे त्रण मुख्य अभिगमो छे, बजारनो अभिगम, आवकनो अभिगम अने खर्चनो अभिगम। उदाहरन तरी के तमारी आर्ट गैलेरी नो उप्योग करीने आ दरेक अभिगमो नू अन्वेशन करिये। रवी आगर जुक्यो, माहिती ग्रहन करवा आतूर। बजारनो अभिगम शू छे। शिक्ष के समझावियो, बजारनो अभिगम समान असक्यामतो माटे अवलोक नक्षम बजार भावो पर आधार राखे छे। वाजबी किम्मत नो अंदाज काडवा माटे आ माहिती नो उप्योग करी शको छो। तार्किक लागे छे। रविये बूम पाड़ी। आवकना अभिगम विशेशू आवकनो अभिगम शिक्ष के विशद रिते जणावियों ते भावी रोकड प्रवाह पर आधारित छे जे संपत्ती उत्पन थवानी अपेक्षा छे। तमारा पैंटिंग्स माटे तमे अंदाज लगावी शको छो के समय जता तमारी आठ्वर्क वेच्वाथी तमे केटली आवक मेडववानी अपेक्षा राखो छो। ते भावी रोकड प्रवाह ने तेमना वर्तमान मुल्य पर डिसकाउंट करीने तमे तमारा चित्रों माटे योग्य मुल्य पर पहुँची शको छो। आ पद्धती नियमित आवक पेदा करती संपत्तियों माटे सारी रिते काम करे छे। रस्प्रद अने खर्चनों अभिगम शू छे। रविये पूछ परच करी तेनी जिग्नासा वधू उंडी थाई। शिक्ष के जवाब आपयो किम्मत नो अभिगम संपत्ति ने बदलवा अथवा पुनहुत पादित करवा माटे केठली रकम लेशे तेना पर ध्यान केंद्रित करे छे। तमारा किसा मा आनो अर्थ एछे के तमारी आर्टवर्क बनाववानी सामगरी अने श्रमना खर्चने ध्यानमा लेवू। जो तमने कोई चोक्कस पैंतिंग बनाववा माटे पाँच हजार रुपियानो खर्च थयो होए तो तमे आकडानो वाजबी मुल्य तरीके उप्योग करी शको छो जो तमे मानता होव के ते बजारमा संपत्तिना मुल्यने चोक्कस रिते प्रतिबिम्बित करे छे। रविये कॉंसेप्ट विशे वदू आत्मविश्वास अनुभवता माथू हलाविय। तेथी हुँ मारा चित्रोना मुल्यने श्रेष्ट रिते प्रतिबिम्बित करे तेवो अभीगम पसंद करी शकूँछू। बराबर शिक्ष के खात्री आपी जो के ए नौंधु निर्णायक छे के अभीगमनी पसंदगी डेतानी उपलब्धता अने संपत्तीना चोक्कस संजोगों पर आधारित होवी जोईए। बधु मां तमारे सुनिष्चित करवानी जरूर छे के वाजबी मुल्य मापन समय साथे सुसंदत छे अने तमारा नाणाकिय निवेदनों मां तेमने योग्य रिते जाहेर करो। बधु समझवा आतुर रविये हात पूचो करेो। मारी आठ्वर्क माटे कोई सक्रिय बजार न होई तोशूं। तो पच्छी हूं तेमनों वाजबी मुल्य केवी रिते मापी शकूं। शिक्षक हसी पड़्या एक वाजबी चिन्ता रवी। आवा किस्साओं मा तमारे मुल्याकन तक्नीकोनों उप्योग करवानी जरूर पड़ी शके छे जेमा बजार देता अने अन्य संबंधित माहितीनों समावेश थाई छे जेथी वाजबी मुल्य प्राप्त थाई। आ ते छे ज्या बजार अने चौकस संपत्तीनी उंडी समझण साथे व्यावसाइक चुकादों अमलमा आवे छे। जेम जेम पाठ चालू रहो तें रवी ने इंड एस 113 ना ज्ञान द्वारा सशक्त अनुभवाय। तेने तेनी संपत्तीना मुल्यनी सचोट जान करवामा वाजबी मुल्य मापनना महत्वने समझाय। तेनी खात्री करीने के ते तेनी आठ गैलेरी नी नाणा की अस्थिती ने पारदर्शक अने विश्वस्निय रिते रजू करी शके। छेव ते जेम जेम वर्ग पूरो थयो, शिक्ष के बधाने याद अपावियों, याद राखो, वाजबी मुल्य मापन मात्र संख्याओ विशे न थी, ते बजारनी गती शिल्ताने समझवा अने माहितगार निर्णेयों लेवा विशे छे। आ ज्नान साथे, तमे आत्म विश्वा साथे तमारी संपत्तीनू मुल्याकन करवानी जटिल्ताओने नेविगेट करी शक्षो। रविये ते दिवसे प्रबुध अनुभवता वर्गखंड माथी बहार निकलेओ, तेनी आठ गैलेरी माँ वाजबी मुल्य मापनना सिध्धान्तों लागू करवा माटे तैयार छे। ते सुनिष्चित करीने के ते तेनी प्रतिभानों प्रदर्शन करी शके अने तेना व्यवसायनों असरकारक रिते संचालन करी शके। क्रूपा करीने सूचनाओ मेडववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो। एक तेजस्वी सवारे, रवी तेना वर्गखंड माँ प्रवेश्यों, ते जोवा माटे आतूर हतो के तेना शिक्ष के दिवस माटे कयो अनोखो पाठ तैयार कर्यों हतो। तेमनी वार्ता कहवानी क्षमताओ माटे प्रख्यात, शिक्षक विध्यार्थियोंने इंद इस 114 ना जटिल विशय द्वारा मार्गदर्शन आपवा तैयार हता, जे नियमनकारी स्थगित खाताओ साथे व्यवहार करे छे। जेम जेम रवी तेनी सीट पर स्थिर थयो, ते आ विचार ने वार्तामा केवी रिते वणवामा आवशे तेनी उच्सुकता हती। गुर्ण मोर्निंग क्लास शिक्षके शरुवात करी, तेनी आँखो उच्साहती चमकी। आजे, अमें Regulatory Differal Accounts नी रस्प्रत दुनियानों अन्वेशन करीशूं। आ ख्यालने वधू संबंधित बनाववा माटे, चालो कल्पना करीए के रवी ताजेतर माज तेमना समुदायमा विजली सेवाओ प्रदान करवानों व्यवसाई शरू कर्यों छे। रवी ना कान उप्रया। विजली सेवाओ। ते रस्प्रत लागे छे। सर। शिक्षके आगल कहिँ। हां रवी। आ परिस्थिती मां तमने ग्राह को पासे थी तेओ जे उर्जा वापरे छे, तेना आधारे चार्ज लेवानी छूट छे। परंतु तमारी पासे अमुक नियमनकारी करारोपन छे जे तमने अमुक खर्चने स्थगित करवानी मंजूरी आपे छे। धारों के वाजबी किम्मतो सुनिश्चित करवा माटे तमे तमारा ग्राह को पासे थी केटिलू वसूल करी शकोचो तेनू नियमन सरकार करे छे। रवी ये माथु हलाव्यू परिस्थितीने चित्रित करवानों प्रयास कर्यों तो आ नियमनकारी विलंब केवी रिते कार्य करे छे। महान प्रश्ण रवी शिक्षके जवाब आपयो। आइस एकसो चौध हेठर नियमनकारी डिफ्रल एकाउंट्स नो उप्योग खर्च अने आवकने ओडखवा माटे करवामा आवे छे जे तमने तमारा व्यवसाईने संचालित करता नियमोंने कारणे मुल्तवी राखवानी मंजूरी छे। दाखला तरीके जो तमे तमारा विजडीना मालखाने सुधारवा माटे खर्चो उठावो छो परणतु ते खर्च माटे तमारा ग्रह को पासे थी तरतज वसूल करी शक्ता नथी कूरे तमे आ खर्चने नियमनकारी स्थगित खाता तरीके औरखी शको छो। रवी रसिक देखा तो हतो, तो जो हुँ मारा ग्राहको पासे थी, तरत ज चार्ज न लव तो पड़ हुँ आ खर्च रेकोर्ड करी शकूँ, बराबर शिक्षके पुष्टी करी, आ एकाउंटिंग ट्रीटमेंट तमने तमारा खर्चने अंते तमे जे आवक मेलवशो तेनी स साथे मैच करवानी मंजूरी आपे छे, ते खात्री करवामा मदद करे छे के तमारा नाणाकिय निवेद नो तमारी प्रवरुत्तियोंनी साची आर्थिक असर ने प्रतिबिम्बित करे छे, सर, तमे मने एक उदाहर आपी शको, रविये तेनी सीट पर आगळ जुकी ने पुछिऊं, चौककस शिक्ष के उत्साह पूर्वक जवाब आपेओ, चालो कहिए के तमे विजडी ग्रीड ने अपग्रेड करवा माटे 20 लाख रूपिया खर्चा छे, परन्तु नियमनकारी संस्था तमने ग्राहक शुल्क द्वारा आगामी पांच वर्ष मां आ खर्च वसुल्वानी परवानगी आपे छे, तमे तमारी बैलेंस शीट पर आ 20 लाख रूपिया ना खर्च ने रेगुलेटरी डिफ्रल एकाउंट तरीके ओर्खी शको छो, जेम जेम तमें तमारा ग्राह को पासे थी चुकोडियों एकत्रित करो छो तेम तमें धीमे धीमे आ रक्मने रेगुलेटरी डिफ्रल एकाउंट मा थी आवक तरीके तमारा आवक निवेदन मा ट्रांसफर कर शो तपका जोडता रवीनी आखो पहुडी थाई गई तो हुँ बतावी शकू छूके में आ खर्चो करया छे पड़ मारे मारा नफा के नुकसान ने तातकालिक असर करवानी जरूर न थी चौकस शिक्ष के जवाब आपयो जोके ए नौंधवू अगत्यनू छे के नियमनकारी स्थगित खातू फक्त त्यारेज मान्य होवू जो ये जो ते इंड एस एकसो चोद द्वारा निर्धारित चौकस मापदंडों ने पूर्ण करे आमा ते दर्शाव हू शामेल छे के खर्चनी वसुलात संभवित छे अने ते स्थगित संबंधित नियमनकारी द्वारा मन्जूर करवामा आवे छे सत्ता रविये एक प्षण माटे विचार करयो अने पची पुछियू जो नियमनकारी संस्था ते खर्चनी वसुलात विशे पोतानों विचार बदले तोशू थशे एक बीजो उत्तम प्रश्ण शिक्ष के जवाब आपयो जो नियमनकारी वातावरण बदलाय छे अथवा जो तमे नक्की करो छो के पुना प्राप्ती हवे संभवित नथी तो तमारे नियमनकारी स्थगित खातानी मान्यता रद करवानी जरूर पडशे आनो अर्थ हे छे के तमारे तमारा आवक निवेदन मा नुकसान ने ओडखवू पडशे नियमनकारी फेरफारों पर अपडेट रहेवू अने ते मुझब तमारा एकाउंट नू संचालन करवू आवश्यक छे जेम जेम पाठ आगर वधतो गयो तेम रवी ने इंद स 114 विशे वधूने वधू आत्मविश्वास अनुगवायो ते नियमनकारी मालखानू पालन करती वखते तेना विजडी व्यवसायनी नाणाकिय स्थिती ने सचोट रिते रजू करवा माटे नियमनकारी स्थगित खाताना महत्वने समझ्यो वर्गना अंत सुधी माँ शिक्ष के सारार्श आपयो याद राखो नियमनकारी स्थगित खाताओ तमारा जेवा व्यवसायोने भावी आवक साथे खर्चने मैच करवा दे छे नाणाकिय एवाल माँ पारदर्शिता अने न्याई पड़ानी खात्री करे छे आ प्रथा एवा उद्योगो माँ निर्णायक छे ज्या किमतो अने खर्चनी पुनप्राप्ती नक्की करवामा नियमनों महत्वनी भुमी का भजवे छे रविये ते दिवसे वर्गखंड माथी बहार निकया त्यारे तेने प्रबुद्ध अने नियमनकारी स्थगित खाताओ विशे मुल्यवान ग्नाथी सज्ज लागियूं ते आस द्धान्तोंने तेना विजडीना व्यवसायमा लागू करवा तैयार हतो तेनी खात्री करीने के ते तेनी कामगीरीने संचालित करता नियमोंनू पालन करती वखते नाणाकिय रिपोर्टिंग नी जटिलताओने नेविगेट करी शके छे क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तड़कावारी बपोरे रवी तेना वर्ग खंड मा गयो दिवसना पाठ माटे उत्साहती भर्पूर तेमना शिक्षक तेमनी अद्भूत वार्ता कहवानी कुशरता माटे जानीता हता, तेओ इंड ऐस एक सो पंदर नी गूँचमरों उघाडी पाडवा उत्सुक हता, जे ग्राह को साथेना करारोथी थती आवक पर ध्यान केंद्रित करे छे जेम जेम रवी तेनी बैठक पर स्थिर थयो, ते विचारवा लाग्यों के तेना शिक्षक आजटिल विशने केवीरिते जीवन्त बनावशे शूप बपोर, वर्ग, शिक्षके शरुआत करी, तेनी आँखमा चमक आवी आजे, अमें एक वार्ताना लेंस द्वारा आवक नी ओडख नी दुनियामा प्रवेश करीशूं कल्पना करो के रवी ये पोतानों मोबाईल फोन एसेसरीजनों बिजनेस शरू कर्यों छे अनोखा केस अने चारजर बनाववा अने वेचवानू रवी पोतानी आकाक्षाओ साथेना जोडान थी उत्सुक थाई गयो ते एक मजानों व्यवसाय लागे छे, सर खरे खर, ते छे, शिक्षके चालू राख्यू हवे, रवी आ उद्ध्योक साहसिक प्रवासनी शरूआत करे छे तेने तेना ग्राहको साथे करेला करारों माथी आवकने केवी रिते ओडखवी ते समझवानी जरूर छे 19.115 हेठर जारे सामान अथवा सेवाओनू नियंत्रण ग्राहकने स्थानांत्रित करवामा आवे त्यारे आवकने मान्यता आपवामा आवे छे अने आ पांचप ग्लानी प्रक्रिया द्वारा नक्की करवामा आवे छे तेना शिक्ष के प्रथम पगलू समझावियू तेम रविये ध्यान पूर्वक साम्रियू प्रथम पगलू ग्राहक साथेना करार ने ओडखवानू छे जड़ावी दईये के रवी ने एक स्थानिक स्टोर माथी सो मोबाईल फोन केस नो ओडर मड़ो छे आ ओडर एक करार बनावे छे कारण के ते किम्मत अने डिलिवरी समयरेखा सहित चोकस शर्तों नी रुपरेखा आपे छे समझी गयो साहेब आगलनों पगलू शू छे रवी ए पुछियू वधू जानवा माटे उत्सुक शिक्ष के समझावियू बीजू पगलू करार मां कामगिरीनी जवाबदारियोंने ओडखवानू छे आ किस सामा रवी ए केसोनी डिलिवरी करीने ओडर पूरो करवो पडशे जोके जो ते केसो माटे वोरंती आपवानू पड़ वचन आपे छे तो ते वोरंतीने अलग कामगिरीनी जवाबदारी गणवामा आवे छे कारण के ते ग्राहक ने वधारानू मुल्य प्रदान करे छे रवी ए माहीती ग्रहन करीने माथू हलावियू त्रीजू पगलू शू छे त्रीजू पगलू व्यवहारनी किम्मत नक्की करवानू छे शिक्ष के समझावियू रवी तेना उत्पादनों माटे आ रकम मेडववानी अपेक्षा राखे छे जो स्टोर सो केस माटे दस हजार रुपिया चुकववा सम्मत थाए तो आ व्यवहारनी किम्मत बनी जाए छे जो के जो रवी डिसकाउंट ओफर करे छे तो तेने तेने अंतिम किम्मत माँ ध्यान माँ लेवू जोईए रस्प्रद हुँ जो चुके आ केवी रिते काम करे छे रवी ये कहिऊं तेनो उत्सा वधी रहो छे शिक्ष के चालू राखिऊं जो रवी ना कॉंट्रेक्ट माँ केस अने वोरंती बन्ने नो समावेश ठाय छे तो तेने तेमनी एकल वेचान किम्मतोंना आधारे दरेक जवाबदारी माटे 10,000 रुपियानो एक भाग फालव हो पडशे आ खात्री करे छे के मान्यता प्राप्त आवक दरेक घटकना मुल्यने प्रतिबिम्बित करे छे वाह ते खूब विगतवार छे रविये कहिऊं अने अन्तिम पगलू शू छे अन्तिम पगलू ए आवक ने ओरखवानू छे जारे कामगीरीनी जवाबदारियों संतुष्ट ठाय छे शिक्षके कहिऊं तेमनों स्वर प्रोच्साहक छे एकवार रवी स्टोर पर केस पहँचाडे अने नियंत्रन स्थानांत्रित करे ते तेना नाणाकिय निवेदनों मा आवक ने ओरखी शके छे जो वोरंटी एक वर्ष सुधी लंबाय छे तो ते वोरंटी माटे नी आवक ने अल्ग थी ओरखशे कारण के ते समय जता ते जवाबदारी पूर्ण करे छे प्रक्रिया ने समझता रवी नी आखो पहुडी थाई गई तो हूँ क्यारे केसो डिलिवरी करूछू अने क्यारे हूँ आवक ने योग्यरिते ओरखवा माटे वोरंटी सेवाओ प्रदान करूछू तेनों ट्रेक राखवानी जरूर छे बराबर शिक्ष के खात्री आपी आ पाँचप गलाना मोडेल ने समझवा थी तमने खात्री करवामा मदद मरशे के तमारू नाणाकियर रिपोर्टिंग इन्ड S.115 साथे संदेखित छे तमारा व्यवसायना नाणाकिय प्रदर्शनने सचोट रिते दर्शाववा माटे योग्य आवक नी ओडख निर्णायक छे पाठ पूरो थता शिक्ष के भारपूर्वक कहिँ याद राखो रवी आवक ने ओडखवी ए मात्र नंबरो रेकोर्ड करवा माटे नथी ते अंतर्गत करारो अने तमारा ग्राहकोंने प्रदान करेल मुल्यने समझवा विशे छे आ ग्नान तमने तमारा व्यवसाई ने असरकारक रिते संचालित करवा माटे एक उद्योगसासिक तरीके सशक्त बनावशे इन ऐस 115 नी नवी समझ साथे रविये प्रेरित लागणी साथे वर्गखंड छोड़ी दिधो तेओ आ सिद्धान्तोंने तेमना मोबाईल फोन एसेसरीजना व्यवसाई मा लागू करवा माटे उत्साहित हता जेथी तेओ चोक्कस रिते आवकने ओरखी शके अने तेमना साहसनू स्पष्ट नाणा किया चित्र रजु करी शके क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक तेजस्वी बपोरे रवी तेना वर्गखंड मा प्रवेश्यों ते जोवा माटे आतूर हतो के तेना शिक्षक पासेशू मनमोहक पाठ छे तेमनी अनन्य वार्ता कहवानी कुशर्ता माटे प्रख्यात शिक्षक इंड एस एक सो सोल ना जटिल विशनू अन्वेशन करवा माटे तैयार हता जे लीज साथे संबंधित छे, जे अगावना इंड एस सत्तर ने बदले छे रवी आ ख्याल वार्ता द्वारा केवी रिते व्यक्त करवामा आवशे ते अंगे उच्सुक हता शूप बपोर, वर्ग, शिक्षके अभिवादन करियों, तेनो अवाज गरम अने आमंत्रित करियों आजे, आपने एक वार्ता द्वारा भाडा पट्टो विशे जानवा जई रहा छिए कल्पना करो के रवी तेना पडोश मा एक नानो काफे शरू करी रहो छे तेना काफे ने शरू करवा अने चलाववा माटे, तेने चलाववा माटे जग्यानी जरूर छे रवी नी रुची वधी गई कारण के तेने पोताने काफे ना मालिक तरीके दर्शाव्यों हतो तेने कई जग्यानी जरूर छे, सर शिक्ष के आगर कहिऊं, रवी ना काफे माटेनू परफेक्ट स्पोर्ट ए व्यस्त गली ना खूने एक अनोखी जग्या छे जो के प्रोपर्टी खरीदवाने बदले, रवी तेने पांच वर्ष ना समय गाळा माटे लीस पर आपवानू नक्की करे छे आ नेरणाय तेने तेना व्यवसाय ना अन्य पासाओ, जेम के साधनों अने इन्वेंटरी माटे तेना भंडोलने बच्चाववा माटे परवानगी आपे छे रविये लीजिंग नी व्यभारिकता समझी ने माथु हलावियू तो इन्द एस 116 केवी रिते अमलमा आवे छे इन्द एस 169 सार एछे के ते नानाकिय निवेदनों मा लीज ने केवी रिते गणवामा आवे छे तेमा नोंदपात्र फेरफार करे छे शिक्ष के समझावियू आ धोरण हेठर जारे रवी लीज एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर करे छे त्यारे तेने तेनी बैलेंस शीट पर उप्योग ना अधिकार अने लीज नी जवाबदारी ने ओडखवानी जरूर छे आ इन्द 27 थी अलग छे जा लीज ने ओपरेटिंग अथवा फाइनांस लीज तरीके वरगी कुरुत करवामा आवी हती शू तमे ते वधू समझावी शकोचो सर रविये रस्पूर्वक पुछिऊं अलबत अमारा किसामा रवी एकवार लीज पर सही करीले तेने भावी लीज नी चुकवणी ना वर्तमान मुल्यनी गणत्री करवी जोईये शिक्ष के विगतवार जणावियू चालो कहिए के वार्षिक लीज चुकवणी एक लाख रुपिया छे जे दर वर्ष ना अंते चुकववा पात्र छे रवी ए तेनी बैलेंस शीट पर कुल लीज जवाबदारी नक्की करवा माटे आ भावी चुकवणीयों मा छूट आपवी जोईये रवी नो भंवर सहेज रुवाटियू उप्योग ना अधिकार विशेशू शिक्ष के चालू राख्यू उप्योग नो अधिकार एसेच्स लीज नी मुदत दर्मियान लीजड जग्यानों उप्योग करवानों रवी नो अधिकार दर्षावे छे ते शरुआत्मा आ संपत्तीने लीज जवाबदारी जेटलीज रकम पर ओडखशे कोई पन प्रिपेड लीज चुकोणी अथवा प्रारंबिक सिधा खर्च माटे समायोजित आ आर्थिक वास्तविक्ताने प्रतिबिम्बित करे छे के रवी लीजनी अवधी माटे भाड़े आपेली जग्याने नियंत्रित करे छे ते अर्थपूर्ण छे रवीए ख्यालने समझवानी शरुआत करता कहिँ लीजनी मुद्धमा शू थाई छे महान प्रश्ण शिक्ष के जवाब आपयो जेम जेम समय पसार थाई छे तेम रवीए उप्योग अधिकारनी संपत्तीनू रुर्मुक्ती करवानी अने लीज जवाबदारी पर व्याज खर्चने ओडखवानी जरूर पढशे दर महीने ते उप्योग ना अधिकारनी संपत्तीना अवमुल्यन अने बाकी लीज जवाबदारी पर व्याज खर्च माटे जवाबदार रहे छे आ अभीगम खर्चनी मान्यताने ते समय गाड़ा साथे संद्रेखित करे छे के जेमा ते लीज माथी लाब मेवे छे तो आ मारा नाणाकिय निवेदनोंने केवी रिते असर करे छे रवीए पुछिऊं असर नौंध पात्र छे शिक्ष के भार पूर्वक जणाविऊं लीज मी जवाबदारी अने उप्योग ना अधिकारनी संपत्ती ने ओडखी ने रवीनी बैलेंस शीट तेनी नाणाकिय स्थिती ने वधू 24 रिते प्रतिबिम्बित कर शे तेनू काफे वधू लिव्रेज देखाशे जे दर्शावे छे के तेनी पासे संपत्ती अने अनुरूप जवाबदारी बनने छे वधूमा इन्द 116 हेठलनी आ नवी सार्वार कंपनीनी लीजिंग प्रवृत्तियों अंगे वधू पार्दर्शिता प्रदान करे छे जेम जेम पाठ आगण वधतो गयो तेम रवी इन्द 116 ना महत्वनी प्रशंसा करवानू शरू करियू तेथी लीजिंग मारा नफाकारकता अने नानाकिय गुणोत्तर ने असर करी शके छे खरूने तेने पुछियू चोकस शिक्ष के खात्री आपी आ धोरणने समझवा थी तमने असकयाम तो खरीदवा विरुद भाडा पट्टा अंगेना महितगार निर्णयो लेवामा मदद मरशे अने तमने तमारी नानाकिय स्थिती हिद्धार को समक्ष चोकस रिते रजू करवानी मंजूरी मरशे जेम जेम वर्ग समाप्त थयो शिक्ष के सारांश आपयो याद राखो रवी इंड एस 116 माथी मुख्य उपाड ए छे के ते लीज एकाउंटिंग मा पारदर्शिता अने जवाबदारी पर भार मुखे छे उप्योग अधिकार नी संपत्ती अने लीज जवाबदारी ने ओडखी ने तमे खात्री करशो के तमारा नाणाकिय निवेद नो तमारा केफे व्यवसाईनी वास्त विक्ताओंने चोकस रिते प्रतिबिम्बित करे छे लीज नी नवी समझण साथे रविये प्रेरित वर्गखंड छोड़ी दिधो लीज अने तेना नाणाकिय स्वास्थ्य पर तेनी असरोनो ट्रेक राखती वखते तेने तेना कैफे नू संचालन करवाना पड़कारों नो सामनो करवा तैयार अनुभवियो क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक हुमफारों बपोरे, रवी तेना वर्गखंड माँ चालयो गयो, तेना शिक्षक ना बीजा आकर्षक पाठ माटे उत्साहित हतो, जे तेनी वार्ता कहवानी क्षमता माटे जाणीतो हतो आजे, विशय हतो इंड एस 119 जे सेवा कंसेशन व्यवस्था साथे संबंधित छे रवी ने आतूर हतो के तेना शिक्षक आ जटिल ख्याल ने वार्तामा केवी रिते वणी लेशे शुप बपोर वर्ग शिक्षके अभिवादन करियों, तेमनू स्मित चेपी हतो आजे, अमें एक वर्णन द्वारा सेवा कंसेशन व्यवस्थानी शोध करीशूं चालो कल्पना करिये के रवी ये तेना समुदाहे मां एक सार्वजनिक उध्यान विक्साववा अने तेनू संचालन करवानों प्रोजेक्ट हात धर्यों छे रवीनी आँखो रस्ती पहोडी थाई गई एक उध्यान, ते मजा लागे छे खरे खर, ते छे, शिक्षके चालू राख्यूं आ संजोगो मां स्थानिक सरकारे रवीने सेवा कंसेशन व्यवस्था आपी छे आनो अर्थ ए छे के तेने 24 समयगाडा माटे पार्क विक्साववा, चलाववा अने जाडववानों अधिकार छे चालो कहिए के 20 वर्ष आ समय दर्मियान रवी जाहेर जन्ताने पार्क सेवाओ पूरी पाडशे जैम के जाडवनी, सुविधाओ अने मनोरंजन प्रवृत्तियों मोटी जवाबदारी लागे छे, रवीये माहिती ने आत्मसाथ करता कहिँ एकदम, जो के त्या एक केच छे, शिक्ष के समझाविऊ जारे रवी पासे पार्क चलाववानों अधिकार छे, तेम छता स्थानिक सरकार जमीन नी मालिकी जारवी राखे छे इन्द ऐस एकसो ओगणिस मुझब, रवीये तेना नाणाकिय निवेदनों मा आ व्यवस्थानों हिसाब आपवानी जरूर छे ठीक छे, पड़ ते केवी रिते करे छे, रवीये कुतुहल थी पुछिऊ शिक्ष के समझाविऊ, प्रथम पगलू ए सेवा छूट थी संबंधित नाणाकिय संपत्ती अथवा अमूर्थ संपत्ती ने ओडखवानूं छे जो सरकारे रवी ने पारक मां प्रवेश माटे वप्राश करताओ पासे थी चार्ज लेवानों अधिकार पुरो पाड़्यों होए, तो तेना थी आवक थाई छे आ किसामा रवी एक नाणाकिय संपत्ती ने ओडखवे जे वप्राश करताओ पासे थी रोकड प्रवाह मेडववाना तेना अधिकार ने प्रति बिम्बित करशे, जेम के प्रवेश्वी अने इवेंट्स माथी भाड़ानी आवक रवी ए कनेक्षन समझी ने माथू हलावियूं अने जो सरकार अमुक खर्च माँ सबसीडी आपे तोशूं महान प्रश्ण जो सरकार रवी ने पारक ना विकास ने तेको आपवा माटे बांधकाम अथवा संचालन अनुदान प्रदान करे छे, तो तेने एक अमुर्थ संपत्ती ने ओडखवीज जोईये, शिक्ष के स्पष्टता करी आ अमुर्थ संपत्ती सेवा कंसेशन व्यवस्था हेठर तेमने आपवा माँ आवेला अधिकारों नू प्रती निधित्व करे छे दाखला तरीके, जो सरकार रम्त नू मेदान बनाववा माटे भंडोर नू योगदान आपे छे, तो रवी तेनी बैलेंस शीट मा तेने अमुर्थ संपत्ती तरीके नौन्ध शे ते रस्प्रद छे, सर खर्चानू शू, रवी ये वधू पूछ परच करी, रवी पार्कनू संचालन करती वखते खर्च पण उठावशे, शिक्ष के समझावियू ऐस 119 मुझब, तेमडे आ खर्चों ने ओडखवानी जरूर पढशे कारण के तेओ करवामा आव्या छे उदाहरण करी के, जो ते पार्कनी जार्वणी माटे स्टाफ राखे छे अथवा साधन सामगरी खरीदे छे, तो आ खर्च तेना नफा अने नुकसान निवेदनमा प्रती बिम्बित थशे रवीये एक क्षण माटे विचारियू अने पच्छी पुछियू, आ मारी एकंदर नाणाकिय स्थिती ने केवी असर करे छे असर नौंध पात्र छे, शिक्षके कहियू नाणाकिय अने अमूर्थ असकयामतों ने ओडखी ने रवीनी बैलेंस शीट सेवा कंसेशन व्यवस्था माथी मेडवेला मुल्यनू स्पष्ट चित्र बतावशे बधूमा तेने सुनिष्चित करवानी जरूर पढ़शे के वप्राश करताफी अने अनुदान माथी तेनी आवकनी चोक्कस रिते जान करवामा आवी छे जे व्यवस्थानी आर्थिक वास्तविक्ताने प्रतिबिम्बित करे छे वाह, ते घणों विचारवा जेवू छे, रविये स्वीकारियूं, जो व्यवस्था समाप्त थाय तोशूं हूं तेनों हिसाब केवी रिते करी शकूं शिक्ष के चालू राख्यू, जारे सेवा हूटनी व्यवस्था समाप्त थाय छे, त्यारे रविये संपत्तीनी किम्मत अने बाकीनी कोईपण जवाबदारियोंने ध्यानमा लेवानी जरूर पडशे, जो तेने पार्कना विकासमा रोकान कर्यू होए, तो तेने मुल्यां कर्वू जोईए के शू ते ते खर्च वसूल करी शक्षे, नाडाकिय अथ्वा अमूर्थ संपत्तीमा बाकी रहेल कोईपण मुल्याने योग्यरिते गणवा जोईए, जेम जेम पाठ समाप्त थायो तेम शिक्ष के सारांश आपयो, याद राखो, रवी, इंड एस एक्स ओगणी सेवा हूट नी व्यवस्थामा पारदर्शिता पर भार मुके छे, खात्री करे छे के जाहेर क्षेत्र अने खांगी क्षेत्र नी संस्थाव बनने तेम ना अधिकारों अने जवाबदारियों माटे चौकस हिसाब आपी शके छे आ समझ तमने स्पष्ट नाणाकिय चित्र रजू करती वखते तमारा प्रोजेक्ट ने असरकार क्रिते संचालित करवामा सक्षम बनावशे सेवा राहत व्यवस्थाना नवा ग्ण्यान साथे रविये प्रेरित वर्गखंड छोडी दिधो तेमने उद्यानना संचालनना पड़कारने स्विकारवा माटे तैयार अनुभव्यों, खात्री करीके तेओ तेमना सहसना दरेक पासाओनों चोकस हिसाब आपी शके छे क्रूपा करीने सूचनाओ मेलववा माटे शेर करो, सब्सक्राइब करो, तिपणी करो अने बेल आइकोन दबावो एक सन्नी सवारे, रवी तेना वर्गखंड मा दाखल थयो, तेना शिक्षक पासे थी शिखवा माटे आतूर, जे तेना आकर्षक वार्ता कहवाना अभिगम माटे प्रख्यात हता आजे, विशय हतो इंड एस 120, जे सरकारी लोन माटे एकाउंटिंग पर ध्यान केंडरित करे छे रवी ए जानवा माटे उत्साहित हतो के केवी रिते तेना शिक्षक आविशने मनमोहक कथामा फेरवशे गुड मोर्निंग, क्लास शिक्षके अभिवादन करियों, तेमनों अवाज उत्साहती भरेलो हतो आजे, अमें एक वार्ता द्वारा सरकारी लोननी शोध करीशूं चालो कल्पना करिये के रवी नू तेना समुदाय माँ टकाउं बैकरी खोलवानू स्वपन छे आ साहस शरू करवा माटे तेने नाणा किया सहायनी जरूर छे, अने ते नाना उध्योगोंने प्रोचसाहन आपवा माटे रचायल सरकारी लोन माटे अरजी करवानू नक्की करे छे रवी अंदर जुकाव्यो दुरुष्य जोईने तिरस्कृत ठयो ते एक महान तक जेवू लागे छे, सर, परन्तु लोन केवी रिते काम करे छे शिक्ष के समझाव्यू, सरकार रवी नी अरजी मंजूर करे छे, अने तेने सामान्य करता ओछा व्याज दरे 5 लाख रुपियानी लोन आपे छे आ लोन तेने साधन सामगरी, घट को खरीदवा अने प्रारंभिक ओप्रेशनल खर्चने आवरी लेवा मां मदद कर छे जोके लोन नी शर्तों मां 24 शर्तों नों समावेश ठाय छे, जे रवी ये 5 वर्ष पछी लोन माफी माटे लायक बनवा माटे पूरी करवी आवश्यक छे लोन माफी ते केवी रिते काम करे छे, रवी ये पुछियू, तेनी उत्सुकता वधी गई सारो प्रश्ण 19.120 हेठर जारे रवी ने सरकारी लोन मडे छे त्यारे तेने तेने तेनी बैलेंस शीट पर जवाबदारी तरीके ओडखवी जोईए शिक्ष के विगतवार जणाविऊ लोननी रकम नाणाकिय जवाबदारीनू प्रतिनिधित्व करे छे अने तेने समय जता सामान्य रिते व्याज साथे तेने पाचु चुकव हुँ जोईए जोके आ लोन खास करीने उद्योक सासिक्ताने प्रोचसाहित करवा माटे बनाववामा आवी होवा थी जो अमुक शर्तों पूरी थायतों सरकार नीचा व्याज दर अत्वा संभवित माफी सहित अनुकुर शर्तों ओफर करी शके छे रवी ये माथु हलाव्यू ख्याल समझवा लाग्यू तो आ मारा हिसाब ने केवी रिते असर करे छे शिक्ष के चालू राख्यू एकवार रवी भंडोडनों उप्योग करवानू शरू करे पची तेने लोनना व्याज खर्चनों हिसाब राखो जो ये दर महीने ते चुकवणी करे छे ते तेना नफा अने नुकसानना निवेदनमा व्याज खर्चनी नौन्ध कर शे जो के जो ते लोन माफी ना मापदंडों ने पूर्ण करे छे तो ते लोन ना ते भाग ने सरकारी ग्रांट तरीके ओरखी शके छे रस्प्रद तोहूं ग्रांटनों हिसाब केवी रिते आपू रवी ये उच्सुकता थी पुछिऊं जो रवी लोन माफी माटे लायक ठरे छे तो तेने अनुदान तरीके ओरखी शके ते रकमनों मुल्यांकन करवू जो ये शिक्ष के समझाविऊं अईस एकसो वीस मुझब ते आ ग्रांटने आवक तरीके तेमना नफानुक्षा निवेदन मा नौंद शे जे तेमना एकंदर खर्चने घटाडवामा मदद करशे आ मान्यता तेमने सरकार तरफ थी मलेली नाणाकिय सहाई ने चौक्कस रिते प्रतिबिम्बित करवामा मदद करे छे समझिऊं पड़ जो हूं माफी माटेनी शर्तो पूरी न करू तो रविये थोड़ी चिंतित थाईने पुछिऊं जो रवी मापडंडोंने पूर्ण करतो नथी तो तेने लोननी चुकवणी करवानू चालू राखू जोईये अने सनलगन व्याजना खर्चने जेम जेम एक्ठू थाई छे तेने ओरखू जोईये शिक्ष के तेने आश्वासन आपियू आ सुनिश्चित करे छे के तेना नाणाकिय निवेदनों सचोट रहे छे अने तेनी जवाबदारियोंने प्रती बिम्बित करे छे जेम जेम वर्ग आगण वधतो गयो तेम तेम रवी चर्चामा वधू व्यस्त थतो गयो जारे लोन संपूर्ण पणे चुकववामा आवे त्यारेशू ठाय छे शिक्ष के समझाव्यू एकवा रविये लोननी संपूर्ण चुकवणी करी नाख्या पछी तेने तेनी बैलेंस शित माथी जवाबदारी दूर करवी जोईये ते समय तेनी पासे तेनी नाणा की अस्थिती नू स्पष्ट चित्र हशे जे दर्शावे छे के तेनी पासे हवे ते जवाबदारी न थी जो ते लोनना कोईपण भागने अनुदान तरीके ओडखवामा सक्षम होए तो ते तेना नफा अने नुकसानना निवेदन माँ पण सकारात्मक योगदान आपशे जेम जेम पाठनों अंत आवयो शिक्ष के सारांश आपयो याद राखो रवी इन्ड एस 120 सरकारी लोनना हिसाब माँ पारदर्शिता अने जवाबदारी पर भार मुके छे आ लोन अने कोईपण संभवित अनुदानने केवी रिते ओडखवू ते समझभू तमने एकांटिंग धोरणोंनू पालन करती वखते तमारी बैकरीना नाणाने असरकारक रिते संचालित करवामा मदद करशे सरकारी लोननी नवी समझ साथे रविये प्रेरित अने आत्मविश्वा साथे वर्गखंड छोड़ी दिधू तेमने नाडा किया हिसाब अने सरकारी सहाईनी जटिलताओने नेवीगेट करवा माटेना ग्नाथी सज्ज तकाव बैकरी खोलवा माटे तेमनी मुसाफरी शरू करवा माटे तैयार अनुगविवू